हेलो दोस्तों, मैं राकेश सर अचीवर्स अकेडमी के बहतरी लर्निंग प्लेटफोर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूँ तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ मैत की रामबान मैरेथन हैं जो आपके एक्जाम की तयारी के लिए एक रामबान साबित होगी तो क्लास को सुरू करने से पहले मैं मा सरस्वती के चरणों में हाथ जोड़ के नमन करता हूँ कि हे मा मुझे इतनी शक्ति परदान करना कि मैं समय रहते इस क्लास का सलेबस खतम करवा सकूँ और जो बच्चे तयारी कर रहे हैं उनकी सफलता में एक उचित मार्थ दरसन परदान कर सकूँ इसके बाद मैं अपनी जनम देली माता जो अब इस दुनिया में नहीं है उनको नमन करता हूँ कि हे मा आप मेरे साथ रहना और मुझे इतनी शक्ति देना कि मैं इस क्लास को अच्छे से पूरा करवा सकूँ और आपका आसिरवाद हमेशा मेरे साथ बना रहे ताकि मैं इस तरह से बच्चों के लिए ग्यान की क्लास लाता रहूँ तो class को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ इस class को किस बच्चे को देखना चाहिए क्या syllabus इससे complete होगा तो मैं एक बार थोड़ा सा इसके बारे में बता देता हूँ यह जो आपकी class रहेगी वो तीनो लेवल PRT, TGT और PGT यह तीनो लेवल्स के लिए होगी जो आपका syllabus आया हुआ है उसमें जो 10 marks का common section है यह उसको cover करेगी सारे topic को cover करेगी यह जो 10 number का syllabus है कहने में यह 10 number का है लेकिन यह आपके पूरे mathematics का syllabus है जिसमें आपका arithmetic और advanced दोनों section complete हो जाते हैं तो जो बच्चा PRT की तयारी कर रहा है उसका जो extra 30 marks का math साएगा वो भी इस class से cover हो जाने वाले है इसके अलावा जो बच्चा TGT math की तयारी कर रहा है उसको भी यहां से 50-60% help मिलेगी subject के अंदर ठीक है तो यह 10 number कहने में 10 number है लेकिन यह पूरे math का ही syllabus है तो आपने इसको ध्यान से करना है इसके अलावा जो विद्यार्थी चंडिगर जेबीटी की तयारी कर रहे है उनका जो 30 marks का math आएगा उसमें से जो 50 marks का math है वो आपका in classes से complete हो जाएगा तो आपने class को बड़े ध्यान से देखना है मुझे ध्यान से सुनना है क्योंकि मैं चीजों को ज्यादा deeply explain ना करके to the point बात करने वाला हूँ जिससे आपका exam अच्छे से attempt हो जाएगा रही बात ये class कितरी लंबी होगी तो देखिए ऐसा possible नहीं है कि ये class 7-8 घंटे या 12 घंटे की एक साथ बना दी जाए तो मैं इस class को parts में बनाऊँगा उन सभी parts का link आपको इस video के description में मिल जाएगा जहां पर मैं आपको एक playlist बना के देदूँगा वहाँ से आप इसके बाकी part भी देख सकते हैं रही बात class की PDF की तो उसके लिए telegram group का link भी वहाँ पर आपको मिलेगा जहां से आप इस class की PDF को download कर सकते हैं तो ये बाते थी जो इस class के बारे में आपको बतानी जरूरी थी ताकि आपको लगे कि ये class हमारे लिए देखने की है या नहीं है वो आपको पहले ही पता लग जाए क्योंकि exam का समय नजदीक है और मैं नहीं चाहता किसी भी बच्चे का समय वेस्ट हो इसी बात को ध्यान में रखते हुए ये class जो है वो मैं offline record कर रहा हूँ क्योंकि अगर live होती तो live में number of question कम हो पाते हैं ठीक है फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत रहती है तो आप मुझे comment करके जरूर बताएं मैं कोशिस करूँगा कि जिस comment का जवाब देना चाहिए मैं उसको जवाब जरूर दूँ ठीक है और please ये मत पूछना की sir ये PRT की है TGT की है PGT की है मैं पहले ही बता चुका हूँ ये level क्या है इस class का इस content को ये cover करेगे ठीक है सारे इस levels के जो topic है वो हम यहाँ पर topic wise cover करेंगे आप मेरी speed को बढ़ा की भी class देख सकते हैं ताकि आपका जो समय है वो ज़्यादा waste ना हो ठीक है तो इसी के साथ class को सुरू करते हैं एक अंतिम बात कि अगर आप इस channel पर नए हैं तो आप channel को subscribe करें इस video को like करें और ज़्यादा से ज़्यादा share करें ताकि हर वो बच्चा जो इस exam की तयारी कर रहे है उन्हें इस class का benefit मिले और मुझे motivation मिले ताकि मैं आपके लिए इस class को और ज़्यादा भैतर तरीके से बना सकूँ तो class को सुरू करते हैं तो class में जो first topic हमारा है according to the syllabus उसको हम technometry से start करने वाले हैं trigonometry जो है वो आपके syllabus में mention करका है जिसमें क्या-क्या हमें पढ़ना है वो सारा मैं आपको बताऊँगा कितना deep पढ़ना है ठीक है जो TGT math की तियारी कर रहे हैं वो थोड़ा सा और ज्यादा deep पढ़ेंगे क्योंकि मैंने बताया कि 10 नंबर में जो आएगा मैं उसके इसाब से लेके चलूँगा लेकिन हाँ आपको जरूर आपके जो subject का paper है उसमें भी इससे benefit मिलने वाला है ठीक है होता है तीन गोन का मतलब होता है sides और मिट्री का मतलब होता है measurement तो तीन साइड की measurement कहूं या तीन कौन की measurement कहूं यह होता है आपका trigonometry ठीक है तो इस trigonometry के अंदर आपको triangle की measurement करनी है किस से trigonometric ratio से trigonometry अनुपाद जो की syllabus में mention कर रख है यह आप से पूछा जाएगा तो इसके लिए सबसे पहले आपको right angle triangle के बारे में पता होना चाहिए right angle triangle जिसको आप बोलते हैं समकोन त्रिपुच ठीक है देखने में कैसी होती है इस तरह की जिसमें एक कोन हो पे अगर हम यहां नीचे theta angle assume करते हैं तो यह हमारा base होता है अगर यही theta angle हम यहां पर assume करते हैं तो यह हमारा base होता है ठीक है जहां पर हमने theta लिया है उसका नाम हम रखेंगे base इसको denote करेंगे B से और हिंदी में इसको बोलते है आधार ठीक है यहां पे इसको हम बोलेंगे perpendicular प्रपिन्टि कुलर, जिसको डिनोट करेंगे हम P से हिंदी में बोलते हैं इसको लम्ज तीक है? और ये आपक का होगा हाइपोटिनियूस, तीक है? हाइपोटिन्यूस जिसको आप डिनोट करेंगे है से और इसको हिंदी में कहते हैं, करuch 90 के सामने वाली सबसे बड़ी बुजा जो होती है उसे ही हम हाइपोटोनुज यानि की कंड कहते हैं तो यहां पे आपको याद होनी चाहिए एक पाइथागोरस स्वरम जो की होती है P स्केर प्लस B स्केर एक्वल टो S स्केर यह जिस बच्चे ने याद कर ली उसको काफी benefit मिलेगा ठीक यहां पे आपको कोई दो साइड दी जाएगी और तीसरी आपको निकालने के लिए कही जाएगी जैसे for example मैंने कहा दिया ये साइड हमारी है 5 और ये साइड है हमारी 30 ठीक है हमारे पास सबसे बड़ी साइड है और हमारे पास छोटी साइड है और हमसे ये एक साइड जो है तयारी नहीं की है, कि पता नहीं हमारा क्या होगा एक्जाम में, तो आप बिलकुल भी परेशान नहीं होई, घबराना नहीं है, मैं जो इन क्लास में करवाऊंगा, आपने उसको ध्यान से सुनना है, आपने चै भले पहले मैत ना पड़ा हो, लेकिन मुझे भरोसा रखें, त ऐसे करके आना, मैं कोशिस करूँगा, कि कम शब्दों में आपको ज्यादा तयारी करवा दी जाए, तो यहां पे, अगर बड़ी साइड आपके पास से एक चोटी साइड है, और दूसरी चोटी साइड आप से पूची जा रही है, तो बड़ी साइड के स्क्वेर में से, आ तीरा में से पांच गए, आठ, अठार आठ थे, एक सो चॉआलिस और एक सो चॉआलिस का रूप निकालेंगे, तो यह होगा बारा, इसका मतलब अगर यह दो साइड हमें दे रखी थी, तो यह साइड हमारे पास कितने आगी, 12, एक तो आपने यह बात याद रखनी है, इस इसको प्लस करना है, दोनों छोटी साइड के स्कुएर को, और फिरस का रूप ले देना है, ठीक है, यही आपकी पाइथागोरस च्योरम है, जो मैं यह चीज बता रहा हूँ, इसी का नाम पाइथागोरस च्योरम है, कहीं पर कोई पॉइंट ना समझ में आए, तो आप क्ल साथे आती हैं, तो क्लास की स्पीड बढ़ा कर भी आप देख सकते हैं, तो 4 का स्केर 16, 3 का स्केर 9, 16 और 9, 25 और 25 का रूट करेंगे, तो यह आद आएगी आपकी 5, clear है, तो यह मैंने आपको पाइथागोरस च्योरम लगानी सिखाई, इसके अलावा एक तरीका और होता है, एक तरीका, तो यह बताया मैंने, दूसरा जो तरीका है, वो क्या होता है, कि अगर आपको मैं कह दूँ कि इसके अंदर, यह साइड दस है, यह 24 है, और मैं पूछू कि यह कितनी होगी, तो एक तो मैंने तरीका आपको बताया, यह तरीका, और दूसरा तरीका होता है, कि आ आप इनको याद कर लें, याद कैसे कर लें, जैसे कि यहाँ पर मैंने पहले ही लिख दिये हैं यह ताकि टाइम ज्यादा वेस्ट ना हो, आपको बता दू, यह 10 है, यह 24 है, तो आप देखिए तीसरी जो साइड आएगी, वो कितनी आएगी, 26 आएगी, ठीक है, तो 10, 24, 26, इ को लिख सकते हैं, 26, बाकि calculate करने का तरीका तो मैंने बता दिया, तो आपने इनको याद कर लेना है, सबसे छोटा triplet होटा है, 3, 4, 5 का, यानि कि यह वो छोटी value है, जो पाइफागोर्स योरम को satisfy करती है, तो 3, 4, 5 का double अगर आप कर देते हैं, तो 3 का double 6 बनेगा, 4 का double 8, 5 क double 10, इसी तरह से इसका 3 गुना करेंगे, तो 9, 12, 15, इसी तरह से 3, 4, 5 का 4 गुना करेंगे, तो 12, 16, 20, और इसी तरह से इसका 5 गुना करेंगे, तो 15, 20, 25, ठीक है, तो यह triplets आपके बनेगे, और मैं चाहूंगा इसको आप अपनी copy में, राम वाले page पर लिख लें, राम वाल होंगे, उतना question fast चलेगा, ठीक है, इसी के साथ 5, 12, 13, यह अगला triplet है, इसका भी double करेंगे, तो 10, 24, 26, यह आपका एक नया triplet बन के आएगा, आप इसका 3 गुना करेंगे, तब भी एक triplet बनेगा, लेकिन मैंने यहां पर वो triplets लिखे हैं, जो most of the time आपके questions में इस्तेमाल क यह जाते हैं, ठीक है, clear, फिर next है आपका 7, 24, 25, 8, 15, 17, 9, 41, 41, और 20, 21, 29, तो कोई भी दो side आपको पता हो, तो तीसरी आप interpret से लिख सकते हैं, अभी ज़्यादा यह questions में आएगा, तो आपको इसके बारे में पता लग जाएगा, ठीक है, तो यह बात होगी, इसके बाद ए एक, visualization और आपको सिखाना है, जिसके बाद फिर हम सीधा technometric ratios के question पे आएगे, ठीक है, और syllabus आप download कर लेना, telegram group पे मैं upload करवा दूंगा, वहाँ से आप syllabus चे प्रिंट आउट निकाल लो, चे कोपी में लिख लो, और tick mark करते चलना की सर ने क्या क्या करवा दिया है, ठीक है, ह हम advance और arithmetic, दोनों topics को mix लेके चलेंगे class के अंतर, ठीक है, तो एक बार के लिए इसको हम थोड़ा सा हटा देते हैं, कुछ बाते मुझे और बता नहीं है, उसके बाद सीधा फिर questions प्यांगे, हम trigonometric ratio करेंगे, सबसे पहले, trigonometric ratios, ठीक है, इसको बोलते हैं, तिरकोन मितिय अ अनुपात, ठीक है, तिरकोन मितिय अनुपात, क्या होते हैं, इसको पहले सीख लो, कि ये जो right angle triangle, समकोन तिरकुज हमारे पास थी, ये वाली, जिसमें इसका नाम perpendicular था, इसका नाम base था, और इसका नाम hypotenuse था, लंब आधार कर्ण, तो यहां पे हम ratio का मतलब होता है, अनु तो अनुपात, तो अनुपात कौन कौन से बना सकते हैं, एक तो इस side को हम इस से divide कर सकते हैं, तो 3 तो हमने यह बना लिए, इसके बाद 3 इनको उलटा करके बनेगे, ठीक है, तो इनके लाकर रखना यह तो P by h है, इसका नाम है sin. त्राइन थिटा पी बाई एच इसका नाम है और पी बाई बी इसका नाम है 10 थिटा ठीक है ये स्कूल में सिखाये जाता है पंडित बदरी परसाद हर हर बोले ठीक है या पाकिस्तान भुका प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा दुनिया जहान की ट्रिक्स बना रखिए लेकिन मै कह रहा हूं कि जैसे मैं बता रहा हूं वैसे जहां रखना कि जब भी मैं बात करूं sin theta की तो आपके दिमाग में आ जाना चाहिए perpendicular और सबसे बड़ी side का ratio ठीक है perpendicular और सबसे बड़ी side का ratio इस visualization को याद रखे तो बता रहा हूं जैसी आप से बात की जाए post theta की तो post theta में याद रखना base बटे में सबसे बड़ी side और जैसी मैं बात करूं 10 theta की तो उसमें सबसे बड़ी side ना लेके perpendicular और base यानि कि लंब और आधार का ratio आपने लेना है तो ये आपके पास 3 आ जाएंगे similarly 3 इनके उल्टे होते हैं यानि कि अगर मैं P by H को उल्टा कर दूँ तो ये बनेगा H by P और sine का उल्टा बन जाएगा ये post theta ठीक है इसी तरह से B by H को उल्टा करेंगे तो ये बनेगा H by B और ये post का उल्टा बनेगा second theta ठीक है ये post theta ये second theta और 10 का उल्टा क्या बनेगा अगर मैं B by P कर दूँगा तो ये बनेगा आपका post theta ठीक है clear है सिर्फ उतनी बाते जो आपके use में आने है ठीक है और ध्यान रखना आपने याद सिर्फ ये 3 रखने मैं मैंने बोला second theta तो तुमने कहा H by B मैंने कहा 10 theta P by B मैंने बोला quarter theta तो B by P तो ध्यान रखना ये 3 याद रखना जैसी मैं इनका उल्टा बोलूं तो उल्टा आपने सीधे से करके देख ले रहा है ठीक है इसके अलावा आपने जो दो बात याद रखनी है क्या कि 10 theta जो होता है ये sin theta by cos theta के बराबर होता है 10 theta किसके बराबर होता है sin theta by cos theta ये drive करके नहीं दिखा रहा है फिलाल आप यहां से sin और cos की value उठाना दोनों को divide करना देखना 10 theta यानिकि P by ratio बन जाएगा P by B वाला ठीक है similarly quote theta quote theta क्या होता है 10 sin by cos है तो quote इसका उल्टा यानिकि क्या हुआ cos theta by sin theta ये बात समझ में आगे ठीक है तो इसको भी याद रखना इस्तेमाल होगा इसके अलावा और क्या याद रखना मैंने बोला कि sin theta कैसे मिलेगा 1 by cos theta करके और cos theta कैसे मिलेगा 1 by sin theta करके अगर आपको कहीं पर भी cos theta की value दे दी जाए तो sin कैसे मिलेगा cosecant को 1 अपून करके और sin की दे दी जाए तो 1 by sin कर दूँगा तो मुझे cosecant बिल जाएगा ठीक है ये बात समझ में आ रही है तो यहाँ से अब आप देखो कि अगर मैं इसकी multiply इधर कर दूँ तो क्या sin theta into cosecant theta 1 नहीं बन जाएगा इसको करके देख लो चाहिए इसको करके देख लो बात तो बराबर है कि sin theta into cosecant theta product क्या देगा आपको 1 तो याद रखना है कि एक सीधा और एक उल्टा जब product करेंगे तो मिलके product का अंसर देंगे बात similarly आप याद रखना कि जो cos theta होता है वो one upon में second theta होता है या second theta जो होता है वो one upon cos theta होता है ठीक है कोई एक पता होने पे हम उसका सीधा उल्टा दोनों बना सकते हैं ठीक है clear तो यहाँ से आपको क्या पता लगा कि ये इसके साथ multiply करेगा तो cos theta into second theta ये भी क्या देगा 1 और similarly last वाले को मैं लिखरा हूं कि 10 theta into 4 theta ये भी आपको क्या देगा 1 देगा ठीक है तो 3 ये भी याद रखने 2 ये याद रखने और बाकी ये ratio मैंने आपको समझाई जो समझाने की थी बात यहां तक वो खतम हुई अब technometric ratio का question देखते है ठीक है अब question कैसे आएगा इसका औ questions को करूपा तो पहला question लगाते हैं आपके सामने आचुका है क्या कह रहे है कि if sin A equal to 3 by 4 then the value of tangent A ठीक है अगर sin A 3 बटे 4 है तो tangent A का मान क्या होगा आप देखो आप बच्चे क्या गलती करेंगे आपने देखा कि sin A sin A आपको पहली बाद तो यह A आया आपको आप तुम कहोगे कि सरक्या थीटा नहीं जा रहा तो आपको बता दूं कि A B C ऐसे हमारी एक right angle triangle है इसलिए sin A वर्ड का इस्तिमाल किया इसलिए मैंने A को नीचे रखा यहां रखना अगर sin theta बोलता तो मैं मान लेता कि theta मेरा यहा तो तुमने देखा यह तीन यह चार तो पाइथागोरस से तुम इसको लिंटों के पांच और वहीं प्रकॉशन होजेगा गलत है थोड़ी सी ना common sense भी साथ में रखनी है आप मुझे बताओ यह तीन यह चार तो यह 5 कैसे हो सकता है यह सबसे बड़ी साइड कैसे हो सकती है सबसे बड़ी साइड तो 90 के सामने वाली होती है तो यह 3 यह 4 होता तो मैं इसको 5 ले सकता था यह 5 आपने नहीं लेना है ऐसी गलती आपने नहीं करनी है तो जल्द बाजी नहीं दिखानी है थोड़ा सा ध्यान रखता है ठीक है clear तो हमसे पूसरा है tangent A क्या होगा तो सबसे बड़ी साइड तो यह मैं निकालूँगा कैसे इसका स्केर माइनस बड़ी साइड के स्केर में से इसका स्केर ठीक है तो 4 का स्केर 16 तीन का स्केर 9 16 में से 9 गए तो कितने आए 7 ठीक है आप A माइनस B A प्लस B करके भी निकाल सकते क्योंकि यह का आइडेंटिटी बनती है A स्केर माइनस B स्केर ठीक है तो यह हमारे पास आ गया तो हमसे पूसरा है कि tangent of A कितना होगा तो tangent of A यह अपोन में यह तो answer becomes 3 अपोन में root 7 ठीक है त तो वो answer एक बार लिखते रहे ना क्योंकि answer की यहाँ पर नहीं है और बाद में मैं बता दूँगा कि कैसे आप मेरे को भेज सकते हैं ठीक है तो फिलहाल मैं number नहीं दे रहा हूं नहीं तो तुम दिमाग खाजोगे मेरा सर जी यह मेरे exam के लिए मेरे exam के लिए नहीं है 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 नहीं है पस ठीक है तो इसलिए फिलहाल अगला question नेक्स question फटा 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 चलने द्वाव यह कह रहा है कि इस फिफ्टीम कोट ए इकल टू एड देन फाइंड दी वैल्यों सी केंटे जहां चे सुनना मेरी बात यहां पे राइट एंगल ट्रेंगल बना बना दी इसके अंदर ए ए कहां है यहां है यह लिखने की जूरत नहीं है बस आप दिमाग से रखना यहां पे 15 कोट ए इसकी वैल्यू दे रखी 8 तो कोट ए की वैल्यू क्या आएगी 8 बटे में 15 तो अगर ऐसा कुछ दे रखा तो पहले तो ऐसे बना लेना ठीक है अब मु यह बटे में यह तो यह आठ यह 15 खेंड है तो यह बटे में यह ल्टा होगा तो यह 8 यह 15 तो ट्रिपलेट में मैंने लिखाय था यह कितना होगा 17 नहीं समझ में आए तो आप पाइथर गोरुस लगा के 8 स्केर प्लस 15 करके रोट ले देना ठीक है यह आप तुम्हारा काम है मैं आगे सोर नहीं पर ओब यह 8 यह 15 टृट्पलें, है च्पा रहा है तो हमें बताना क्या था सिकेंट ओफ ही अभया में बताना सेकेंट किसका उल्टा होता होस का तो कोज के न技िये बटे में यह यह बताया था तो सिकन को होगा trigonometric ratio का कोई भी question तुम्हारा नहीं रुकेगा exam में, if 10 theta equal to 4 by 3, then find the value of 1 plus sin theta, 1 minus sin theta under the square root, तो मुझे बताओ 10 theta, अब देखो कम लिखने, इसका मदलब theta यही है, तो tangent क्या होता है, यह 4 यह 3, अब मैं कम लिखता चलूगा, आगा आगे, यह 4, यह 3, तो फिर पाइथागोरोस triplet से ही कितना बनेगा, 5, खत्म होगे ताओ, तो हमें बताने है, 1 plus sin theta, sin theta क्यों होता है, 4 बटे में 5, this is 4 by 5, अपोन में, 1 minus sin theta, sin theta 4 बटे में 5, under the root, ठीक है, ऐसे ऐसे करके आना जैसे बता रहाँ, 5 एकम 5, जमा 4 करूँगा, तो 9 बटे 5, 5 एकम 5, प्लस 4 कर तो 9, और बटे में 5, 5 एकम 5, मात्में से 4 गया, 1 बटे 5, ठीक है, 5 से कटा 5, ठीक है, 5 से 5 बटे गया, तो क्या बच गया, उपर 9 का root, which is equal to 3, 9 का root कितना होता है, 3, तो अंसर क्या बनेगा, option number D बनेगी, clear है, बात समझ में आ रही है, कोई मुस्किल नहीं है, बिलकुल बच्चों वाले question हो जाएंगे, बशरते की आप दिहान से चलाते रहें, ठीक है, LCM मैंने लेके दिखा दिए, किसी को नहीं समझ में आ है, तो दूसरा तरिका भी आप लगा सकते हैं, ठीक है, तो next question की बात करते हैं, अगला question, if sin theta equal to 4 by 5, then find the value of secant theta minus 10 theta, secant theta plus 10 theta, अब ये question तुम ने करने, कैसे, मैं थोड़ा सा बता दूँ आपको, sin theta है, तो ये 4, ये 5, 5, ठीक है, sin ये बटे ही होता है, तो 4 बटे 5 हमने ये यहाँ पे लिखती है, तो ये 4, ये 5, तो ये कितना हैगा, 3, 3, 4, 5 का ट्रिप्लेट होता है, तो ये sense देखनी है, कि बड़ी side है कि छोटी side है, वो ठीक set हो रही है कि नहीं हो रही है, अब second theta की value आपको निकालना के पता है, tangent theta का आपको निकालने के पता है, आप सारी values को निकालने के अंसर कर सकते हैं, तो मैं एक बड़ करके भी दिखा देता हूँ, ताकि कि किसी को दिक्कत नाए, second theta, क्या होता है post का उंटा, post था ये बटे में ये, तो second होगा 5 बटे में 3, ठीक है, post ये बटे में ये होता है, तो second ये बटे में ये हो जाएगा, minus में 10 theta, तो minus 10 क्या होगा 4 बटे में 3, upon में, upon में क्या लिखा है, यही plus में लिखा है, तो 5 बटे 3, plus में 4 बटे 3, ठीक है, तो देखो, बचा 1 by 9 यह अगर ऐसे समझ में नहीं आ रहा तो इसको पलता मार के लिख ले ना 3 बटे में 9 तो इस से कड़ दाएगा तो भी अंसर से इवाएगा लेकिन ध्यान रख्था करो सिर से सिर उड़ सकता था पैर से पैर तो पैर से पैर उड़ गए तो सिर सिर बच गए तो मैंने सिर सिर यहां लेंगे यह है एक तरीका जो मैं आपको सिखाता आ रहा हूँ इस तरीके के अलावा एक तरीका और है ट्रिग्नोमेटिक रेशो उसके को करने का और वो तरीका क्या है भाई यहां पर ध्यान दीजिए हमारे पास दिया हुए है क्या साइन थीता अब मैं इसका इसका इस्तिमाल नहीं करूँगा अंसर मैंने आपको दिखाया हमें दिया हुए साइन थीता इकल टू क्या फोर बाई फाइप ठीक है तो जो हमें दे रख है क्या मैं वो कोश्चन में बना सकता हूँ अगर मैंने वो कोश्चन में बना दिया तो भी मैं इसको यूज कर सकत हूं कैसे हमारे question में दे रखा था secant of theta plus minus में tan theta minus में tan theta upon में secant of theta plus में tangent of theta ठीक है तो अब यहां से मैं आपको जो बताने वाला हूं वो यहां से सुनना कि मेरे पास sin theta की value है तो क्या question में sin theta बना सकता हूं बिल्कुल अगर आप इसको secant theta से इधर भी divide कर दे इधर भी divide कर दे ऊपर में भी और नीचे में भी जहां रखना हिसाब बरावर रखना है अगर आप उपर और नीचे में secant theta से divide कर देंगे तो ध्यान दो यह तो कटके one बन गया बन गया अच्छा मुझे बताओ tangent theta क्या बताया था है मैंने यह भी तो बताया था अप उन में secant theta क्या होता है one by cloth theta मैंने आपको यह भी बताया था कि second दे रखाऊ तो one by close कर दो कर सकते हैं न यह सिखाया था मैंने अप उन में नीचे में क्या बनेगा यह कटके 1 बनेगा और प्लस में यही सेम फिर से लिख देंगे same थीटा sekर वाई norm कौॉष सित्थ है लेधा इसके पैर मेलों है इसकी यह फेर मेरे पॉस कट्वार से पोस कट्वार गाया सपौस से पॉस कट्किने यह बचा क्या साइन NeγらITY Theta, अपॉन में 1+, में sin Theta, देखो पैर तोvordan कट गए न, सिर–सिर बचा हुए, यह बच गया, तो इसकी वेल्यू तो हमें दे रख्ये है, sin Theta की, तो sin Theta की जो भी वेल्यू दे रख्ये है, उसको अब इस्तिमाल कर लेते है, कैसे? 1 प्लस में, हमारे पांस बच गया माइनस है भाई 1 माइनस में, साइन थेटा साइन थेटा कितना है, 4 बाई 5 अपोन में, अपोन में 1 प्लस 4 बाई 5 ठीक है, अब देखो, ये सीधा-सीधा यूज हो गया, अब 5 एकम 5, 5 में से 4 गया, 1 बटे में 5 लिखना है जुरूर 5 एकम 5 और 4, 9 बटे में 5 लिखना है, और अगर LCM से में तो लिखने की भी जुरूरत नहीं थी तो अंसर 1 पाई 9 ठीक है, तो मैंने जो समझाया यहाँ पे मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा, ठीक है इसमें कोई दिक्कत आया समझ में, कि क्या करना थे यहाँ पे ठीक है तो ये भी आप इसमें इस्तिमाल कर सकते हैं, इसी के साथ बढ़ते हैं अपने next question की तरफ तो trigonometric ratios ये वाला portion खतम हो रहा है हमारे trigonometric एतर तो question देखो if 4 sin theta equal to 5 cos theta then the value of 2 sin theta plus 2 cos theta upon 6 cos theta minus 3 sin theta किसके बराबर होगा, तो आप देखो यहाँ पे, यह 4 sin theta 5 cos theta के बराबर है तो क्या मैं sin theta by cos theta, ऐसा लिख सकता हूँ देखो जहां से, यह sin यहाँ पर था, इस cos को मैं इधर से इधर लिया है, तो upon में आदेगा, यह 5 यही पर था, तो 4 को इधर से ले गया, तो यह upon में चला जाएगा, यह ध्यान रखना, यहाँ गलती नहीं बता दिया था आपको, यह भी तो होता है, ठीक है, तो अब देखो, question क्या था, this is 2 sin theta plus में 2 cos theta और upon में क्या था, upon में था 6 cos theta minus में 3 sin theta ठीक है, तो हम divide करेगे, किस में उपर में और नीचे में cos theta से ठीक है भाई, अब देखो, कितना fast हो जाएगा और यह लिख-लिक के नहीं दिखाने, फटा-फट, फटा-फट कर देना, देखो यह तो कट गी हीचे में पहले cos था, और इधर sin था, ठीक है, यह धिया रखना 2 sin theta, plus में 2 cos theta और 6 cos theta, minus 3 sin theta तो इधर से यह कटेगा, और इधर से यह कटेगा, तो यह बन गया क्या, अब देखो, यह बन गया twice of 10 theta, sin by cos 10 हो गया, plus में 2, upon में यहां से 6 बचा, minus में 3, sin by cos क्यों हो गया, 10 theta बस value 10 theta की यहां से put कर दो, 5 by 4 तो 2 into 5 by 4, plus में 2, upon में 6 minus 3 into 5 by 4, ठीक है, तो 2 से यह 2 पे कटेगा, अब LCM लेंगे, तो 2 दूनी 4, 4 plus 5 कितना हो गया, 9 बटे में 2 देहां रखना, 2 दूनी 4, plus 5 करेंगे, तो 9 बनेगा, और बटे में यह 2 लिखना है, ठीक है, इधर से कुछ कट नहीं रहा, तो यह बन क्या रहा है, आपका, यह बन रहा है, 6 minus 15 by 4, ठीक है, तो यहां से soul करते हैं, इधर लिख दे रहा हूं, यहां पे लिख दे रहा हूं, आगे कर, उपर तो क्या है, 9 by 2 है, नीचे को soul करते हैं, ठीक हो के 24, 24 में से 15 गए, कितना हो गया, 9 बटे में 4, ठीक है भई, 4 ची के 24, 24 माइनस 15 करेंगे, तो 9 बचेगा, और बटे में 4 लिखना ही है, अब देखो, सिर से सिर कढ़ गया, पैर से पैर कढ़ गया, ठीक है, उपर में बचा 1, नीचे में बचा 1 बटदो, यह ध्यानक नब, उपर में तो कटके 1 बचा, यह पूरा बचा गया, 1 बचा हुए, इधर में क्या बचा, 1 बचे में 2, यह calculation गलत मत करना, ठीक है, यह ऐसे हो जाएगा, तो answer कितना बनेगा, 2 बनेगा, तो answer option number C बनेगा, ठीक है, clear, तो ये ध्यान रखना और किसी को ये समझ में नहीं आया, तो भाई फिर ऐसे कर लेना, 9 by 2, आपोन में 9 by 4, इसको लिखना है 9 by 2, और नीचे वाले को पलट के लिख दो, 2 से 2 पे कटा, 9 से 9 कटा, तो answer कितना बचा, 2 बचा, calculation गलत मत करना, ध्यान से करनी है, ठीक है, चलो, एक question अब ये आपके सामने आया है, अब ये question, trigonometric ratios का आखरी question है, जिसमें एक नई बात भी मैं आपको बताऊंगा, कि अगर ऐसा question आजे, तो फिर क्या करना, in the following figure, find the value of 10A minus 4C, ठीक है, ध्यान रखना, यहाँ A लिखा हुआ है, यहाँ C लिखा हुआ है, यह कोई A नहीं लिखे हुए, इनका मतलब है, क्या मतलब है, अब यह आपको clear हो जाएगा, तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा एक बार diagram को बना दू, ठीक है, यह काम करते हैं, छोड़ो, question में करते हैं, जुरूरी बार-बार बनाने, मुझे बताओ, यह 12, यह 13, तो यह 5 होगी कि नहीं होगी, यह कितनी होगी, 5 होगी, क्यों भाई, 5-12, 13 का triplet होता है कि नहीं होता, तो यह side हमारे पास कितनी होगी, 5, circle में ने क्यों किया, यह हमने triplet से निकाल लिए, यह 12, यह 13, तो यह कितनी, 5, 5-12, 13 का triplet निक्वाय था, याद करो, अब ध्यान देना, उसने बोला tangent of A, A कहां आ रहा है, यहां पर, ध्यान याद करो, tangent मैंने क्या सिखा है था, जब भी tangent बोलता है, तो perpendicular upon में base, यह बटे में यह लिखते हैं, तो मैंने कहा tangent A में यह base है, यह perpendicular है, तो perpendicular upon में base, तो क्या लिखूंगा 5 बटे 12, tangent A क्या लिखूंगा 5 बटे 12, माइनस में, फिर लिखना है, port of C, port of C, तो पहले देखो C क निखा हुआ है, इसका मतलब यह base है, अब क्यार यह base है, यह perpendicular है, यह बात ध्यानक, port C में यह base है, यह perpendicular है, तो मुझे बताँ, पोट क्या होता है, पोट होता है, तंजन ता पर्पेंडिकुलर upon base, तो kommt होंगा base upon my perpendicular, ठीक है, तो यहां पर क्या लिखूंगा, base upon my perpendicular, बताया यहां पर इस ए और सी को नजर अंदाज ना करें कैसे यूज करना है वो मैंने आपको बता दिया कि मेरे ख्याल से यह समझ में आया होगा चलो फिर आगे बढ़ते हैं आगे अब जो कोश्चन आया है यह कोश्चन आपका आइडेंटिटी का कोश्चन है तो पहले एक बार इसके बारें बात कर लेते हैं ठीक है चलो अभी हमने पड़ा था ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो तिरकों में यह अनुपात अब हम पढ़ेंगे ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी अब ये क्या होती है भाई ये भी सिलिवस में में वेंशन कर रखा आपके ये क्या होती है तिरकोर मितिया सर्वसमिका हिंदी में बोलते हैं तिरकोर मितिया सर्वसमिका क्या होती है तीन होती है ये पहली आपने सुनी भी होगी sin square theta plus में cos square theta equal to 1 सुनिए कि नई सुनि sin square theta plus cos square theta equal to 1 ये पहली technometric identity होती है इसको कैसे कैसे use कर सकते हैं पहली बात तो याद रखना जो यहां होगा वही यहां भी होना कैसे अगर ये sin square 40 है तो यहां भी cos square 40 होना चीए तभी इसका result 1 देगा तो इसलिए मैंने बोला कि ये दोनों same होने चीए यहां theta तो फिर यहां भी theta अब मुझे बताओ यहां से sin square theta क्या बनेगा इसको उधर फेक दो तो 1 minus cos square theta तो ये identity हम ऐसे भी use कर सकते हैं sin पूछे तो क्या करूँगा फिर हटके यहां पर root लगजेगा ऐसे भी use कर सकते हैं ठीक है तो ध्यान रखना कैसे कैसे use हो सकती है मैंने आपको समझाई ये ज़्यादा तरी उजगी similarly जैसे sin square बताया मैंने ऐसे ही 4 square theta क्या बनेगा तो इसको उधर फेक दो तो ये बनेगा 1 minus sin square theta clear है याद रखने है इसके बाद second identity second होती है आपकी second square theta minus 10 square theta equal to 1 ठीक है second square theta minus 10 square theta equal to 1 ये कैसे कैसे use होगी सुन लो यहां पर second square theta अगर मैं आपसे पूछ रहा हूँ तो आप क्या बोलेंगे ये उधर चला जाएगा तो 1 plus 10 square theta मैं आपसे पूछ ओ 10 square theta क्या बनेगा तो क्या लिखोगे ये उधर चला जाएगा ध्यान रखने ये minus का था ना इसको इधर बेज़ दो plus का देगा फिर इसको इधर बेज़ दो ये क्या बनेगा second square theta minus में 1 ये ध्यान रखने है ये कैसे यूज ओगी इसमें तो कोई दिक्कत नहीं थी इसमें तो एक बार इसको भेज दिया एक बार इसको भेज दिया लेकित इसमें एक बार तो इसको भेजा था ठीक है तो ये one plus 10 square बन गया था लेकिन जब आप से 10 square उन पूछ했어요 है ठीक है एलजब्राइक आइडेंटिटी है A square minus B square दो कि ओती है A plus B A minus में तो यह सीकेंट square minus 10 square theta को भी मैं क्या लिख सकता हूं second theta plus में 10 theta और second theta minus में 10 theta equal to 1 लिख सकते हैं तो यहां से अगर आप से पूछे second theta plus 10 क्या होगा तो आपको होगे 1 upon में second theta plus में 10 theta और अगर यह पूछा जाए तो यह पूछा जाए तो क्या गरने फिर इसको अधर भेज दो 1 upon में second theta plus में 10 theta यहां पर minus आएगा फाई यहां plus वाला पूछा था तो यहां minus आएगा ठीक है ध्यान से लिखने यह plus पूछा था तो यह upon में चला गया और यहां minus वाला पूछा है तो यह upon में जाएगा ठीक है मतलब क्या यह जो बात मैंने लिख इसका मतलब क्या भी समझा देता हूँ कि अगर किसी question में आपको दे दे कि second theta plus में 10 theta equal to 5 अगर यह दे दे आपको तो आपसे कहेगा इस वाली type के अदर आपसे कहेगा भाई second theta बता दो या 10 theta बता दो या शाइन theta बता दो कुछ भी पूछ सकते हैं कुछ भी पूछ सकता है इनको छोड़के जो भी बचके उनमें कुछ भी पूछ सकता है तो आपने क्या करना है कुछ है नहीं पंगे नहीं लेने बिल्कुल असान सा काम हो जाएगा बिल्कुल असान लगेगा आपको important question है ये कि अगर ये दे रखा हो तो आपने अपने पास से लिखना है secant theta minus 10 theta equal to 1 by 5 क्यों भाई अगर इसकी value 5 है तो मुझे बताओ इसकी value अगर 5 है तो इसकी value क्या बनेगी तो ये 5 इधर 1 upon में चला जाएगा तो ये बनेगी तो बस ये 2 equation बन जाएगी इनको solve कर लेना आपके बास value आती रहेंगी देखो एक question बतावी दिया ये कड़ गया ये क्या बन गया twice of secant theta equal to 5 plus में 1 by 5 तो 5 बन जे 25 और 27 बते में 5 तो 2 secant theta 27 बते 5 है तो 2 से ये काटूँगा तो secant theta 13 बते 5 बन जेगा उसके बाद ये आपको सिखाए ये technometric ratio इसको लगाओ जो पूछे वो बताओ ये तो सिखाए ना second किसका उल्टा? cos का उल्टा cos क्या होता है ये बटे में ये तो secant क्या होगा ये बटे में ये ये 13 ये 5 ये कितना आएगा? 12 बस जो भी बूछे trigonometric ratio से बता दे रहाए दिखाए ये पहले आपको ठीक है तो दो चीजी होगी और तिसरी आखरी identity क्या है वही होगी सुनलो वो क्या है आपकी? जैसे secant n थी ऐसे cosecant square theta minus 4 square theta equals to 1 similarly यहाँ से cosecant square theta आप से पूछे तो क्या बोलना? इसको उधर बेज़ दो 1 plus 4 square theta आप से 4 square theta पूछे तो इसको उधर बेज़ दो इसको इधर दियाओ तो cosecant square theta minus में 1 ठीक है? और जैसे मैंने इसको लिखके दिखाया था नै ऐसे plus और minus करके आप इसको भी लिख सकते हैं ठीक है? questions में और ज्यादा इस्तेमाल करेंगे एक को मैंने लिखके बता दिया इसको और इसको ही आप ऐसे plus और minus में लिख सकते हैं इसको नहीं लिख सकते हैं क्योंकि यहाँ पे plus आया हुआ है यह minus वाले formula में ही ऐसे लिखा जा सकते हैं ठीक है? तो इन दोनों के question ऐसे पूछे जा सकते हैं मैंने यहाँ पे example से बताते हैं ठीक है? तो अब questions पर आदे है questions पर आदाते है लो भई अब देखो question कितने असान लगेंगे? पहला question the value of sine a plus cos a ka whole square plus sine a minus cos a ka whole square यह किसके बरावर होगा? एक तरीका तो क्या? मैं a plus b ka whole square खोल दूँ यह तो पता होंगे न? यह तो सब बच्चों क्या आता होंगे? a plus b ka whole square यह क्या होता है? a square plus में b square plus में 2ab ठीक है? a minus b ka whole square a square plus में b square minus square 2ab है न? तो एक तरीका तो क्या? आप sine a plus cos a पे यह वाला formula कोल दो उपर वाला तो यह क्या बनेगा? थोड़ा सा लिख के दिखा रहा हूं हाला कि इतना लिखना नहीं है sine square a a plus b ka whole square खोलेंगे तो sine square a plus में cos square a plus में 2sin a into में cos a ठीक है भाई? मैंने किसको solve किया? इसको solve कर दिया फिर plus में फिर plus में क्या लिखा हुआ है? sine a minus cos a का whole square तो अब मैं a minus b का whole square खोल दूँगा तो यह बनेगा sine square a plus में cos square a minus में 2sin a cos a क्या बाद समझे? तो देखो यह plus में था यह minus में था पूरा cancel ठीक है? clear sine square a sine square a कितनी बार आगा है? दो बार cos square a कितनी बार आगा है? दो बार दोनों में से दो common ले लो ठीक है? और आपको पताईए क्या? कि sine square a plus cos square a क्या होता? बान होता है? आइडेंटिटी अभी बताई थी तो two into one answer कितना बनेगा? तो answer क्या बन गया? option number clear है? बास समझ में? ये बात अगर समझ में आगी तो एक खास बात और बता देता हूँ और जितनी बाते बता रहा हूँ वो यहाँ यहाँ नहीं पुरे math में कहीं और भी काम आई है कैसे? आपके इसमें एक elementary algebra, school algebra करके एक topic लिखा हुए है उसमें यही formula आते हैं तो इन दो formula को अगर मैं plus कर दो left hand side में left hand side plus कर दो तो यह क्या बनेगा? a square plus a square क्या बनेगा? 2 a square b square plus b square क्या बनेगा? 2 b square और यह आपस में कट जाएंगे तो यहाँ से एक formula बना twice of a square plus में b square similarly a plus b का whole square minus a minus b का whole square यह जो दो formula मैंने पहले बताये थे मैंने इन दोनों को एक बार plus कर दिया और एक बार मैं इन दोनों को minus कर रहा हूँ तो minus करूँगा तो इसमें से यह minus होगा कट जाएगा इसमें से जब यह minus होगा तो कटेगा नहीं यह add हो जाएगा यह बनेगा 4 a b तो आप इसके बिहाब पर भी इस question को कर सकते थे कैसे यहाँ पर लिखा होगा है a plus b का whole square plus में a minus b का whole square यानि कि यह वाला formula लिखा होगा तो इस formula के हिसाब से अगर मैं solution करता तो आपको लिखना भी नहीं पढ़ता क्या करते आप लिखते इसका answer यह वाला तो 2 into 1 answer कितना आता ठीक है यह वाला formula मैंने लगाया है ठीक है कहाँ से पता लगा इस question में a plus b का whole square plus a minus b का whole square तो क्यों होता है 2 a square plus b square के बराबर ठीक है बात आगी समझ में चलो अगला question इसी का अगला question इसको लिखना नहीं अब कह रहा है कि sin theta plus cos theta का square minus sin theta minus cos theta का square यह किसके बराबर होगा तो आपको बता दूँ इस question में यह या तो a plus b का whole square और वहाँ a minus b का whole square खोलना या आप देखो यह वाला formula यह वाला formula है जो कि किसके बराबर होगा 4 into a a कितना था sin a और b कितना था cos a तो आपको कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है तो आप क्या करोगे आपको लग रहा है कि यहाँ पर lcm ले लिए जाए lcm लोगे तो lcm कितना हैगा sin भै इसके बटे में 1 लिखतो x से काटेंगे sin a पे गटेगा sin a into sin क्या बनेगा sin square plus sin से 1 पे गटा x से multiply करोगे तो cos square से एल से में बने कुछ नहीं कि sin square a और cos square a मिलके क्या मनाते है 1 sin square a plus cos square a 1 बनाते है और अपोन में क्या है sin और 1 upon sin नहीं क्या होता है cosecant a क्यों भै 1 by sin क्या होता है cosecant बैने लिखके भी दिखाया थी तो answer option number c बनके खतम होगा question ठीक है बात आई समझ में option c अगला question 1 minus cos theta 1 plus cos theta 1 plus cos square theta ये किसके बरावर होगा तो देखो identity क्या कहती है ये क्या लिखा होगा a minus b ये लिखा होगा a plus b है 1 minus cos theta 1 plus cos theta ये identity है क्या a minus b a plus b which is a square minus b square लिख सकते है न कोई लिखक्त और one का square क्या होता है ौ तो one ही होता है वन का square तो one ही होता है इसको मैंने फिलाहल as it is लिख कर दिख दिए अब मुझे बता हम 1 minus cos square theta मैंने बूला था sin square theta होता है होता है की नहीं होता 1 minus cos square मैंने बूला था ये आईए-एइस कर सकते हैं और one plus square theta क्यों होता है और आपको बताया नहीं था एक सीधा और एक उल्टा एक सीधा और एक उल्टा प्रोड़क्ट देता है one और square है तो कोई बात नहीं तुम one का square कर लो तो बात तो बनी रहेगी न इसलिए answer कौन सा बनेगा option number a रहेगा यह identity मैंने बताई थी आपको cosecant square theta minus core square theta one होता है तो cosecant square theta होगा one plus core square theta तो इसकी जगह पे हमने यह लिख दिया था और बताया थे यह ऐसे आप लिख सकते है ठीक है अगला question अगला question देखो क्या है if sine theta plus sine square theta equal to one then the value of cosecant square theta plus cosecant square theta किसके बराबर होगा यह दिख साइन theta plus sine square theta one है तो cosecant square theta plus cosecant square theta क्या होगा तो तुम मुझे बताओ अगर sine theta plus sine square theta यह one है तो क्या यहाँ से sine theta आपको one minus sine square theta नहीं दिखेगा इसको उधर ले जाओ और one minus sine square को ही हमने बूला था cosecant square क्या यह बार समझ में आ रही है यह जो पहली line दे रखी देना इससे हमें यह मिल गया ठीक है अब इतना अगर आपको मिल गया तो यहां से कूसरा है हमसे cos square theta plus में cos 4 theta किसके बराबर होगा तो तुम मुझे बताओ सबसे पहली बात तो cos square theta और इसको मैं क्या cos square theta का square लिख दूँ बात तो वही नहीं है अरे यह 4 है तो 2 का square मैंने लिख दिया ठीक है अब ऐसा क्यों लिखा क्यों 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 क्यो स्केर की जगह मैंने लिखा साइन थीटा और साइन थीटा का स्केर होने से यह बने का साइन स्केर थीटा और यह आपको given already था question में 1 यह तो शुरुवात में 1 ही दे रखा था तो answer क्या बना option number D बना ठीक है तो answer 1 ठीक है तो अगला question मेरे ख्याल से यह वाला है यह वाला exam में तो हमने भी इसको ले लिया भाई अब देखो अगर ऐसा question आ जए तो फिर क्या करके है यह free के नंबर है देखो अब exam में कैसे कैसे पूस्ट है वो अगर यह topic 10 नंबर में mention कर रहे हैं तो ज्यादा deep study नहीं करवाना चाहता deep study किसको करनी है जो आपके TGT math वाले है ठीक है ल अगर सी है तो a sin theta plus b cos theta क्या होगा इस a cos theta minus b sin theta c then a sin theta plus b cos theta तो मैं आपको यहां से एक format समझा रहा हूँ ज्यादा detail में बात नहीं करूँगा a cos theta minus b sin theta अगर आपका c है ठीक है और a cos theta minus a sin theta यहां पर उल्टा होना चाहिए था a sin theta और plus में b cos theta यह आपका क्या होगा यह पूछना चाहरा है तो ध्यान से पहले format समझा दो format क्या है देखो यहां पर a लिखा है यहां पर b लिखा है तो यह a b उपर लिखे है a b नीचे भी मिलेगे ठीक है इधर cos लिखा है इधर sign लिखा है तो यह एक इसमें interchange होगा ध्यान रखना इसमें यह तो a b interchange होता है या cos और sign interchange होते हैं ठीक है जैसे यहां पर देखो a तो हिला नहीं b भी नहीं हिला लेकिन cos यहां से इधर लिखा गया sign इधर से इधर लिखा गया और एक माइनस में होगी, एक प्लस में होगी, ये भी खासियत है, इसमें एक माइनस में होगी, एक प्लस में होगी, पहली पहचान, दूसरी पहचान, या तो A इधर से इधर जाएगा, B इधर से इधर जाएगा, नहीं तो कोस इधर से इधर जाएगा, साइन इधर से इधर तो उच्छा उसको स्केर, बस इसको इधर लियाओ, ये बन गया, equal to question mark का स्केर, और दभी square हटेगा, तो square इधर जाके क्या बनेगा, root गनेगा, और ये इसके आगे plus minus 6 का देना, मतलब दो value आएंगी, square का मतलब यहां से question mark की दो value आएंगी, तो एक plus करके और एक minus करके, तो द है चान याद रख लीक, तो free का number, ठीक है, जादो, अगला question, next क्या कहता है, if secant theta plus 10 theta equal to 2, then the value of secant theta is, the secant theta plus 10 theta आपको 2 दे रखे, तो secant theta क्या होगा, मैंने सिखाय था ना तुम्हें, क्या, कि अगर secant theta plus 10 theta आपको 2 दे रखे है, तो secant square theta minus 10 square theta वाली identity बताई थी, तो इसमें आप सीधा ही इसको अपने पास से लिखना, यह दे रखा, यह दे रखा था यह अपने पास से लिखने लिखना, ठीक है, यह इस तरह का question आएगा, secant or 10 में, या cosecant or quote में, मैंने पहले समझा भी दिया, तो यहां से मुझसे क्या पूछना चाहरा है, मुझसे पूछना चाहरा है, secant theta बता दो, तो secant theta कम बिलेगा, जब मैं दोनों को add कर दूँगा, add करूँगा, यह कटेंगे, secant secant क्या बनेगा, 2 secant theta, और यह बन गया, 2 plus 1 बटा दो, तो 2 दूनी 4 और 1, 5 बटे में 2, तो दूनी 4 और 1, 5 और बटे में 2, तो यहां से secant theta कितना बन गया, this is 5 by 2 और यह वाला 2 इधर जाके multiply, cross में होगा, तो 5 बटे में 4, तो 5 by 4 option number C में लिखा होगा, तो जहां तकना, इसके अलावा कुछ भी पूचले, मालों पूचले ता sin theta बता दो, तो तुम इसका इस्तेमाल करके बता सकते हैं, second किसका होता है, course का होता है, course होता है यह बटे में यह, तो second होगा यह बटे में यह, तो यह 5 यह 4 और पाइथागोरस ट्रिपलेट से यह 3 आएगा, तो sign पूचा था तो team बटे 5 अंसर कर देना, जो भी पूचे इसको बाद यह बना के सारे अंसर कर सकते हैं, क्लियर है, यहां तक बास समझ में आगे, तो आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ेंगे, तो आपके पास कुछ इस तरह की आएगी, इसका नाम है trigonometric table, तो अब आपको लगेगा trigonometric table यह भी थी, तो आपको बता दें, यह थी पर in terms of complementary angle थी, ठीक है, अब यह complementary angle क्या होता है, पूरकपोन, complementary angles, जिसको आप बोलते हैं क्या, पूरकपोन, क्या होते हैं, जब दो एंगल का समझ, आपका कितना होते, 90 degree, या एक angle theta हो, तो दूसरा क्या होगा, 90 minus theta, यह होते हैं, आपके पूरकपोन, complementary angles, ठीक है, तो यह आपके topic में लिखा हुआ है, बकाइदा trigonometric के अंतर complementary angles, ठीक है, तो कैसे use होंगे, वह मैं सिखाता हूँ, तब से पहले, आप इस table को copy में बना लो, ठीक है, देखो, ज्यान से, यहाँ पर यह angle है, 0, 30, 45, 60, 90, ठीक है, यहाँ sin theta, यह table बनाने सिखा रहा हूँ आपको, यहाँ sin theta, यहाँ cos theta, ठीक है, फिर 10 theta, पहले 3 लिख दो, sin, cos, 10, यही थे न, फिर 10 का उल्टा लिखना है, cos theta, ठीक है, फिर cos का उल्टा लिखना है, sec and theta, और फिर sin का उल्टा लिखना है, cos sec and theta, अगर आप इसको ऐसे लिखते हैं, तो यह बनानी आसान हो जाएगी, समझनी आसान हो जाएगी, कैसे, पहली line याद रतना, sin theta की, कि 0, 1 by 2, 1 by root 2, root 3 by 2, और 1, ठीक है, किसी के याद नहीं रहता, तो 0 by 4, 1 by 4, 2 by 4, 3 by 4, 4 by 4, और इनके सब के root ले देना, यह sin theta वाली line है, जो मैं आपको सिखा रहा हूँ, sin theta की, ठीक है, तो तो मुझे बताओ, 0 by 4, 0 ही होगा, 1 by 4, 1 का root 1, 4 का root 2, 2 by 4, काट दिया, 1 by 2, तो उपर 1 है, तो 1 का root 1 होता है, 2 का root, यह होगा, 3 का root, यह 4 का root 2, 3 का root नहीं होता, तो root लिख दिया, 4 का root 2 आ जाता है, 4 by 4, 1, 1 का root कितना होता है, 1, तो आपने यह line याद रखनी है, एक, और जिस बच्चे ने यह याद कर ली, आप देखना, पूरी table कैसे बनाएंगे से, पहली line जैसे आपने लिखी, सीधी, आप इसको पीछे से लिखना शुरू कर दो, यानि कि यह 1 लिख दो पहले number पे, ठीक है, यह 60 रख दो, दूसरे number पे, इसके नीचे यह यादेगा, यह वाला इधर चला जाएगा, और यह 0 वाला उधर चल ठीक है, तो एक line सीधी लिखने है, दूसरी वाली पीछे से लिखनी शुरू कर देनी है, ठीक है, अब यह समझ में ही, तो पूरी table में जिस बच्चे को यह line याद है, वो पूरी table याद रख सकता है, इसके अलावा एक line और याद रखनी है, वो है tangent theta की, अब 10 theta कैसे बनेग सुननो वो भी, 10 theta होता है, sin theta by cos theta, ठीक है, आप देखो, आपने एक line सीधी लिखी, दूसरी को पीछे से लिख दिया, तो sin और cos donor value आगी, इसको और इसको divide गरते चलो, tangent theta की value आजाएगी, ठीक है, लिखिए ने table में, तो 10 theta की value आजाएगी, जिसमें आपने सिर्फ क्या याद रखना है, एक तो 30 degree वाली value, एक 45 वाली value, एक 60 वाली value, यही सबसे ज़्यादा यूज होंगी, और कुछ याद ही नहीं रखना, ठीक है, तो tangent 30 पे 1 by root 3, 60 पे root 3, ध्यान रखना ये 1 by root 3 है, ये root 3 है, और 45 पे होता हुआ, जिस बच्चे ने तीन बात दिमाग में बठ कैसे बनेगी बता हुआ, ठीक है, तो फिलाल यहाँ पे आ जाते है, तो 10 theta, sign by post करके ये वाली line बन जाएगी, और जैसी ये line बने, इसको पीछे से लिखना शुरू करको, देखो, non defined, root 3 आएगा, फिर 1 के नीचे 1 आदेगा, 1 by root 3 आदेगा, और यहाँ से 0 से 0 चला जाएग ठीक है, अगली बात करते है, sec and theta की, sec and theta क्या होता है, 1 by post, यानि कि जो भी post की entries है, उनको उल्टा कर दो, तो 1 का उल्टा 1 ही रहेगा, root 3 by 2 का उल्टा, 2 by root 3 रहेगा, 1 by root 2 का उल्टा, root 2 ही रहेगा, 1 by 2 का उल्टा 2 रहेगा, और 1 by 0, क्या होता है, not defined, infinity जिसको आब बोलते देखो, syllabus में mention कर रख है, complementary angles, तो मैं complementary angles के question करा हुआ, लेकिन, क्या, कि मानलो कोई question आपका ऐसा आजए, जिसमें इन angles की value का इस्तेमाल करना पड़े, जैसे कि for example question ऐसा पूछल एक्जामिना, कि sin 30 into 460 equals to क्या, मानलो कोई question ऐसा पूछली आपसे, तो ये आपको अगर values पता ह है, तो आप easily कर पाएंगे, कैसे, sin 30 कितना होता है, 1 by 2, टेका, sin 30 कितना होता है, 1 by 2, O60 आप को होगे कि हम तो table देखके बताएंगे, 1 by 2 होता है, आपने table देखियो और answer बता दिया, लेकिन ध्यान देना, आप जो मैं बात आपको बताऊंगा, O60 होता है, 1 by 2, और answer बन गया 1 by 4, ये तो आपने tables को देखके answer किया, अब मैं जो बताऊंगा, मैंने बोला, कि आप एक तो यह याद रखना, और एक ही याद रखना, ये दो याद रखना, और इसको तो बस 30, 45 और 60 पर याद रखना, बस, और कुछ नहीं याद रखना, अब देखो मैं आपको table सिखाता यहाँ से सुनना, मुझे बताओ, जो value sine 0 की है, क्या वही value cos 90 की नहीं है, देख लो, sine 0, 0, cos 90 भी 0, जो value sine 30 की है, sine 30 कितना, 1 by 2, क्या वही value cos 60 की नहीं है, देख लो, है न, क्यों, ऐसा क्यों, क्योंकि ये value interchange करके लिखे थी, एक line सीधी नहीं थी, एक पलटके लिखे थी, त मैं यहाँ से यही सिखाना चाहरा हूँ, कि, जो value sine 30 की है, वही cos 60 की भी है, कैसे, इन दोनों का total नब्दे बनना चाहिए, यही है, complementary angle वाला concept, बस, जो value sine 45 की होगी, वही cos 45 की भी होगी, 45, 42 नब्दे, जो value sine 20 की है, आप बताओ, वही value किस की होगी, कोई value किस की होगी, cos 70 की, अब गोगे सर्दी है, तो table में नहीं लिखा वा, अरे ना लिखा रहे हैं दो, लेकिन complementary का concept बन चुका है, complementary क्या कहता है, कि इन दोनों का total क्या होना चीए, 90, तो complementary means 90 की feeling, तो जहां पर भी मैंने बोला कि cos 10 की value क्यों होगी, तुम लिख देना, sin 80, जखो 10 और 80 90 होगा, तो यह ध्यान रखना, sin और cos, यह जो यह red red mark लगा रखें न, यह बता रहे हैं, यह पडोसी है, sin और cos, tangent और cos पडोसी है, second और cos, second पडोसी है, तो यहां से जब एक line सीधी लिखी थी इसके लिए, तो इसको उल्टा करके लिखा था, इस line को सीधा लिखी थी है, उल्टी करके लिखी थी, ऐसे लिखी थी न, तो यह value interchange होती है, तो अब मैं आप से कोई भी value पूछता हूँ, तो आप इसी के base पे answer करेंगे, कैसे, मैंने आप से पूछा, मैंने कहा, code 60 बता दो क्या होगा, तो code 60 वही होगा, जो tangent 30 पे होगा, जो 60 और 30 90 मैंने का, भाई, second 30 बता, तो भाई, क्या होगा, दोस्तो, second 30, तो second 30 क्या होगा, तो second 30 सर ने कहा, मत याद करो, तो second 30 के पहले क्या लेके आएंगे, code 30, code 30 का उल्टा कर दूँगा, तो second 30 बनेगा, code 30 क्या होगा, जो sin 60 पे होगा, code 30 वही होगा, तो sin 60 पे होगा, और sin 60 पे क तो बस ऐसे तो देखते हैं टेबल, ठीक है, तो second 30, this is 2 by root 3, ये टेबल देखने समझ में आगी हो, तो बस 90 की feeling याद रखना, कि पडोसी, पडोसी आमना सामना करेंगे, कब जब 90 की feeling आएगी, अभी दिखाते हैं आपको questions, ठीक है, तो question, की याग डाओ, मुझे बताओ, find the value of tangent 49 upon Court 41, इसका अंसर क्या होगा, बिना लिखे हो जाएगा, पहले इक बार समझा देता हूं, ये क्या लिखा, tangent 49 upon court 41, मुझे बताओ, 99 41, क्या 90 वनाई के, बिल्कुल भई 90 की feeling आ रही है, 99 41 में, किसकी feeling आ रही है, 90 की feeling आ रही है, टो मैंने आपको एक बास सम्झाई थी, कि tangent 29 वही होगा, jude court 41 होगा अभी तो बोला था मैंने, अभी बोला था मैंने, मैंने पुछा था court 30 बताओ क्या होगा तो तुमने गहाँ, ten 60 होगा, होगे न 90, तो परोसी होगे न, तो ten 49 वही होगा, जो court 41 होगा, ठीक है? तो court 41, बटे में court 41, किसी एक को change लेना यह कटके क्या देगा वन देगा बस यह याद अखना कि यह दोनों पुडोसी हो एंगल समदा एंटी हो अंसर ऐसे हो देगा ठीक है तो अंसर कुंसा बना आप्शन नूमबर बीवर अगला कॉस्चन देखो इस सोरी बाई नेक्स कुस्च्चन मुझे बताओ 49 और 50 की फिलिंग होई हो गई तो टेंजेंट 49 क्या होगा जो कोटी क्या होगा अरे टेंजेंट 49 बोलू या कोटी क्या होगा बोलू तो दोनों की सेम होगी होगी ना ठीक है माइनस में कोट सोगी पाँच बटे 5 पाँच कटके देगा एक और पाँच माइनस 5 कटके देगा ये थोड़ा सा दिमाड लगाना क्यलत मत करना देखो कितने फटाफट नहीं चल रहे क मज़ा आ रहे हैं न questions में, है न, कहा रहा है secant 50 sin 40, मुझे बताओ, या 50 और 40 से 90 की feeling बन रही है कि नहीं बन रही, बस, किसी एक को change करना है, मुझे बताओ secant 50 अपने प्रोसी से change करेगा, secant का प्रोसी कौन था, cosecant, तो secant 50 वही होगा जो cosecant 40 पे होगा, secant 50 वही होगा, जो cosecant 40 पे होगा, इसको एज़ेटीज रखना, इसको नहीं change करना, कभी इसको भी change कर दो, ये तो फ़र change करने में लगी रहा होगा, अब मुझे बताओ, cosecant 50, किसी एक को change कर दो, cosecant 40 वही होगा, जो cosec का परोसी क्या होता है, sign, तो sign 50 पे होगा, अरे मैं cosec 40 पूछूं, तो sign 50 दब्बे बन गया न, और परोसी परोसी, तो cosec 40 वही होगा, जो sign 50 होगा, तो मैंने sign 50 लिद दिया, into में cosecant 50, एक को change करना है, इसको change कर लो, चाहिए इसको कर लो, किसी एक को करना, अब मुझे बताओ, क्या, ये सीधा पर ये उल्टा, प्रोड क्या देता है, 1, प्लस में, ये सीधा, ये उल्टा, प्रोड क्या द पड़ा, ठीक है, जालो, अगला question, next question, आपके सामने, प्रस्टू थैक्ल, क्या, के tangent 15, tangent 20, tangent 70, tangent बचेत्तर, तुणा सा लिख के सम्धा रहा हूँ, tangent 15, tangent 20, tangent 70, tangent बचेत्तर, जेक्ष, 90 की फिलिंग, 90 की फिलिंग, आरिये ना फिलिंग, तो किसी एक को चेश्झ कर लो, चैया इनको चेंज़ कर लो, चैया इंक दोग को चेंज कर लो, किनि को चेंज गर ना, मुझे बताओ tangent 15 क्यों होगा, जो quote 570 होगा, किसी को दिक्कत, टैंजेंट 15 वही होगा जो कोड 75 होगा, टैंजेंट 20 वही होगा जो कोड 70 होगा, 20 और 70 नब्दे, है ना, इनको मत शिर्णा, इनको आज़ दिल रखना, तो मुझे बताओ, ये सीधा और ये उल्टा, प्रोड क्या देगा, 1, इंटू में, ये सीधा, ये उ अगला कोश्चन, इस कोश्चन का अंसर बताओ क्या होगा, इस कोश्चन में भी देखो क्या बनेगा, यहाँ पे 10 1, 10 2, 10 3, अब 289, तो मुझे बताओ, 1 और 89, 90 होगा टोटल, प्रोड़क्ट बनेगी 1, 2 और 88, प्रोड़क्ट बनेगी 1, 3 और 87, प्रोड़क्ट 1, मैंने बचिया, इन से तो मिलेगा 1, प्रोड़क्ट करके, प्रोड़क्ट है, मल्टिप्लाई में, यह कोश्चन अगर आएगा, तो मल्टिप्लाई में आएगा, तो आंसर कितना लिखोगे 1, लेकिन एक वेल्यू बच जाएगी, 1 into में, क्या बचेगा, वई दो-दो की पेर तो मैंने बताया कि, tangent 1 into में tangent 9, feeling 90 की दे रहा है, तो प्रोड़क्ट क्या देगा, 1 देगा, क्यों देगा, मैंने अभी पिछले कोश्चन में, सोल करके दिखाया था, तो इन सबसे तो 1 आ गया, लेकिन एक tangent 45 बच गया, और आपको बता है, tangent 45 तो 1 ही होता है, तो 1 into 1 अंसर अब भी 1 ए रहा, तो याद रखना, answer क्या रहेगा, 1, option number 1, चलो, अगला question, ऐसा question, tangent में आजे, या quote में आजे, सारा question कोश्चन कोट में हो, quote 1, quote 2, quote 3, quote 89, तब भी answer 1 करके आना, तक दिखाया, तो यह question तुमारे सामने, quote 1, quote 2, quote 3, quote 89 तब भी answer 1 करके आना, तक चलेगा, तक दिख cos 2 up to cos 179 यह question as it is आये हुए तो इसका answer क्या बनेगा आपको बता दूँ यहाँ पर आएगा cos 90 और cos 90 क्या होता है 0 और 0 की बुणा किसी के साथ करूँगा तो answer क्या बनेगा बड़ा 0 तो answer क्या बनेगा 0 0 into something is 0 मुझे बताओ 0 into 5 क्या बनेगा 0 into 2 0 यह बना न तो cos 90 0 है तो और यह multiply question आएगा अगर cos में आजाता है तो ठीक है तो answer आपको option a करके आना है इसके अलावा अगर यह sign में आजाता है तो ऐसा आएगा जैसा कि यह plus में लिखा हुगा है square में आएगा और plus में आएगा otherwise यह आपको mostly दिखता है tangent में या quote में ठीक है तो यह मैंने वह important सारे question रख दी जिससे आप इसको आएगा तो कर सकते है sin square 50 plus में sin square 40 तो अगर sign और cos में आएगा या तो cos में आएगा तो वैसे product में आएगा ठीक है 179 तक या फिर ऐसे आ सकते है ऐसे आ सकते है या फिर ऐसे आ सकते है cos square 10 plus cos square 80 तो cos में आएगा या sign में आएगा तो square के साथ आएगा तो इसका answer क्या बनेगा ध्यान दो किसी एक को change कर दो बैने इसको as it is लिखा मुझे बताओ sin square 40 वही होगा जो cos square 50 होगा 4590 sin अपने परोसी के साथ बदल देगा ठीक है तो sin square theta plus cos square theta answer कितना था बन था ठीक है तो ये इसका answer बनेगा और ध्यान रखना यहां पे जब भी question sin square में आ जाए या cos square में आ जाए तो दो value से answer एक बनेगा ठीक है दो value से answer एक बनेगा या इन दोनों के pair से answer क्या बनेगा बन बनेगा अगर यही question ऐसे आज आता जैसे माल दो मैंने रिखा sin square 10 plus sin square 20 plus sin square 80 70 देखो पहले plus sin square 80 अब देखो 10 और 80 90 20 और 70 90 बन रहा है अब देखो answer क्या करोगे अगर दो values थी तो answer एक आया था इसमें कितनी values है एक दो तीन चार तो अगर चार values है तो answer आधा यानि कि दू आएगा अगर ऐसी 10 value लिखी होती तो answer 5 आता अगर 25 लिखी होती तो answer सब्सक्राइब 12 यह ध्यान रखना बस इनको गिनके answer आप कर सकते हो directly ठीक है तो याद रखना इस format को भी clear है इसके बाल अगला question कि देख रहें कि थोड़ा बढ़ा करें कि यह लोग यह सारे वो complementary angle वाली है question जो सलीवस में mention कर रखे हैं complementary angle क्या था find the value of sin theta equal to cos theta find the value of theta यह पूछ रहे find the value of sin theta equal to cos theta find theta यह यह होना चाहिए कि अगर sin theta इसके बराबर है तो cos theta किसके बराबर है तुम मुझे बस यह बता दो यहाँ पर रिका है sin theta equal to cos 2 theta यह दोनों प्रोस्ची sin और cos आमना सामना कर रहे हैं तो आमना सामना जबी करेंगे जब इनका total 90 बनेगा क्यों भाई नहीं सिखाया था sin 60 equal to cos 30 यह 90 बनेगा तब ही तो होगा cos 0y होगा जो sin 90 पे होगा है total 90? 0 और 90 का यहाँ पर इन दोनों का total 90 होगा तब ही तो 3 theta प्लस 2 यह आमने सामने आएंगे sin और cos तो 5 theta की value 90 theta की value 18 अगला अब तुम फटा-फट बता सकते हो एक सिखा दिया ऐसा अगला बताओ find the value of theta if sin theta plus 30 equal to cos theta मुझे बताओ sin और cos पुडोस सी एक जूसरे के आमने सामने कब आएंगे? जब theta plus 30 plus theta कितना होगा? 90 भाई जब इसका और इसका total 90 होगा तभी यह आमने सामने आते हैं तो 2 theta यह धर जाएगा तो minus 60 और theta की value कितनी आगी? 30 यह पूश रहा था ठीक है? अगला कह रहा है if sin x plus y equal to cos 3 of x plus y then find the value of 10 of 2 x plus y तो फिर से देखो sin और cos आमने सामने आगे कब होगा? जब x plus y plus में 3 of x plus y कितना बन जाएगा? जब ले तभी तो यह सामने सामने आते हैं तो इसको कह लिखा मैंने? x plus y इसकी multiply कर दी 3x plus में 3y तीन बार ये एक बार ये चार बार होगे 4x ये बन गया 4y 5 और 3y 4y दोनों में 4 को बन आ गया तो x plus y की value कहेगी 4 इदर से इदर चला जाएगी 4 दिखे न 4 और था ने यहाँ पे तो ये 90 by 4 बन गया तो x plus y में रको पता लग गया हमसे पुसर है tangent of twice of x plus y किसके बराबर होगा तो आपको बता है x plus y की value तो हमने 95 by 4 निकाली 2 से काड़ दिये 2 पर 2 से काड़ दिये 45 पर तो ये बन गया tangent 45 और tangent 45 कितना बताया था हमेने जुज़ जादा तर इस्तिमाल होना है तो tangent 45 कितना होता है अब सिखा दिये जो सिखाने का था बताओ जल्दी से यदि 10 8 theta equal to 4 2 theta जहां पर जो 8 theta है वो 0 और pi by 2 के बीच में लाई करता है तो 10 5 theta की value क्या होगी pi by 2 का मतलब क्या होता है pi होता है 180 180 बटे में 2 यानि कि 90 यानि कि जो 8 theta की value आएगी वो 0 और 90 के बीच में आई तो तुम मुझे बताओ यहां tangent लिखा यहां code लिखा है तो दोनों पडोसी हुए के नहीं हुए tangent और code पडोसी थे तो यह पडोसी है तो यह आमना सामना कब करते हैं जब 8 theta plus 2 theta 90 होगा तो 10 theta की value 90 theta की value 9 theta की value नो आगी तो आप से बूसरा था tangent of 5 into theta तो tangent of 5 into 9 45 आंसर कितना बना वाई अब question exam की कैसे solve हो रहे हैं फटाफट answer option नंबर 2 असान लग रहे हैं आप वो दिक्कत किसी को मेरे खाल से तो नहीं हो नहीं चाहिए भाई इतने असान हो गया अब तो question चलो फिर अगला अगला जो है आपका एक मिनट अगला आप काता है डिग्री और रेडियन का कंसेप्ट circular measurement of angle टिग्नोमेट्री के अंदर ये भी एक topic आपका दिया हुआ था ठीक है तो ये बस उठाते रहोगा स्टिक करते चलो देखना क्या क्या पूरा होगा दिग्री मेजर ओफ वन रेडियन एक रेडियन का मान डिग्री में कितना होता है तो आप सीधा सीधा याद रखना 57 डिग्री सोला मिनट बाइस सेकिंड ये 57 डिग्री है जो एक डैस लगा ये मिनट को सो कर रहा और ये डबल डैस सेकिंड को सो कर रहा कैसे होता है मैं सारी बात समझाँगा इस question से बस क्या याद रखना एक बात याद रखना देखो जैसे time को मापते हैं हम किसमें घंटे में है ना minute में second में ऐसी जो angle का measurement होता है वो या तो आप degrees में measure करते हैं या वो आप radiance में measure करते हैं तो ऐसे अलग-अलग unit होती है angle को measure करन जोनेगी तो यहाँ पर याद रखना किया कि παी रेडियन is equal to 180 degree तो पाइड रेडियन को ऐसे भी लिख देते हैं यहाँ पर एक छोटाब सा c लिख देते हैं पाइड रेडियन 180 degree होता है तो आप इसको ऐसे याद रखें या 180 degree इकोल टू पाई रेडियन दोनों बाते हैं तो सेम ही, मैंने इसको बस पलट की लिख दिया तो अब आपने क्या ध्यान रखना है, कि कब ऐसे याद रखना है, कब ऐसे याद रखना है उसका मैं सीधा सा परिक्का बतायता हूँ, जब भी आपसे पूछ रहें डिगरी में, तो डिगरी को राइट में रखो, जब भी आपसे पूछ रहें रेडियन में एंगल, तो रेडियन को राइट में रखो, ठीक है, अब ही आप मुझे बताइए तो एक रेडियन की वैल्यू पूछ रहें, आपसे किसमें, डिगरी में तो degree को right में रखो, इसका मतलब मुझे ये line ऐसे याद दिखने, यानि कि pi radian 180 degree के बराबर है, तो एक radian किसके बराबर होगा, one radian, तो आप कहोगे 180 बटे pi के बराबर होगा, इसमें कोई दिक्कत है, वो दिक्कत नहीं होने चीए, तो 180 बटे में pi, pi कितना था, 22 बटे 7, देखो लिखा भी है यहाँ पर, pi क्या है, 22 बटे 7 के नहीं, तो pi की जगर मैंने pi की value निखनी, अभी एक बात और ध्यान रखना, अभी कहोगे सर, पिजले कोश्चन में तो आप कह रहे थे कि pi 180 ले ले ले, यह नहीं है, pi 180 भी होता है, ठीक है, एक pi 22 बटे 7 भी होता है, ठीक है, तो यह ध्यान रखना है, तो यहाँ पर इस pi को 22 बटे 7 रखना है, इसको हटा देंगे, तो 7 चला जाएगा उपर, इसको काटेंगे, तो 2 से 11 कटेगा, 2 से 90 कटेगा, यह बन गया 90 गुना 7, 630 बटे में 11, ठीक है, इसको divide करूँ 3 बटे 11 मिनट, यह इतना देख लो 57 से 3 बटे 11, डिगरी में आ गई, 57 से 3 बटे 11, अरे जैसे आप इसको करते हैं, जैसे लिगा 7 बटे 5, तो क्या कहोगे, 5 एकम 5, बच्चा कितना 7 में से 5, कि 2 बटे में 5, इसका mix fraction जैसे बनाते हैं, ऐसी इसका mix fraction बना दिया, मैंने, clear है, इत्ती बास समाझ में ही तो देखो 57 डिगरी दिख रहे हैं, सब में लिखा हुए, ठीक है, अब इसके मिनट कैसे बनते हैं, इन्टू करतो 60, ठीक है, तो यह क्या बन गया, 180 बटे में 11, इसको भाग लगाओ, 11 एकम 11, बच्चा कितना 70, 18 में से 11 गया तो 7 और यह 0, 11 चिके 66, बच्चा कितना 4, ठीक है, तो यह बन गया, 57 डिगरी, 16 मिनट, और बच्चा कितना था, 11.66, बच्चा था, 4 बटे में 11, तो देखो 57 डिगरी, 16 मिनट आया, 57 डिगरी, 16 मिनट, यह याद रख लेना, पेपर में मत करना इतना, सीधा याद रखना, कि एक रेडियन होता है 57 डिगरी, 16 मिनट, और 22 सेकंड लगब, अब फिर से इसके सेकंड बनाने, तो इन्टू साथ करके, आगे तुम कर लेना, मैं नहीं कर रहा हूँ, यह डिगरी है, यह मिनट है, आगे सेकंड बन दे, कर लोगे, ठीक है, मेरे ख्याल से, डिगरी रेडियन का कंसेप्ट आपक आगे रहा हूँ, एक्सो पैथिस डिगरी को रेडियन में बनाओ, एक्सप्रेस 135 डिगरी इन्ट रेडियन, तो तुम क्या बना रहे हो, रेडियन बना रहे हो, तुम क्या लिखोगे, 180 डिगरी इकल टू पाई रेडियन, तो एक्सवस्ट इसके बरावर होगा, पाई 18 डू में 135 बस, जिस बच्चे ने ये बात याद रख ली, कोश्टन 3 के नंबर, 5 से काड़ दो, 5 ती पंदरा, 5 ची के 30, 5 दू ने 10, 5 सत्य पैथिस, 9 के 27, 3 पाई बटे में 4, 3 पाई बटे में 4, ऑप्शन नंबर 2 में लिका है, साफ साफ, खतब, अगला कोश्चन, बटा कोश्चन है, सेट कर दें, बट, ये लिखाता है, तो पित में, ये जो अब लिखाना, सर्कुलर करके दो कुछ लिखाए, कोई ने बात में दिखा देंगा, इन सर्कुलर मेजर, इन सर्कुलर मेजर, वेल्य ओफ एंगल 11 डिग्री 50 मिनिट इज, वरितियम आप में 11 डिग्री 15 मिनिट का कौन क्या होगा, ध्यान दो, मुझे ये एंगल बताने किसमे रेडियन में, धियान दो, ये रेडियन में लिखियो है ये वैल्यू, डिग्री होती तो यहाँ पर जी रो लिखियो होती, तो मेरे पास है ग्यारा डिगरी पंदरा मिनट और मुझे बताना है ये कितना रेडियन बनाएगा तो पहली बात तो मैं ये दो करूँगा 180 डिगरी इक्वल टू पाई बना जो पूछा है बस ये ध्यान रखना उसको राइड में रखो बस लेकिन ये डिगरी बनाऊंगा पहले जबी तो बात बनेगी तो डिगरी कैसे बनेगी इसको लिखा 11 ये तो डिगरी है और इसके मिनट के डिगरी बनाने के लिए 22,60 कर दो ठीक है ज्यान दो आरे जैसे तुम्हें मैं बोल दूँ के तुमारे पास 80 मिनट है इसके घंटे बनाऊ तो तुम बटे 60 करते हो ना कोई बाली बात यहां पे है तो मिनट से डिगरी बनानी है तो यहां पे बटे 60 कर दो 15 एकम 15 15 चो के साथ तो 4 गुणा 11 44 44 और 1 45 इतने डिगरी में बन चुका भी है ठीक है बात आई समझ में नहीं आई तो ऐसे लिख लो 11 डिगरी प्लस 15 मिनट मिनट के बटे में 60 सेकंड होता आगे तो बटे में 3600 ध्यान रखना अगर आगे सेकंड होते मान लो 30 सेकंड और होते तो इसके बटे में 3600 30 से मिनट बनेगा और 3600 से सीधा डिगरी बनताएगा ये भी प्लस कर देना अगर ऐसा हो तो तो की बात है ठीक है तो फिलहाल ये मैंने आपको बताया तो ये बन गया अब मुझे बताओ इतनी बात अगर समझ में आगी तो question में ये क्या करना था रेडिन बताना था मुझे बताओ 180 किसके बराबर है पाई के बराबर 45 बटे 4 किसके बराबर होगा 5 बटे 1 होगा इसके बराबर 180 पाई के बराबर तो एक पाई बटे 180 के बराबर into में ये तो 45 चोके 5 बटे 16 आगे ठीक है 5 बटे 16 ये आगे answer option ए असान था चलो अगला क्या दे रहे है degree measure corresponding to 4 pi by 5 radian will be यानि कि ये degree में कितना होगा तो मैं क्या दिखूंगा pi बराबर 180 degree और मुझे देखना है 4 pi by 5 किसके बराबर होगा तो एक होगा 180 बटे pi के बराबर और इसकी value के लिए into में ये कर दो pi से 5 का 5 से 5 से 15 चीके 30 ये हो गया 114, 37 चो की 114 114 option number A में रहे है कितने आसान नहीं लग रहे है question क्या मुश्किल थी बताओ मुझे इनमे हैं बच्चा question दे रखे है अब ये paper में पूछा था भाई ये तुम करके निखावा मुझे जल्दी से जल्दी से फटा फट समझाद ये मैंने जो समझाने गा था ये कह रहा है कि किसी घड़ी की मिनट की सुईं को 3 पाई बटे 2 रेडियन कोन की रचना में कितना टाइम लगेगा तो मुझे बताओ 3 पाई बटे 2 रेडियन कोन बनाना है तो आपने क्या करना है इसको डिगरी बना लो इसको डिगरी कैसे बनाएंगे सीधा पाई को एक्सवस्टी डिटेल मैंने तुम्हें समझा दी पूरी नहीं लिख रा पाई की जगा एक्सवस्टी जिपका दो ये कितना होगे 270 डिगरी तो मैं तुमसे पूछूँ ये घड़ी में 270 डिगरी का एंगल बनेगा तो कितने मिनट लगेंगे तो तुम घड़ी देख लो ये घड़ी है ये 12 ये 6 ये 3 ये 9 ये घड़ी के सुई यहां से यहां तक आएगी तो 90 डिगरी का एंगल बन गया फिर यहां से यहां एगी तो कितना बन गया नब्बे नब्बे एक स्वस्थीत ये 270 तो ये हो गए 270 और कितने मिनट लगेंगे यहां तक आने में 45 मिनट ठीक है ये 15 मिनट 15 मिनट 15 मिनट 45 मिनट बने न 270 डिगरी में फिर भी ओज़कता है किसी का समझ में नहीं आयो कोई बात नहीं बाई मुझे वह ये बताओ तो 360 डिगरी जब ये घड़ी की स्वई गूमती है ऐसे पूरी तो कितने मिनट लगते हैं 30 मिनट तो 270 गूमने में कितने लगेंगे तो एक गूमने में लगेंगे 60 बटे 360 और 270 गूमने में इंटू 270 करके 306 से काटूगा 6 से काटूगा 6 जो के जोब दोबी शेव बंजे 30 याद रखना आप से मिनट उच्छे तो मिनट को राइट मैं जो जी उच्छे उसी को राइट में जिपका दो बस बन जाएगी बात क्या दिक्कत है यह आपको समझ में आ गया तो अब हम बात करेंगे Next section की जो की trigonometry का ही पार्ट है height and distance उच्छाई तथा दूरी अब यह क्या Cidente होती है। यह भी ठिक्लोंScript muchísimo पार्ट है। इसके लिए बस तील एंगल neighborhood रिंक्ल जिस बत्चे ने याद कर ली उसका बेडा पाग तीन राइट एंगल त्रेंगल मैं काम करता हूँ यह छोटी छोटी बना देता हूं ताकि हमेशा के लिए बनी रहे guid इशा के लिए का मतलब ये कि जब तक ये height and distance चले तब तक बनी रहे तोड़ी सी बड़ी बना दूबाई ज्यादा ही छोटी होगी ये पहली ये दूसरी और एक यहां बना लेते हैं ये तीसरी जिस बच्चे ने ये तीन right angle triangle दिमाग में बिठा ली उसके लिए काम असान कैसे ये पहले वाली होगी जिसमें 30 degree का अंगल यहां बनेगा ये दूसरे वाली होगी जिसमें 60 degree का अंगल यहां बनेगा और ये वाली होगी जिसमें 45 degree का अंगल यहां बनेगा ठीक है तो तीन ही बनेगी mostly question में, एक 30 degree angle वाली, एक 60 degree वाली, और 45 degree वाली, 30, 60 और 45, यह 3 बनेगी, तो क्या याद रखने, कि अगर यह 30 है तो इसको 1 लेना है, इसको root 3 लेना है, और पाइथागोरस लगाँगा तो यह 2 आएगी, लगा के देख लेना पाइथागोरस, 1 का square प्लस root 3 का square root करना, यहाँ पर यह 2 आएगा, अगर यह 60 है, तो इसको root 3 लेना है, इसको 1 लेना है, और इसको फिर से 2 ही लेना है, और 45 होने पर यह एक, यह एक पाइथागोरस theorem से यह root लो, बस यह 3 टेवल भेजे में चिपका लो, height and distance खतम हो चुका है, कैसे, मैं फिर से थोड़ा सा याद करवाने की कोशिस करता हूँ, अगर 30 है, तो 30 छोटा होता है, आपको उता दो root 3 होता है, वो 1.732 होता है, ठीक है, 1 से तो बड़ा होगा न, root 3, तो अगर यह छोटा है, तो छोटा यानि की एक आगे होगा, root 3 यहाँ होगा, और 2 यहाँ होगा, अगर यह 60 है, तो 60 बड़ा तो 60 के सामने बड़ी value, यानि की root 3, इधर 1, यानि की यह value इंटरचेंज होगी, और यह दो यहीं पर है, ठीक है, इसके अलावा 45, 45 होने से यह एक, यह एक, और पाइदागोरस से यह root 45 में यह दोनों से होगी, और यह root 2 होगा, ठीक है, इतनी बात बेजे में आगी, तो फिर अगली बात और सुन्दो, दो word इस्तेमाल करेगा, एक होता है, angle of elevation, उन्ने यान कौन, क्या होता है, practical समझते हैं, यह मैं खड़ा हूँ, यह मेरी आँख की सीध है, ठीक है, यह मेरी उची चीज को देखता हूँ, मैं लोग पर कोई जाज उट रहा है, तो मैं ऐसे देखूँ गाँ, तो मेरी आँख ने ऐसे जो angle बनाया, उपर देखने से, तो यह होता है, angle of elevation, ठीक है, जिसको बोगते है, उन्ने यान कौन, लिखना नहीं है, कभी तुम लिखने बैठ जा तो यह, मेरी आँख की सील, यह थी, और इसने ऐसे नीचे की तरफ यह जो angle बना दिया, यह, इसको बोलते है, angle of depression, ठीक है, depression मतलब ऐसे, मूंडी लटक जाना, ठीक है, तो नीचे की तरफ देखेंगे, तो angle of depression, उपर की तरफ देखेंगे, तो angle of elevation, यानि की उन्ने अगो, यह होगा concept, अब आते हैं questions पर, पहला question, ठीक है, देखो क्या कहा रहे, the ratio of length of road and its shadow is one ratio three, the angle of elevation of the sun is, कहा है, एक छड की लंबाई, और उसकी छाया का अनुपात, एक अनुपात तीन है, तो सुर्य का उन्ने अन कौंट क्या होगा, एक अनुपात रूट तीन है, one ratio रूट ती angle कितना हुआ, यह, ध्यान रखना, आपको यह बुलेगी, यह कैसे पता लगता है सर, सुनना, मैं आपको बता दूए, जो भी question यहाँ बनेगा, इस chapter के अन्दर, वो एक right angle triangle में बनेगा, यानि कि समकौर्ड तीन कुझ में, कह रहा है, एक छड की लंबाई, यह आपकी छड है, यह कोई road है, कोई छड है, उसकी लंबाई और उसकी छाया, मुझे बताओ, अगर यहाँ पे सूरज है, सूर्य देवता यहाँ पर है, और यहाँ से light पड़ेगी, तो इसकी shadow यहाँ पर बनेगी, आपके पीछे से अगर light आएगी, तो आपकी shadow आगे बनेगी, ठीक है, तो मैंने का, यहाँ पे सूर्य देवता है, और यह वो छड है, तो इसकी परचाई कहाँ बनी, यहाँ बनी, तो कह रहा है कि लंबाई और छाया काम अपाथ, यह एक और root 3 है, तो angle पूछ रहा है, यहाँ से यहाँ से बंदा उपर देख रहा है, सूरज उपर है, है ना, त if, in नहीं होगा, if होगा यह, if the length of shadow of a girl is same as her height, then the angle of elevation of the sun is, यहाँ पे किसी लड़की की प्रतिछाया, उसकी उच्चाई के बराबर है, तो सूर्य का उन्ने अन कौन क्या होगा, यहाँ कि जितनी लड़की उतनी परचाई, तो angle कितना 45, angle कितना 45, option B, आया समझे, यहाँ पे पड़ो, सिर्स का उन्ने अन कौन 30 डिगरी है, तो स्थम्ड की उच्चाई, तो एक बात तो यह दिया रखना भाई, यह पढ़के न बना नहीं आनी चाहिए, अगर बनेगी नहीं न तो फिर अंसर भी नहीं आएगा, इसने यह कहा, कि 129 मेटर की दूरी है, किसी स्थम्ड के तल से, यह 129 मेटर, यहां से 129 मेटर कोई पॉइंट है, यहां से अगर मैं इसके टोप पे देखता हूं, सिर्स का उन्ने अन कौन, यह कितना है, 30 डिगरी, तो आप से क्या पूछना चाहिए, स्थम्ड की उच्चाई, यानि कि यह आप से पूछना चाहिए, ठीक है, यह आप से ह 129 मेटर किसकी वेल्oya होई, रूट 3 की, तो मैं कहूंगा, रूट 3 वराबर है 129 मेटर के, तो मुझे निकालनी है 1 की वेल्य तो 1 की किसके वराबर होगा, 129 बटे में रूट 3, ज्यादा की देलख्षियों कम की निकालनी है, तो डिवाइड करते है, ठीक है, 139 बटे इतना सा गरने, बस जो भी वैल्यू दे रखी है ना नुमेरिकल, नुमेरिकल का मतलब जैसे 129 मिटर लिखा है, उसको इन से कंपेर करवाने, यह जो मैंने लिखवाई है ना, इन से कंपेर करवाने, बस आपके अंसर आएंगे, देखो रूट 3 की वैल्यू दे रखी थी, एक कोई पतंग एक डोरी से जुड़ी है, दोरी की लंबाई में ग्याद करें, जब पतंग की उच्चाई 90 मिटर है और डोरी जमीन के साथ 30 दिगरी का कौर मनाती है सुनो, समझो कोश्चन को क्या कह रहे है, एक पतंग, पतंग ऐसे उड़ाते है न, ऐसे पतंग उड़ाते है, ठीक है, दोरी की लंबाई आपने बतानी है, और जब पतंग की उच्चाई 90 मिटर है, पतंग ऐसे उड़ रही है, ये पतंग उड़ रही है आपकी, ठीक है, य यह कह रहा है कि पतंग क्यों उच्छाई यहां धर्ती से यह 90 मिटर उच्छाई पर उड़ रही है और एंगल कितना बन रहे है 30 डिगरी का यह 30 डिगरी का बन रहे है तो मुझे एक बात बता दो तुम छोटी सी क्या कि अगर यह 30 है तो 30 के सामने वाले को क्या लेना होता है कि इसको लेना होता है root 3 और इसको लेना होता है 2 तो मुझे 2 की value बताने एक की 90 है तो 2 की इसकी double याने की एक स्वस्थी हो जाएगा अंसर option number 1 खतम हो गया compare करो एक की value 90 है एक 90 बना रहा है तो 2 एक स्वस्थी बनाएगा ना double हो जाएगा ना तो अंसर क्या option number 1 बस अगला question चलो अब देखो अब दो दो एंगल आगे अब यह क्या का रहा था अब दो दो आगे if the angle of elevation of the sun changes from 30 degree to 45 degree इसका मतलब क्या सूर्य देवता उद्य हो रहे है उद्य हुए फिर और उपर चलेगे तब ही तो जितना उपर की तरफ देलेगा एंगल बढ़ेगा तुम मुझे बताओ तुम ऐसे देख रहे हो ऐसे देखो कि तो एंगल बढ़ रहे है ना और जब विर यह का उन्यान कौन 30 से 45 डिगरी होता है तो किसी खंबे की चाहे की लंबाई 20 मिटर कम हो जाती है खंबे की चाही बताओ इसे दो दो वाले बने तो सिधा ऐसे चाहप दे ना किसी के कुछ भी समझ में नहीं आया प्रेसन समझ में नहीं नहीं आया कुछ भी नहीं समझ में तो यहां बनाने एंगल बस इतना तो समझ में आएगा अब इधर 30 लूँ कि इधर लूँ जहां रखना जितना नजदीक होता जाएगा बढ़ता जाएगा यह 30 है यह 45 इधर आएगा तो नब्दे उचे तो कि इतनी वहां समझ में आई छोटा एंगल दूर की तरफ बड़ा एंगल नजदीक की तरफ तो कह रहा है कि अगर सूर्य का उन्लैन कौन 30 से 45 हुआ तो चाया 20 मिटर कम होगी यानि कि पहले इसकी परचाई इतनी लंबी थी और जैसी 45 हुआ तो परचाई इतनी रहेगी तो 20 म मिटर घटगी यह वैल्यू आपको 20 मिटर दे रखी है खंबे की उच्चाई यह आपको बतानी है एक्स एक्स लेलो कोश्चन मार्क लेलो जो तुम्हें अच्छा लगे अब करते हैं काम की बात मुझे बताओ बड़े वाले ट्रेंगल दिख रही है जिसमें 30 डिग्री एं यह रूट 3 की आगे बढ़ते हैं अब अगर यह 45 है छोटी ट्रेंगर की बात करो कि इतनी जस बच्चे के समझ में आगा तर समयत ही गुष्चन हो गया कैसे तुम मुझे बताओ अगर मैं तुमसे एक छोटी सी बात पूछनू कि भाई ये पूरी है ना 5 cm की है जिसमें से ये 3 cm की निकाल दी तो ये कितनी बची तुमने का सर्फ 5 में से 3 निकाल दी तो ये 2 बची बस यही आपको देखना है कि ये 20 दे रख थे, बीस मीटर दे रख थे, तो तुम मुझे बता ये पूरी है, रूट तीन, जिस में से एक निकल गया, तो बच्ची कितनी, रूट तीन माइनस वन, ये रूट तीन में से एक निकल गया, तो ये रूट तीन माइनस वन, जो की क्वेश्चन है, बीस के बरावर है, यह 20 meter है तो root 3 में से 1 निकल गए है तो यह 20 के बराबर है तो आप से पूज़र है खंबे की उच्चाई तो खंबे की उच्चाई एक है तो एक की value निकाल गए है तो कम की निकालते हैं तो divide होते हैं इस से divide कर देना अब थोड़ा सा answer क्या करना है solve करना है rationalize होगा परिमिकरन कैसे यह minus में दिखा है तो इसको plus वाले से उपर भी और plus वाले से नीचे भी multiply और divide कर देना उपर तो बन गया 20 into में root 3 plus 1 और नीचे बन गया a minus b a plus b जो क्यों होता है a square minus b square फिर से root कट गया तो यह बन गया 3 ठीक है इधर लिख दूँ इधर लिख रहा हूँ 20 into में root 3 plus 1 upon में 3 में से एक गया 2 और 2 से यह कटा 10 पे तो answer बन गया 10 into में root 3 plus में 1 दिख रहा है कहीं 10 into में root 3 plus 1 मेटर यह answer आ गया बस तो ध्यान रखना अगर 2 आ जाए तो ऐसे solve करते हैं ठीक है 2 triangle आ जाए तो ऐसे अब 2 triangle में आपको सिखा दिया मैंने एक और दे लेते हैं ऐसा यह और आ गया तो फिर सारी कहाणी ही खतम हो जा में क्योंकि यह एक दिक्कत वाला question है अब यह दिक्कत वाला क्यों है पढ़ते हैं पहले the shadow of a tower standing on a level plane is found to be 50 meter longer when the sun's elevation is 30 degree what is the height of the tower when it is 60 degree जब सूर्या का उन्यन कौन 60 degree से 30 degree हो जाता है तो संतल भूमी में खड़े किसी मिनार की छाया की नंबाई में 50 meter की व्रिधी हो जाती है भई angles पहले 60 था अब कम हो गया तो जैसी सूर्य देवता छिप रहे है तो छिपेंगे तो परच्छाई बढ़ती जाएजी आपकी तो कहरें मिनार की उच्छाई ग्याद करें फिर भी किसी को समझ में नहीं आती है कि परच्छाई बढ़ेगी घटेगी क्या होगा वो सीधा सा ये वाली ट्रेंगल बना देना ये तो बना लोगे ये होगे 90 इधर कितना लिखूं 60 इधर कितना लिखूं 30 मैंने बताया भाई नस्दीक बढ़ा होगा जो छोटा होगा अब थोड़े से notation है न मैं अलग तरिके से दे देता हूँ इस 30 को ना रेड कलर से लिख रहा हूँ ठीक है अब मुझे बताओ मिनार की चाय में 50 मीटर की व्रिध्य हूई तो 50 मीटर है कौन सा ये 50 मीटर है कैसे पता लगेगा जब सूर्य का एंगल 60 से 30 हुआ यानि कि पहले तो ये वाला एंगल था ना सूर्य देवता यहां थे यहां थे तो यहां पे एंगल था फिर सूर्य देवता नीचे चले गए नीचे चले तो अबजेक्ट की परचाई चुह है लंबी हो जाएगी तो कित को ये काले रंग वाला काले रंग वाले एंगल को उन सा इस सिक्स्टी डिग्री अगर ये शिक्स्टी एगर्टी कितना वही करना कि यह कितना से कहां तक विस्ति कि अगर ये श Cont Mother Chandler । अब चलते रेड वाली तेर लिक्ि बड़े वा इक बड़े वाली ट्रेंगल में 30 के सामने क्या आता है 1 30 के सामने क्या एगा 1 30 के सामने ये वाली side कितनी होगी 1 और ये पूरी बड़ी कितनी होगी root 3 यहां से यहां तक बड़ी ट्रेंगल की बात कर रहा है 30 30 वाली में तो ये 1 और ये root 3 यह लिखा यहां से देखे अब यहां पर क्या गड़बड है मुझे बतानी है यह हाइट यानि कि यह वाली हाइट मुझे बतानी है इस ट्रेंगल के असाब से यह रूट 3 है इसके असाब से यह वन है भई जब बंदा सेम है तो फिर नाम भी सेम होना है तो इसको रूट 3 से multiply तो इसको भी रूट 3 से multiply तो रूट 3 इन टू रूट 3 क्या बनेगा इतनी बात भेजे में आगर आ गई तो आप देखो question कैसे करना है तो मुझे बताओ हमें निकालनी value किसकी रूट 3 की इधर से पढ़ लो चाहिए इधर से पढ़ लो रूट 3 की value निका यह 50 किसकी value है यह पूरा कितना है 3 ध्यान तो यह red color में पूरा है 3 और 3 में से 1 निकल गया तो यह कितना बचा 2 यानि कि 2 की value question है 50 meter है रूट 3 की निकाल दिये एक की value क्योंगी 50 बटे दो रूट 3 की क्योंगी इंटू में रूट 3 दो से कटा 25 पे अंसर आगए 25 रूट के 25 रूट 3 option number D में छपा हुआ है question होगए खत्म यह थी एक वो triangle जो दिक्कत दे सकती थी आपको इसके बाद मैं खहरा हूँ कैसा भी question आदे यह 3 triangle से बार जाए गई थी ठीक है एक type जाएगी वो कुनसी है वो यह वाली है वो यह वाली type है इसको तो मैं सीधे याद करवा देता हूँ इसका format समझा लो बस क्या है यह question नहीं समझ में आया तो दुबारा देख लेना इसका format क्या कहता है देखो यह जो question आया है इसका format यह कहता है कि अगर question में जो angle है वो आपके 30, 60 और 45 ना हो के कुछ और हों और वो कुछ और क्या होंगे complimentary होंगे पूरक होंगे ठीक है clear तो यह question में क्या करा है the distance between two pillars of length 16 meter and 9 meter is x meter if two angles of elevation of their respectively top from the bottom of the other are complimentary to each other ठीक है बोला था ना the value of x is किसी के नहीं समझ में ही तो कोई बात ने tension मतलब statement भले ही समझ में ना है मैं जो बता रहा हूं उसको सुनो 12 meter और 9 meter लंबे दो संबों के बीच की दूरी x meter है यदि एक आधार के दूसरे के सिर्स के उन्नेन कोण एक दूसरे के संपूरक यार देखो यहां कुछ लिख रहा है complimentary और supplementary यह supplementary होता है संपूरक तो ठीक है इस question को ना एक एक काम करो सुमों यह जो question की statement है ना एक पल के लिए इसको मैं हटा दूँ यह क्या कहना चाह रहा है वो मैं बता रहा हूं यह कहना चाह रहा है कि अगर हमारे पास कोई एक टावर है x meter का और इसके बेस से दो पॉइंट है एक पॉइंट यह है एक पॉइंट यह है यह पॉइंट है 9 मिटर दूरी पे और यह दूसरा पॉइंट है 16 मिटर दूरी पे ठीक है भई एक tower है x meter का और इससे दो point दूर है इसके base से एक तो 9 meter दूरी पर एक 16 meter दूरी पर है और इनके तो ये angle बने angle of elevation ये एक दूसरे के क्या है complimentary जिसको क्या बोनते हैं पूरक ये एक दूसरे के पूरक है है पूरक मैंने बताया था क्या जिनका total कितना होता है 90 degree यानि कि एक एंगल थीटा है तो दूसरा क्या होगा 90 माइनस थीटा ये बाता ही समझ भी एक supplementary भी होता है ये complimentary होता है ऐसे पूरक complimentary लिखा नीचे समझ पूरक तो इसलिए थोड़ा सा misunderstanding थी तो इसको क्या बोलते हैं जब दो angles का total 180 degree हो जाए या एक थीटा है तो दूसरा 90 माइनस थीटा हो जाए ये होते हैं बेसिंगली तो ये जो question आपको दिया जाएगा तो इसमें बोलेगा अगर एक थीटा है तो दूसरा 90 माइनस थीटा है यानि कि एक दूसरे के क्या है complimentary है मतलब ये है भाई ये अगर 20 है तो फिर ये 70 होगा ठीक है ये 30 है तो ये 60 होगा तो अगर एंगल एक दूसरे के complimentary है ठीक है तो आप देखो 30, 60 और 45 का तो जिक्री नहीं कर रहा बोल रहा है ये दोनों एंगल एक दूसरे के complimentary है तो ये x की value क्या होगा तो आपने क्या करके आना है कुछ ने इन दोनों की बुणा करके multiply करके root ले देना 9 का root 3, 16 का root 4 और 4 की कितना 12 तो answer आगे 12 meter question होगा खत्र बात समझ मैं बता होगा इसमें कोई दिक्कत है जो मैंने आप रखनी है आपने ऐसे question आएगा as it is अगर आता है तो यह कभी सोचो ही यह तो नहीं आदेगा तो यह मैंने आपको समझाया क्या अभी height and distance अगला topic हमारा कुण सा सुरू होने वाला है time and work तो अभी यह हमने एक advanced math का topic पढ़ा था अब हमें एक arithmetic का पढ़ देते हैं कहीं दिमाग के fusion आउट जाए ठीक है तो slavus में आप नीचे निशान लगाते चलें क्या-क्या हमारा complete हो चुका है ठीक है trigonometry वाली जो लाइन दे रखी थी ना पूरी complementary angle, trigonometric identity यह trigonometric ratio वो सारे complete हो चुका है अब slavus में mention कर रखे time and work ठीक है इसको हम continue करेंगे अब इस topic का क्या concept है उसे हम questions के through ही सीखेंगे ठीक है time and work समय तथा कार्य है तो first question लगाते हैं इसका question आपके सामने आचुक है अब देखो इसमें क्या होगा एक काम आपको करने के लिए दिया जाएगा और पूछे का यह कितने दिन में खतम होगा ठीक है तो मैं एक simple सा concept बता हूँ आप पूरे topic के अंदर यह concept follow करना है A, B and C individually can do a piece of work in 10 days, 12 days and 15 days respectively if they starting working together then the number of days required to finish the work is A, B तथा C किसी काम को करन से 10, 12 और 15 दिनों में कर सकते हैं यदि तीनों एक साथ काम करें तो काम कितने दिन में समाप्ठोगा तो आपने क्या करना है A, B, C के days लिखने हैं सबसे पहले 10, 12 और 15 A, B और C के ये days दे रखें फिर आपने एक जोंपडी बनानी है जी जोंपडी के उपर LCM लिखना है LCM कैसे लिए जाएगा सब से बड़े नमबर का पहढ़ा पढ़ो 15 एकम 15 इसमे नहीं आता 15 इसमें नहीं आता 15 दूनी 30 इसमें तो 30 आता लेकिन 12 के पहढ़े में 12 की टेबल में 30 नहीं आता 15 धिये 45 15 चुके 60 ऐसे नंबर तक आपने टेबल पढ़ने है जो सब के पहाड़े में आए ठीक है वही आपका एलसेम बनेगा जिसे आप बोलेंगे टोटल वर्क ठीक है तो सबसे पहले आपने कोश्चन के अंदर टोटल वर्क बना लेना है कैसे ऐसे दे रखाऊ तो एलसेम ने देगा आप 10 से वर्क ठीक है जिसको आप efficiency भी बोल सकते हैं याने की कारेशमता एक दिन की काम करने की शमता तो ध्यान रखना काम कितने दिन में खतम होगा उसके लिए आपको एक दिन की शमता पता होनी चाहिए तब ही आप बता सकते हैं जैसे कि मैं कह दूँ कि अगर मैं एक घंटा हर र तो 60 घंटे में से लिबस करवा सकता हूँ ठीक है या 60 घंटे की बजाए बोल दो 60 दिन में से लिबस करवा सकता हूँ यह ज्यादा ठीक रहेगा एक घंटा रोज बढ़ाऊ तो 60 दिन में से लिबस खतम कराऊँगा अगर मैं 2 घंटे रोज बढ़ाऊ तो फिर 30 दिन में कर बाद हुगा ठीक है तो efficiency से ही आप इस work को खतम कर सकते हैं तो आपने सबसे पहले इस तरह से total work बनाना है one day की efficiency निकाल लेनी है अब आप से कुछरे काम कितने दिन में समाफ्थ होगा अगर ये तीनों मिलके काम करें तो तीनों मिलके काम खतम कर रहे हैं तो कितने दिन लगें कितने है 60 और एक दिन का काम किसका लेना है जिससे काम खतम करवाना है तीनों से मिलके काम खतम करवाना है तो ABC का एक दिन का काम ये करेगा 6 ये करेगा 5 ये करेगा 4 तो 6 5 1 और 4 15 एक दिन में हुए 15 काम तो 60 काम करने में लगे 4 दिन तो answer बनेगा 4 days option number C clear है concept समझ भी आ गया बस आप questions करेंगे और सारे important questions जो इस topic से आ सकते हैं वो आपके सामने अब आते चलेंगे ठीक हैं तो फटाफट फटाफट करने हैं अब A and B together can do a piece of work in 10 days A alone can do it in 30 days the time in which B alone can do it is A और B मिलकर एक काम को 10 दिनों में कर सकते हैं A अकेला उसी काम को 30 दिनों में कर सकता है तो B अकेले काम कितने दिन में करेगा देखो 10 दिन में कौन कर रहे हैं A और B और 30 दिन में कौन कर रहा है अकेला A सबसे पहले जोपड़ी बनाओ 30 से काटा 3 पे 30 से काटा 1 ठीक है बी अकेला काम कितने दिन में करेगा तो 20 से कांट खाई, A और B ने तीन खाई, जिसमें से A ने एक खाई, तो फिर इसका मतलब B दो खा रहा है, तो फिर 30 फ्रोटी खाने में कितने दिन लगेगा, 15 दिन, तो 30 काम में लगेंगे 15 दिन, अबबर सी, ठीक है, तो B अकिला टोटल काम करेगा 15 दिन, बात समझ में आगी, clear है, तो यह ध्यान लखना, कैसे मैंने बताया, कि दोनों मिलके करने तीन काम, जिसमें से A ने एक किया था काम, तो B ने किया है, दो काम, तो 30 काम करने में कितने दिन लगेगे, 15 दिन, तो option C, अगला question, आज़ी next question देखो, A, एक कारिय को 20 दिन में पूर्ण कर सकता है, और B, उसी कारिय को 10 दिन में पूर्ण कर सकता है, दोनों मिलकर, 4 दिन तक कारिय करें, उसके पस्चात B ने कारिय छोड़ दिया, तो से इस काम पूरा करने में A को कितने दिन लगेगे, A can complete a particular task in 20 days where as B can complete that task in 10 days both work together for 4 days and then B leaves the task then how many days will A take to complete the remaining task देखो A काम कितने दिन में कर रहा है 20 दिन में और B कितने दिन में कर रहा है 10 दिन में सा से पहले L से में दो B से कम 20 20 से कटा 1 पे 10 से कटा 2 पे कितना काम होगे साथ आप क्या कर रहा है दोनों ने मिलके 4 दिन तक काम किया तो इसको समझाने के लिए मैं ये लाइन बना रहा हूँ यहां से काम सुरू हुआ था यहां पे काम कतम हुआ दोनों ने मिलके काम सुरू किया यानि कि A और B ने मिलके सुरू किया और दोनों ने मिलके 4 दिन तक काम किया तो ये दोनों 4 दिन तक काम करने आये थे ठीक है उसके बाद B ने काम छोड़ दिया तो B छोड़ गया तो फिर A तो आएगा तो A आएगा और बाकी बच्चा वो काम A पूरा करेगा तो पूछ रहे तो से इस काम को एक इतने दिन में पूरा करेगा तो A से करवाना है बाकी का बच्चा वो काम तो मुझे बताओ A और B चार दिन तक काम करने आये एक दिन में दोनों मिलके एक और दो तीन काम करेंगे एक काम करेगा A दो काम करेगा B और दोनों मिलके एकठे करेंगे तीन काम एक दिन में तो चार दिन में कितने करेंगे? 12 काम. बताये था यह एक दिनए काम है. तो 4 दिन में रहें हुने, दो 20 काम कर दे हैं, कुर्णा काम कर दे हैं, यह एक dynों का आंसर का लिखा है बात आगी समझने तो आपसे त tuvसDa कि कितने दिन में को पूरा करेंगा बच्चेवे काम को बीश में से 12 वह गए थे बच्चे थे 8 एक दिन में एक करते तो आठ दिन अगर इसम्हें इसम्हें यह पूरा काम कितने दिन में कहत्म होगा, तो फिर चार और आठ दोनों को एड़ करतेना 12 दे, ठीक हैं, बोलता है तो टोटल काम कितने दिन में खत्म होगा, तो चार और आठ 12 दिन का टाइम लगेगा, ठीक है, तो यह हम canskryikalikon, पूछा क्या है, छलो, किसी के साथ अगिला टाइप देखो नेक्स टाइप क्या कह रहे A can do a piece of work in 18 days and B in 12 days they begin the work together but we left the work 3 days before its completion in how many days in all was the work completed एक इसी काम को 18 दिन में और B 12 दिन में कर सकता है उन्होंने एक साथ काम करना सुरू किया लेकिन काम खतम होने से 3 दिन पहले B काम छोड़ देता है तो कुल काम खतम होने में कितने दिन लगेंगे चीक है तो आप सुनो कैसे मैं पूरा समझाता हूँ पहले A काम कर रहा है 18 दिन में B कर रहा है 12 दिन में ये A ये B L सेम कितना 18 एकम 18 नहीं आता 18 दूनी 36 18 दूनी 12 दिया 37 दूनों में आ रहा है ना ठीक है अब उन्होंने एक साथ काम सुरू किया ये लोग आई A भी आया और B भी आया दूनोंने मिलके काम सुरू कर दिया फिर काम खतम होने से तीन दिन पहले B ने काम छोड़ दिया मुझे बताओ काम काम खतम हुआ था यहां शुरू यहां हुआ था खतम यहां हुआ इस से तीन दिन पहले यानि कि इससे तीन दिन पहले, जैसी तीन दिन पहले का टाइम आया, B कह रहा है कि मैंने कर रहा है अब काम, B काम छोड़ के जा रहा है, तो B जा रहा है तो फिर A तो करेगा, यानि कि इस आखरी के तीन दिन में B चला गया तो A तो काम कर रहा था ला, ठीक है तो कुल काम कितने दिन में खतम होगा तो मुझे अगर ये भी पता लग जाए तो मैं अंसर कर सकता हूँ अब कैसे पता लगेगा ए ने तीन दिन तक काम किया एक दिन में दो काम कर रहे तो तीन दिन में कितने करे तीन दूनी छे काम टोटल कितने थे 30 जिसमें से 6 A ने कर दिये तो बचे कितने 30 यह 30 काम कौन करके गया होगा A और B मिलके A और B मिलके एक दिन में 2 और 3 पांच काम करते हैं तो 30 काम करने में 6 दिन लगे हो इतको यानि कि 6 दिन तक इनों ने कठे काम किया था ठीक है? यह बात समझ में आई तो 6 दिन यहां, 3 दिन यहां ट्रोटल होगे 9 दिन और यही इसका अंसर है 9 देस तो पूछ रहा था कुल काम कितने दिन में खतम होगा तो अंसर बनेगा option number D 9 देस ठीक है? बात मेरे खाल से समझ में आई होगी इसी बात को एक छोटी सी ट्रिक के माध्यम से भी समझा देते है वो ट्रिक क्या है? कि जब भी कोई बन्दा काम अंत से छोड के जाए, काम खतम होने से पहले छोड के जाए, तो उसको जाने मत दो उसको रोक के रखो, और क्या करो उससे काम करवा लो टोटल काम कितना था 36 आखरी के तीन दिन में बी कह रहा है मैं जा रहा हूं मैं नहीं रुक रहा तो बी जाना चाह रहा है आखरी के तीन दिन पहले तो इसको जाने मत दो इसको रोक के रखो तो अगर बी को यहां रोक लिया जाए तो तीन दिन में कितने काम कर सकता है एक दि कितने काम हो गए यहाँ पे 45 ठीक है नो चे पंदरा तिन दूर्ट चार तो टोटल हो गए यहाँ पे आप 45 काम अब यह टोटल वर्क हो गया इस 45 काम को करने के लिए ध्यान दो अब अब यह और भी मिलके करेंगे तो एक दिन में दो और तीन पांच काम होते हैं तो 45 काम कितने दिन में खतम होगे नो दिन यह अंसर आपका ऐसी भी आ सकते है थोड़ा सा फास्ट हो जाएगा तो जो अंच से काम चोड़के जाओ उसको जाने मत दो उसको रोक के रखो उससे का पांचर आजएगा ठीक है तो दोनों तरीके मैंने समझाए हैं आप देख लेना कौन सा तरीक का ज्यादा साम लग रहे हैं अगला कोश्चन नेक्स्ट A and B working separately can do a piece of work in 9 and 15 days respectively if they work for a day alternatively with A beginning then the work will be completed in A और B किसी काम को करम से 9 दिनों तथा 15 दिनों में पूरा करते हैं यदि वे बारी-बारी से एक-एक दिन काम करे और काम की शुरुआत एक करे तो काम कितने दिन में पूरा होगा ठीक है तो सबसे पहले बना दो 9 और 15 ये A और ये B कितना हो गया 15 एकम 15 नहीं आता 15 दिनों ये 35 ये 45 नों से काटेंगे 5 पे 15 से काटेंगे 3 यहां तक कोई दिक्कत मेरे खहल से नहीं होगी अब बारी-बारी से काम कर रहे है तो पहले दिन को न आया? A एक ही बारी आगी A कितने काम कर जाएगा पांच काम कर जाएगा, यानि कि एक दिन में ये आएगा, पांच काम कर जाएगा, ठीक है, अगले दिन B आएगा, कितने काम कर जाएगा, तीन काम कर जाएगा, पहले दिन A ने पांच किये, अगले दिन B ने तीन किये, तो टोटल कितने होगे, आठ काम, और आठ काम कितने द दो दिन में, फिर आठ काम दो दिन में, फिर आठ काम दो दिन में, या तो आप ऐसे चेक करो, ठीक है, तो ऐसे चेक करने से अच्छा है, कि इसका जो तरीका है, वो क्या होता है, पहली बात तो ऐसी गलती नहीं करने, क्या, कि 8 काम होए दो दिन में, तो 45 होंगे कितने दिन मे तो दो बटे 8 गुना 45, ऐसा मत करना अंसर गलत हो जाएगा, ऐसा जो बच्चा करेगा वो गलत हो जाएगा, तो आपने करना कैसे है, कि 8 काम करने में 2 दिन लगे, करने अचे 45, तो 8 की गुना किस से करूं कि 45 आजए या इस से कम आजए, तो 8 की गुना करने से 45 तो पूरा आएगा निए, तो 8 पंजे 40, इसका 5 गुना मैंने कर दिया, तो ये आगि 40, तो 40 काम होगे 10 दिनë, इधर 5 गुना तो इधर भी ताकि हिसाब बराबर है, तो बारबार 8 काम 2 दिन, आट काम 2 दिन, आट काम 2 दिन, आट काम 2 दिन, ऐसे लिखने से लिखने से अब बच गे, अब 40 काम होगे 10 दिन में, लेकिन करने कितने थे, 45, 45 करने थे बारी किसके आएगी, इसके बाद बारी किसके आएगी, फिर से एगी, तो ए आएगा 5 काम करजेगा, तो 40 और 5, 45 होगे, और एक दिन और लग गया, तो आंसर कितना बनेगा, 11 दिन, तो आंसर बनेगा 11 देख ले यही कोश्चन अभी देखो यह पांच काम बचे थे एक दिन में आके पूरे करके चला गया आंसर हो गया लेकिन बाई चांस एक पल के लिए मान लो कि यहां टोटल वर्क 45 नहों के 43 होता तो तो फिर कैसे करना था फिर कहानी ऐसे चलती एक पल के लिए मान लोगी है मैं सोसना कि यह क्या बता रहे हैं मैं एक्ष्टा बता रहा हूं कि 40 काम हो गए 10 दिन के अंदर लेकिन काम कितने करने 43 काम करने 43 यानि कि 3 काम और करने 3 काम करने बारी है एक ही यह कर सकता है 5 काम तो ध्यान दे ना यहां पर आप कितना लिखना है 10 दिन के साथ अब जितने करने हैं बटे में जितने वो कर सकता है तो आंसर बनेगा 10 सही 3 बटे 5 दिन यह बात आप याद रखें किया कि इस बंदे ने 5 काम करने है ठीक है 5 काम य कि मानलों मैं कह दूं कि एक घंटे में मैं 20 कोश्चन करवा सकता हूं मैं एक घंटे में कितने कोश्चन करवा सकता हूं 20 लेकिन मुझे करवाने हैं 10 question तो मुझे कितना time लगेगा तो तुम कोगे सर आदे घंटे में करते होगे आप जब एगंटे में 20 कर रहे हैं तो आदे घंटे में 10 कर दोगे तो जितने करने हैं बटे में जितने में कर सकता हूं मुझे 10 question करने पर कर में 20 सकता हूं ये घंटे में तो आदा घंटा आगे ना बस वही बात मैं कहा रहा हूं कि ये करवाने हैं 3 लेकिन कर सकता है ज्यादा तो जितने करवाने है वो उपर जितने ज्यादा वो कर सकता वो नीचे तो प्लस कर देना आँसर आदेगा ठीक है तो ये पूछी जाती है ज्यादा था ये वाले टाइप ठीक है तो question एक है मैं कहीं तरह की question समझाऊँ को बड़े ध्यान से समझना है इस question को important है A तथा B एक कारे को 10 दिनों में पूर्ण करते हैं तथा B तथा C उसी कारे को 15 दिनों में पूर्ण करते हैं C तथा A उसी कारे को 20 दिनों में पूर्ण करते हैं तो उसी कारे को C अकेले कितने दिन में पूरा करेगा A and B can do a work in 10 days B and C can do the same work in 15 days C and A can complete the same work in 20 days In how many days C alone complete the work तो अब यहाँ पे 10, 15 और 20 दे रखे 10, 15 और 20 जो पड़ी बना दो यहाँ पे है A और B मिलके, यहाँ है B और C मिलके, यहाँ है C और A मिलके 20 से 60 हैं से मागे, 10 से काटा 6 पे, 15 से काटा 4 पे और 20 से काटा 3 पे ठीक है, clear है इतनी बात समझ मैं, clear है अब यह A और B है, यह B और C है, यह C और A है ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पे देखूँ 6, 4, 10, 13 यह 13 काम पूरे हुए, कब जब A ने यहाँ भी किया काम यहाँ भी किया यह एक दिन का काम 13, कब हुआ जब A दो बार काम कर रहे है, B भी दो कर रहे है, C भी दो बार कर रहे है, यानि कि यह दो दो बार काम कर रहे हैं, तो तेरा काम पूरे हुए, तो अगर यह अकेले-अकेले करते, तो फिर तेरा का आधा, यानि कि साड़े 6 ही काम पूरे हुए कि यह बास समझ में इतनी बास समझ में आगी तो इसमें यह question पूछ सकता था कि तीनों मिलके काम कितने दिन में खतम करेंगे ऐसा पूछ सकता है अगर यह पूछ लेता तो फिर क्या करना था टोटल काम है 60 बटे में इन से काम करवाने तो इनका एक दिन का काम नीचे लिग दो इनका एक दिन का काम है स्टाड एची यानि कि 13 बटे में दो तो 13 बटे दो ये उपर चला जाएगा तो 120 बटे 13 दिन तो है वो समय लगता अगर ये तीनों मिलके काम करते तो पहला अंसर आगे को दिख्कत मेरे ख्याल से नहीं होगी अब सी अकीला कर रहे हैं जैसे सी का पूछा ऐसे एका भी पूछ सकता था वी का भी पूछ सकता था ठीक है तो कैसे करने सुनना इसको सुन ले न ये भी समझ में आ देंगे सी से काम करवाने कितने करवानेए 60 काम तो उपर लिख दिया टोटल काम बटे में लिखना एक दिन का काम अब मुझे बताओ सी यहां पर कहा नहीं है यहां नहीं है तो फिर आदी रोटी कौन खा गया होगा C खागा, यानि कि C एक दिन में आदी रोटी खाता है, तो फिर 60 रोटी खाने में कितने दिन लगेंगे, एक बटे दो को पल्टा मार दो 120 दिन, तो इस question का answer है 120 दिन, जो कि option number 1 पे दिख पी रहा है, तो यह इसका answer था, आगे समझ दें, यह question अगर A के लिए पूछता, तो फ 4 और 60 इसे में कितना फरक है, धाई रोटी का, तो धाई रोटी कौन खा रहा है, A खा रहा है, धाई का मतलब होता है, पांच बटे दो, इसको पांच और बटे वाला दो इगर चला जाएगा, answer आएगा, 24 लिए, इसी तरह से आप B को भी कर सकते हैं, तो इन तीनों में से को कोई भी एक क्वोश्चन यहां पूल सकता है, तो मैंने आपको सारे समझा दिये, ठीक है, कंसेप्ट, टोटल वर्क आप उनमें, वन डे कबर, ठीक है, एक दिन का का, वो आपको पताऊना चीए, जालो, आगला क्वोश्चन, हाँ जी, करो बढ़ी ध्यान से, करो, ए, 25 गंटे में 75 पेज कोपी कर सकता है, ए और भी, मिलके 27 गंटे में 135 पेज कोपी कर सकते हैं, तो कितने समय में 42 पेज कोपी कर सकता है, आप सुनना, मुझे बताओ, ए ने, जो है, 75 पेज, 25 गंटे में कोपी किये, इसका मतलब 3 पेज पर R को कोपी कर रहे है क्यों भाई इस बात में कोई दिख्कत A जो है 75 पेज 25 गंटे में कोपी कर रहे है है ना तो A गंटे में 3 पेज कोपी कर रहे है जबकि A और B ये मिलके क्या कर रहे है 135 पेज कोपी कर रहे है कितने गंटे में 27 गंटे में तो 27 पंजे चीक है 5 पेज पर गंटे कोपी कर रहे हैं आप मुझे बताओ ए ए गंटे में 3 पेज कोपी कर रहे हैं और यह दोनों मिलके ए गंटे में 5 पेज कोपी कर रहे हैं तो तुम मुझे बताओ ए ने तो 3 पेज कर रहे होंगे और B ने कितने करेंगे, दो पेज, भई A ने 3 करेंगे और B ने 2 करेंगे, तभी तो 5 पेज हुए ने गंटे में, तो कह रहा है, B जो है, वो 42 पेज कोपी करने में कितने गंटे लेगा, तो मुझे बताओ, B ए गंटे में तो 2 पेज कोपी कर रहे है, तो 42 पेज करने में 21 पेटे option number C में लिखा हुए, बात आई समझे, क्या करना था, ठीक है, ये करना था, इसके बाद next आपका efficiency आ गया, efficiency क्या करती है, हलाकि ये शुरुआ आज से चली रहे, लेकिन फिर भी मैं फुरा सा बता देता हूँ, efficiency जिसे आप कारे सम्ता बोलते हैं, efficiency जिसे आप बोलते हैं कारे सम्ता, ये कारे सम्ता जो होती है, ये inversely proportional होती है, number of days के, दिनों की संख्या के belong, यानि की उल्टे अनुपात में होती है, efficiency, मतलब क्या है इस बात का, question से समस्ते, working efficiency of P and Q are, P and Q for completing a piece of work are in the ratio 3, ratio 4, the number of days to be taken by them to complete the work will be in the ratio, एक कारे को समाप्ट करने के लिए P तथा क्यो की कारे सम्ता का अनुपात, तीन अनुपात 4 है, तो काम को खतम करने में दोनों के दुआरा लिये गए दिनों का अनुपात क्या होगा, यहाँ पे P और Q, इनकी efficiency, सम्ता का ratio है 3-4, यह क्या है इनकी efficiency, आप से पूसर है इनके दुआरा लिये गए दिनों का ratio क्या होगा, time का ratio क्या होगा, तो भाई इस 4 को इधर लिखते ना, इस 3 को इधर, पल्टी मार देना answer आगा, ठीक है, आप मुझे बताओ, यह एक दिन में 3 काम कर रहे है, इसलिए तो इसने 4 दिन में काम खतम किया, यह एक दिन में 4 काम करता है, इसलिए इसने जल्दी निम्टा दिया, यह ज़्यादा काम कर रहे है, जब भी तो जल्दी खतम कर रहे है, तो यह efficiency का time से ultervation, कि जिसकी efficiency कम, वो time ज़्यादा लेगा, जिसकी efficiency ज़्यादा, वो time कम लेगा, ठीक है, यह question अगर ऐसे आ जाता, कि P क्यो R की efficiency का ratio है, दो तीन चार, इनकी शमता का ratio है, दो तीन चार, इनके time का ratio क्या होगा, तो अब ऐसा मत लिखना, बोला जी आपने तो ऐसे लिखती है था, भाई, दो बंदे हो तो ऐसे लिखते है न, तीन में मत लिखना ऐसे, तो तीन में फिर कैसे लिखेंगे, तो अगर तीन बंदे हो तो lc m लेना, इनका कितना आएगा? 12, 4 एकम 4 इसमें आता है, इसमें नहीं आता, 4 दुनी 8 नहीं आता, 4 ती 12, 12 सब में आता है, 2-6 पे गटा, 3-4 पे, 4-3 और ये आगया आपका time का ratio है, तो ये ध्यान रखना, efficiency है तो time का ratio बन जेगा, time है तो efficiency का ratio बन ठीक है चार तीन दी ओप्शन अगला कोश्चन हाँ जी देखो कोश्चन क्या है A किसी कारे को 24 दिन में कर सकता है यदि B की कारे शम्ता A से 60 परतिस्त अधिक है तो उसी कारे को करने में B को कितने दिन लगेंगे A can do a piece of work in 24 days if B is 60% more efficient than A than the number of days required by B to do the same work each अब मुझे इगा बताओ यहाँ A है और यहाँ B है उसने बोला है कि B की शम्ता A से 60% जादा है A से 60% इसका मतलब यह हुआ कि A अगर 100 काम करेगा तो B 160 कर देगा जहाँ दो B की शम्ता A से जिसके साथ C लिखा उसको 100 मानना है तो इससे 60% जादा तो यह 100 करेगा 160 रेश्यो बना लो यह 5 करेगा तो यह 8 करेगा तो पंजे 10, 2, 8, 16 तो अब मैं आपको बता दूँ यहाँ पे B कितने दिन लेगा काम करने में तो B से काम करवाने तो साथ से पहले तो Del Come ले किया हो अब Del Come काम कीसे बनाएगे और mound उसने वोला A किसी काम को 24 दिन में कर सकता है टिक है A एक दिन में 5 काम कर देगा तो 24 दिन में कितने करेगा 24 गूना 5 तो टो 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 वर्क ऐसे वनेगा यहां पर भई ए एक दिन में पांच रोटी कहा रहे हैं औरे 24 दिन तक रोटी यह खा रहे हैं किसी काम को 24 दिन तक पांच पांच रोटी अग्ला कोश्या चलो पढ़ो इसको A is twice as good a workman as B and B is twice as good a workman as C. If A and B can together finish a piece of work in four days then C can do it by himself in. A की कारे सुमता B की दो गुनी है, B की कारे सुमता C की दो गुनी है. यदि A तथा B किसी काम को चार दिन में खतम कर सकते हैं तो C उस काम को कितने दिन में खतम करेगा? तो ध्यान दो यहाँ A, B और C तीन बंदे हैं तो सबसे पहले हम इनकी efficiency बनाएंगे, संबता बनाएंगे कैसे? A का comparison B से हुआ है, B का comparison C से हुआ है. तो जो सबसे last में है उससे लेके चलना. उसने का B की संबता C की दुगनी है. B की संबता C की दुगनी है. तो यह 100 काम करेगा, तो यह 200 कर देगा. इस बात में को दिक्कत. ठीक है? आप यहाँ एक और यहाँ दो भी लिख सकते थे. यह 1 करेगा, तो यह 2 कर देगा. डबल होगे ना? ठीक है? फिर क्या कह रहा है? A की संबता B की दुगनी है, P से डबल. यहाँ यह 200 कर देगा, तो यह 400 कर देगा. ठीक है? रेश्यो बना लो. रेश्यो में ऐसे आप लिख दो. तो आप ऐसे 100 करके भी लिख सकते हो, और ऐसे 1, 2 करके भी लिख सकते हो. कि भाई ये इस से डबल कर रहा है तो ये एक ये दो और ये इस से डबल कर रहा है तो ये दो तो ये चार ठीक है अब C से काम खतम करवाने तोटल काम लेके आओ, उसने कहा, ए और भी चार दिन में काम खतम करेंगे, ए और भी मिलके एक दिन में कितने काम कर रहे हैं, छे, और चार दिन में कितने करेंगे, छे, चोके, चोबिस, ठीक है, तो काम कह रहे हैं, C से खतम करवाना, तो C तो एक दिन में एक ही काम करेगा, तो 24 काम खतम करने में 24 दिन ले ले गई यह वो फूशना चाहरा था तो अंसर कितना है option number c 24 days इसके बाद next next जो आपका आ गया जो की important है इसमें time at work में which is md and h md h ठीक है यह math के md h है जो important है क्या होते हैं पहले मैं समझा देता हूँ md h upon में w m stand for manpower यानि की आदमी manpower का मतलब आदमी भी हो सकता है औरत भी हो सकते बच्चे भी हो सकते है काम करने वाले जो है वो m है d stand for है days यानि की दिन दिनों के संख्या d है s stand for r यानि की कितने घंटे और w stand for work यानि की कारगे ठीक है clear रहे हैं तक तो आप इस concept को लगाएंगे यदि 25 आदमी किसी फसल को 60 दिन में काट सकते हैं तो 10 आदमी उसी फसल को कितने दिन में काट सकेंगे if 25 men can reap a crop in 60 days then in how many days will 10 men reap the crop आपको उता दूँ ये MDH भी है और ये direct और indirect ये वाले जो question बनते 8 class में आते हैं ये मेरे ख्याल से PRT के slaves में लिखा हुगा है तो direct और indirect relation का वो चक्कर है लेकिन मैं जो तरीक का बताऊँगा आप उससे करना कोई लिक्कत नहीं आएगी 25 आदमी फसल 60 दिन में काट रहे हैं तो 25 क्यों गया manpower दिन कितने लगे 60 फसल मतलब एक काम काम को एक लेने अब ये लिखना भी नहीं ह रखना अगर काम सेम हैं फसल काट ने का यहीं फसल रहे हैं वहीं फसल ये भी काट रहे है तो काम सेम है तो इसको लिक्कित दिखाने की जुरूतीए लिए याद रहेगा ठीक है तो 25 आदमी काम कर रहे हैं 60 दिन में तो 10 आदमी करेंगे कितने दिन में तो इस से ये कटा 25 के 500 ठीक है तो ये inverse relation हुआ कि 25 आदमी 60 दिन ले रहे हैं तो 10 आदमी जैसी वादे ज्यादा दिन लेगे है ना तो क्या answer आएगा 600 दिन बही 25 बंदे ने 60 दिन ले तो आदमी कम कर दूँगा तो ज्यादा दिन लगेंगे ना तो ये inverse relation था तो आप ऐसे कर देना तो answer option नपर चार unitary method भी इसको बोल देते हैं इसको questions है unitary method भी बोल देते हैं यदि एक छात्रावास में 40 छात्रों के लिए 30 दिनों की बोजन सामगरी है तो 60 छात्रों के लिए ये सामगरी कितने दिनों के लिए प्रयाप्त होगी if in a hostel there is a sufficient food for 30 days for 40 students then this food will last for how many days for 60 students तो मुझे बताओ 40 छात्रों के लिए 30 दिनों का बोजन है अब यही भोजन 60 छात्रों के लिए कितने दिनों का होगा ठीक है सेम भोजन सेम भोजन तो 30 से कटा 2 पे 2 से कटा 20 पे आंसर आगे 20 देस और यह पूछे हुए देखो मैं अपने बास से तो लिखनी रहा एक्जाम के पूछे यह question है इस chapter से ज़्यादा question नहीं आते जो आते हैं वो इस type के आते हैं ठीक है तो इन types को अगर आप कर लेते हैं तो सारे question हो जाएंगे 140 मिटर लंबाई वाली दिवार को 36 आदमी 21 दिन में बना लेते हैं इसी तरह की 50 मिटर लंबाई वाली दिवार को 15 आदमी कितने दिन में बना लेंगे 37 में can build a wall 140 मिटर long in 21 days in how many days would 15 men be able to construct a similar wall 50 मिटर long तो मुझे बताओ यहाँ पे 36 आदमी 21 दिन 37 आदमी 21 दिन में कितनी मिटर लंबी 140 मिटर ध्यान दो यह 140 मिटर क्या है यह work है 36 आदमी 21 दिन में 140 मिटर लंबी दिवार बना रहे तो यह work है नीचे रख दो इसी तरह की 50 मिटर लंबाई वाली दिवार 15 आदमी कि मैन पावर होगी कितने दिन में बनाएंगे उसको एकस लिखो आप काड़ दो जेखो 0 से 0 कड़ गया सेम लेवल पर आप काड़ सकते हैं अगर एकवल का निशान बीच में आ रहे हैं ऐसे तो सब को काटना आता ही है ठीक है साथी एक किस साथ दोनी चोदा दो से कटा 18 पर तीन से ये तीन कड़िया फिर वो आंसर कितना बचा 18 तो आंसर ओप्शन नमपर 4 में लिखाओ गए आगे समझ में चलो आगला कोशन पढ़ो फिर यदि साथ बढ़ाई साथ कुर्सियों को आठ घंटे में बना सकते हैं तो सकतर बढ़ाई सकतर कुर्सियों को बनाने में कितने घंटे लगाएंगे कि seven carpenters can make seven chairs in eight hours, how many hours will seven carpenters take to make 70 chairs, तो मुझे बताओ, साथ carpenters, साथ कुर्सी, कितने घंटे में, आठ घंटे में, ये कार्पेंटर हैं, ये कुर्सी हैं, कुर्सी क्या होगा, work होगा, साथ चेर बनाई, कितने घंटे में, आठ घंटे में, तो सत्तर बढ़ाई, सत्तर कार्पेंटर, सत्तर कुर्सी, कितने घंटे में बनाईगे, ये तो फूसरा था, साथ से साथ उड़ा, सत्तर से सत्तर उड़ा, अंसर कितना आया, आठ ही है, तो अंसर आठ ही है, यानिकि ऑप पॉस्चन आये उन में जो मैन पावर थी वो से मारी थी मैन पावर का मतलब क्या उधर कारपेंटर कुरसिय बना रहे थे तो इधर भी कारपेंटरी बना रहे थे ठीक है इन वाले पॉस्चन में क्या है कुछ अलागे थोड़ा सा क्या 20 women together can complete a piece of work in 16 days 16 men together can complete the same work in 15 days इधर आदमी औरतों ने काम किया फिर आदमी ने काम किया तो आदमी औरत इस तरह के आ रहे है जबकि पिछले questions में इधर student खा रहे थे खाना तो इधर भी student खा रहे थे इधर आदमी फसल काट रहे थे तो इधर भी आदमी फसल काट रहे थे यहाँ पे आप थोड़ा सा फर्क करना है क्या करना है बताओंगा भी तो कह रहा है यदि 20 इस्त्रिय मिलकर किसी काम को 16 दिन में खतम कर सकती है और 16 पूरुस उसी काम को 15 दिन में खतम कर सकते हैं तो पूरसों और इस्त्रियों की कारे शम्ता का अमपात क्या होगा ठीक है तो द्यान से सुनना मेरी बाद 20 फीमेल तो 20 फीमेल को मैन पावर को अब यहाँ फीमेल है तो फ से डिनोट करना दिखाना है बीस इस्त्रिया किसी काम को 16 दिन में खतम कर दे रहे हैं और उसी काम को 16 आदमी कितने दिन में खतम कर रहे हैं, 15 दिन में, ये 16 आदमी है भई, F ने लिखना, M लिखना है, ठीक है, उसी काम को 16 पुरुष, तो देखो आदमी के लिए male लिख दिया, female के लिए F लिख दिया, ठीक है, तो जो काम ये 20 ओरते 16 दिन में कर रहे हैं, वही 16 आदमी ने 15 दिन में कर दिया, तो पुरुष और इस्त्रियों की efficiency, तो ध्यार रखना काम सेम था, इसलिए लिखके दिखाने की जुरत नहीं पड़ी, अब बताओ 16 से 16 गड़ गया, पांचो की 20, पांच की 15, यहां से 4F बराबर है, 3M के बराबर आ गया, और मुझे रेश्यो बताना है कि इसका पुरुष और इस्त्रियों का, तो M यही पर रखो, इस F को नीचे लियाओ, जैखो multiply वाली चीज को इधर जाती है, तो divide में आती है, यहां से इस 3 को इधर भेज दो, तो 4 इधर ही रहे गया, यह 3 इधर divide में आ गया, ठीक है, तो 4 बटे 3 male female का ratio बनेगा, तो 4 बटे 3 option number B में लिखा हुए, ध्यानक न, ऐसा कर दिया तो गलत हो जाएगा, मैं क्या बता रहा है, फिर से सुनो, यहां पर यह जो आया था step, इसी step को, मैं ऐसे लिख दू, तो क्या कुछ गलत है, यह और यह दोनों से मित हैं, बस मैंने पलट के लिख दिया, तो M यह यही पर था, F अपोन में आगया, multiply से, 4 यही पर था, 3 इधर चला गया, तो पुरुष और इस त्रियों का, male और female का रेशो बताना, तो अनसर 4 तिन बनेगा, गलती नहीं करते हैं, तो इस type के question में पहले यह निकालना पड़ेगा, तब आगे question चलेंगे, अब इसका advanced version, जो कि दो आदमी तथा, sorry, two men and three boys can do a piece of work in 10 days, while three men and two boys can do the same work in 8 days, in how many days can do two men and one boy the work, दो पुरुष तथा तीन लड़के किसी काम को 10 दिनों में, जबकि तीन पुरुष तथा दो लड़के उसी काम को 8 दिनों में कर सकते हैं, तो दो पुरुष और एक लड़का काम कितने दिन में, जहां से सुनना, बस पढ़ पढ़ के लिखना है, दो पुरुष और तीन लड़के, दो आदमी और तीन लड़के, ये मिल के काम कर रहे हैं, तो ये पूरा manpower बनाएंगे, जहां रखना तो फार्मूले में लिखाता हैं, m, d, h, m का मतलब manpower, तो ये मिल के काम कर रहे हैं, 2m प्लस 3y, ये आदमी हैं, ये लड़के हैं, तो इसको मिला के ऐसे लिख देने, ये काम कर रहे हैं कितने दिन में, दस दिन में, तो ये manpower in two days, जबकि तीन पुरुष और दो लड़के, तीन पुरुष और दो लड़के, ठीक हैं, तीन पुरुष और दो लड़के, उसी क यानि कि जो इन्हों ने किया, वो इन्हों ने किया 8 दिन में कर सकते हैं, तो सरसे पहला काम रेश्यो गनाओ, दो पंजे 10, दो चो के 8, पांच की मल्टिप्लाई 5 दूनी 10m, प्लस 5 तीन पंदरा भी, चार की मल्टिप्लाई 4 तीन 12m, प्लस 4 दूनी 8, अब mm एकसाइड कर दो भी भी एकसाइड कर दो, देखो, इसको इधर लाओगे तो माइनस के 2m बचेगे, तो इसको इधर ले जाओ ना, ये 10 इधर जाएगा तो 12 में से 10 गए 2m, इसको इधर ले आओ, 15 में से 8 गए तो 7 भी, ठीक है, मैं क्या करता हूँ, मैं उसको बेजता हूँ, जो multiply से divide में आ गया, ये 2 यहीं पर था, ये 7 divide में आ गया, इसका मतलब लड़का कर सकता है, एक दिन में 2 काम, आदमी कर सकता है, एक दिन में 7 काम, तो ये efficiency का ratio आगए, जैसे अभी पिछले question में बनाये भी था, तो सबसे पहले ही ये करना है, फिर दो पुरुस और एक लड़क दो आदमी और एक लड़का काम कितने दिन में करेंगे, इन से काम करवाने कितने दिन लगेंगे मुझे नहीं बता, तो इन से काम करवाने इनको बताओ तो सही कौन सा काम करने है, वो काम जो दो आदमी और तीन लड़कों ने 10 दिन में किया था, या जो तीन आदमी और दो काम कर सकता है तो दो आदमी मिलके करेंगे चोधा काम, एक लड़का दो काम कर सकता है तो एक लड़के के होगे दो काम, इंटू एक्स एक आदमी साथ काम कर सकता है तो दो आदमी साथ दूनी चोधा काम एक लड़का दो कर सकता है तो तीन लड़के मिलके 6 काम, ठीक है, ये बास समझ में, ये एक लड़के का एक दिन का काम है, तो 3 लड़के कितना घरेंगे, 6 काम करतेंगे, तो 14 और 2, 16 X, 14 और 6, 20 इंटू में 10, 42, 4, 4 के 16, 4 पंजे 20, 2 दूनी 4, 2 पंजे 10, X की वैल्यू कितनी आ रही है, X की वैल्यू आ रही है, क्या करना था, यहां तक तो मैंने पहले सिखाया था, ये टाइप थोड़ी अलग थी, और ये वाला काम मैं आजम गया, ठीक है, तो ये टाइप अच्छे से कर लेना, यहां से कॉस्चन आ जाते हैं आपके, ठीक हैं, तो इसी से रिलेटिड गॉस्चन जो एक्जाम में आया था, वो देख लेते हैं, देखो भई, क्या कॉस्चन है, यदि चार पुरुष या छे महिलाएं, एक काम को साथ घंटे परती दिन करके, बारा दिन में कर सकते हैं, तो उसी कारे से दुगना बड़ा कारे, दस पुरुष तथा तीन महिलाएं, आठ घंटे परती दिन करके, कितने दिन में पूरा कर सकेंगे, इसका मतलब उतार प्लस, ठीक है, पांच पुरुष तथा तीन लड़के, ठीक है, तो तथा मिल्स प्लस, एक अब वाया वर्ड और, तो बुला या, इसका मतलब होता है एक वर्ड, ठीक है, उसने का चार पुरुष या छे महिलाएं, बुला या तो चार आदमी लियाओ, या छे उरत लियाओ, या तो चार आदमी लियाओ, या छे उरत लियाओ, ये एक काम को साथ गंटे हर रोज करके बारा दिन में खतम कर सकते हैं, यानि कि ये साथ गंटे हर रोज करके बारा दिन में खतम कर सकते हैं, और ये भी 7 गंटे रोज करके 12 दिने आपको पता दू इतना लिखने के जुरा थी नहीं मैं सीधा लिख सकता था 4 M बरावर है 6 F और M by F मैं यहीं से बना लेता लेकिन मैंने क्यों लिखा ताकि आपको आगे गलती ना हो कर लिखे ठीक है इतनी बावर है यहीं कि आदमी कर सकता है तीन काम औरत कर सकती है दो काम इतनी बात अगर समझ में आ गई तो अब ये काम यहां से एजिली हो गया था लेकिन मैंने इतना क्यों लिखा अभी समझ में आ जाएगा उसने कहा ये पहला तो होगे पूरुष ये 6 महिल है 7 गंटे हरोज काम करके 12 दिन में उसी काम से दुगना बड़ा काम 10 पूरुष और 3 महिलाएं अब काम करवाने 10 आदमियों से और 3 और से ये मैंन पावर होगी 10 आदमी और 3 महिलाएं 8 गंटे हरोज करके कितने दिन लेंगी दुगना बड़ा काम यानि कि जो काम पहले हो रहा था उससे दुगना बड़ा करना ये ध्यान दें बड़ा दो पूइंट दे रखा है क्योस्चन अच्छा पूसरख है कि उसी काम से दुगना बड़ा काम 10 पुरुष और 3 महलाएं 8 गंटे हर रोज करके कितने दिन बड़ा करेंगे ये इन से काम करवाने 10 आदमे और 3 महलाओं से 8 गंटे रोज कितने दिन लेंगी डबल काम ये एक करेंगे तो ये डबल अब ये एक काम कर रहे हैं ये वाले इसको लिख देना है 4M into 7 into 12 तो ये गलती ना हो मैं अगर ऐसे लिखता तो तुम सोचते हैं यहां क्या लिखूँ तो इसलिए मैंने ये पूरी-पूरी लाइने लिखी थी तो आप ये लिख दो चाहिए ये लिख दो कोई भी एक लिख देना तो मुझे बताओ एक आदमी कितने काम करता है 3 तो 3 कर रहा है तो 10 आदमी कितने कर देंगे 30 एक औरत कर रहे है दो काम तो 3 औरत कितने कर देंगे 6 काम into में 8 into x बटे में 2 ये वाला 2 equal to एक आदमी 3 काम तो 4 आदमी मिलके 12 काम into 7 into 12 बटे में 1 तो 30 और 6 बनेंगे 36 दिख दें 26 बनके 2 से काटा 4 पर इधर से काट दो 12 से काटा 3 पर 3 से काटा 4 पर 4 से काटा 4 X की वैल्ली कितनी बचगी 7 तो X 7 option number 2 में लिखाओ आगी बास समझ में ये करना था ये करना था इसमें अच्छा question पूछा हुआ था तो अगर आपको वो question समझ में आ गया तो मैं चाहूँगा कि अब आप ये वाला question मुझे करके दिखा दो इसने ये कर लिया तो वो सोचे कि हमारी ये वाली type clear होगी आप उसको दिक्कत आएगी निक देखो करके बारा पुरूष एक कारे को पूर्ण करने में अठारा दिन लेते हैं जबकि बारा हिस्त्रिया उसी कारे के तीन चोथा ही भाग को अठारा दिन में पूरा करती हैं उसी काम को दस कुरूष तथा आठ हिस्त्रियां एक साथ कारे करते हुए कितने दिनों पूर्ण करेंगे 12 men take 18 days to complete a job whereas 12 women in 18 days can complete 3 by 4 part of the same job How many days will 10 men and 8 women together take to complete the same job अब पढ़ पढ़ के जहां से लिखने 12 push तो 12 M लिख दो एक काम को पूरा करने में 18 दिन देते हैं इन्होंने किया एक काम पूरा 12 आदमी 18 दिन में कर रहें एक काम पूरा जबकि 12 इस्त्रियां 12 female उसी काम के तीन चोथाई एक का तीन चोथाई क्या होगा एक का तीन चोथाई ऐसी होगा तो लिखने की विजरूत नहीं थी इसलिए एक लेते हैं काम एक का जो भी बोले वो तो नहीं आ जाता है तो उसी का तीन चोथाई भाग ये 18 दिन में पूरा कर रहें सबसे पहले रेश्यों बनाते हैं तो मुझे बताओ ये चार नीचे से कांसल आ जाएगा उपर तीन से काटा छे पिकटा इधर बारा से बारा कटा के से तीन पिकटा तीन एम बराबर है चार एफ एम एफ है भाई यहां पर ये एम बाई एफ कितना बन गया चार बटे में तीन एम चार एफ के बराबर था तो एम बाई एफ चार बटे तीन बन गया तो से पहला काम यह करना होता आपने, ठीक है, अब आगे क्या कह रहा था, उसी काम को दस पुरुष और आठ इस्त्रियां एक साथ, कितने दिन में पूरा करेंगे, ठीक है, दस आदमी और आठ इस्त्रियां कितने दिन में पूरा करेंगे, उसी काम को, तो कौन सा, जो बारा उन्हें 18 दिन में किया था, किसी एक को लिख दे न भाई, ये पोर्षन भी लिखोगे तब भी अनसर आदेगा, ठीक है, 12 m into 18, अब मुझे बताओ, एक आदमी 4 काम कर रहा है, तो 10 आदमी कितने करेंगे, 40, एक और तीन काम कर रहे है, तो 8 कितने करेंगे, 24, 12 into m, एक आदमी 4 पार कम तो 12, 48 into में 18, तो यहां से 40 और 64, 44, 48 गोना में 18, छीक है, 64, 48 into 18, 16, 64, 16, 34, 24, 24, 29, 18, एकस की वेल्यू के आगी, 9 तीए 27 बटे में 2, तो कितना बनेगा, 21, 25, 27 बटे 2 कितना, 21, 23, देखो कहीं दिखा, ऑक्षन में, 21, ऑक्षन नमबर 3 में लिखा हुए, ठीक है, तो ये जो question थे अच्छे दे रखे थे, mdh के question थे, मेरी खाल से इतनी type करने के बाद आपका time and work का question रहेगा नहीं, ठीक है, तो अगला जो question है, नेक्स question देख लो, नेक्स question इसी में वेजिस से, वेतन से related question आता है, ठीक है, और जो कि बड़ा आसान होता है, वेतन आप किस हिसाब से बाढ़ते हो, या तो efficiency के हिसाब से, मतलब कैसे, एक दिन में मजदूर और मिस्तरी, दोनों की efficiency के साथ से पैसा देते हो, मजदूर की धाड़ी कम होती है, मिस्तरी की धाड़ी ज़्यादा होती है, लेकिन काम तो दोनों सेम डे करते हैं, पूरा दिन सुवे से शाम तक दोनों काम करते हैं, लेकिन मजदूर की efficiency कम होती है, म 20,000 रुपे महीना पर ठीक है यानि कि एक महीने वो काम पर आता है तो उसको 20,000 रुपे दिये जाएंगे लेकिन अगर वो 10 दिन आता है तो क्या 20,000 रुपे बनते हैं नहीं उसे फिर 10 दिन के पैसे देने हैं ठीक है तो यह दो तरीके हैं पैसे बाटने के तो question में क्या कह रह है कि A and B undertook to do a piece of work for 4500 रुपीज A alone could do it in A days and B alone in 12 days with the assistance of C they finish the work in 4 days then C's share of the money is A and B एक काम को 4500 रुपे में करने का ठेकपा लेते हैं A अकेला काम आठ दिन में और B अकेला 12 दिन में कर सकता है जबकि C की साइध है से उन्होंने 4 इन्में खतम कर दिया काम तो पुल रासी में से C का हिस्सा तो तुम मुझे बताओ अकेला A कितने दिन करता? आठ दिन में अकेला B कितने दिन में कर रहे है? बारा दिन में और चार दिन में इन्हों ने कर दिया C की मदश से यानि कि A, B और C इनोंने मिलके कर दिया 4 दिन में ठीक है? अब LCM ले लो 12 एकम 12 इसमें नहीं आता 12 12 दोनी 24 इसमें भी आता है 8 दूनी 24 4 चीक है? ठीक है? अब यहां से मैं एक पॉइंट समझाना चाहता हूँ मानलो सिर्फ C लिखा होता तो A B C को तो पैसा मिलता करता है तो 3 काम के पैसे देदो, इसको 2 के देदो, इसको 6 के देदो, ठीक है, तो यह तरीक़्ा आप लगा सकते थे, लेकिन यहाँ पे A, B और C तीनों मिलके लिखे हुआ है, तो यहाँ पे अब कैसे लिखना है, मुझे बताओ, A करता है तीन काम एक दिन में, B करता है दो काम एक दिन में और तीनों मिलके कर रहे हैं छे काम जिसमें से पांच काम तो A और B ने कर रखे हैं तो इस काम दो C तो फिर A की काम करता है एक दिन में क्या बास समझ गई? A कर रहे है तीन काम, B कर रहे है दो काम और तीनों ने मिलके करें जे 6 काम जिसमें से 5 काम तो A और B के हैं तो फिर A काम किसका है C काम इस ratio में पैसा बाटा जाएगा यानि कि A को 3 काम के पैसे मिलेंगे B को 2 के और C को 1 काम के तो 4500 के हमने total कितने इससे करने 3, 2, 5 और 6 ये ratio का concept है आगे समझाया जाएगा ठीक है बाकी जब आगे धीरे धीरे chapters आएगे तो उसमें मैं कराऊँगा mensuration मैंने करवा दिया है वो chapter शायद ना ले इन दामबान classes के अंदर क्योंकि वो आप देख सकते हैं practice set करके class लिखी हुए है link video के नीचे description में मिलेगा तो आप वहां से इसको check कर लेना ठीक है तो कैसे मने बताया कि 3 काम के पैसे यह लेगा 2 के यह 1 के यह तो 3, 2, 5 और 6 हिस्सों में अगर पैसा बाटूंगा 4500 को तो 750 रुपे का एक हिस्सा बनेगा तो 4500 के 6 हिस्से कर दो यह करना था तो यह हमारा जो section था time and work का था slavus में time and work की mention करक्त है लेकिन जो time and work का concept है वही pipe and system null even tanky का भी है वहां से भी आपको question पूछे जा सकते है तो उसी के साथ फिर हम time and work का भी तो उसका pipe and system का भी concept देख लेते है null even tanky तो बिलकुल same topic है तो वहां पर आदमी काम कर रहे थे यहां null tanky भरेंगे बस वो भी काम ही हो रहा है ठीक है एक टैप can fill assistant in 8 hours and another tap can empty it in 16 hours तो यह अलग है यहां पर थोड़ा सा यह 8 गंटे में भर रहा है और वी 16 गंटे में खाली कर रहा है यह खाली वाला concept थोड़ा यहां पर अलग है कि both the taps are open the time in hours taken to fill the tank will be एक null किसी टंकी को 8 गंटे में भर सकता है और दूसरा pipe 16 गंटे में खाली कर सकता है यदि दोनों pipe को खोल दिया जाए तो tank कितने समय में भर जाएगा ठीक है अब मुझे एगा बताओ 8 गंटे में किसने भरा A ने और 16 गंटे में खाली किसने किया B ने यह खाली कर रही है इसको minus का ले सकते है यहाँ minus का न लो तो कहां लेना है 16 एकम 16 देखो फिर से वो जोपडी बनाई एलसिम लिया 8 से भाग लगाया 2 पर 16 से भाग लगाया या तो यहाँ माइनस लेना यहाँ निलो तो यहाँ जरूर लेना है यह एक point अलग है time and work से यहाँ पे खाली करने वाला जो है उसको माइनस लिखाने है अब यह जो है total capacity है टंकी की यानि कि हमने मान लिया 16 लिटर की टंकी है इसको चलाएंगे तो यह एक इसमें घंटे में ए यह एक घंटे में एक लिटर खाली करेगा और दोनों को चला देगे तो क्या होगा यह दो भरेगा यह खाली करेगा तो टंकी में तो एक ही लिटर गया इसने दो भरा था इसने एक खाली तो टंकी में तो एक ही लिटर गया तो फिर 16 लिटर की टंकी कितनी देर में भरेगी 12 गंटे भरेगी तो question में यही पूछ रहा था कि दोनों pipe खोल दिये जाएं तो टंकी कितने समय भरेगी तो answer option number C याने की 16 गंटे clear है यह दो भरेगा यह खाली करेगा overall गया एक तो 16 लिटर की टंकी भरने में लगेंगे 16 गंटे option number C ठीक है next question अब इसी का question एक्जाम में जो पूछा था वो देख लेते हैं यह आया था एक्जाम में ठीक है देख लो दो नल एक टब को करम से 5 मिनिट और 7 मिनिट में भर सकते हैं एक pipe उसे 3 मिनिट में खाली कर सकता है यदि तीनों एक साथ पुले हूं तो तब कब भरेगा तो तब किती देर में भरेगा तो आप लिखते हैं पर 5-7 और 10 यह भरता है यह भरता है यह खाली करता है ठीक है भाई clear elsm लेलो elsm क्यों होगा कुछ भी common नहीं है तो 7 बंजे 35 ते 105 ठीक है 7 ते 21 बंजे 105 गुना कर दो अगर कुछ भी नहीं common है तो तीनों की multiply L से होगा 5 से भाग लगाओ 21 पे कटेगा 7 से भाग लगाओ 15 पे कटेगा 3 से भाग लगाओ 35 पे कटेगा ठीक है clear यहां तक होगे अब यह 35 खाली करने वाले तो माइनस का लगा देना यह जुरूर लगाने ऐसा नहीं करना ठीक है कभी खाली छोड़ दो 3 मिनट में खाली कर रहे है यह ठीक है यदि तीनों को एक साथ खोल दे तो तुम मुझे बताओ तीनों को चला दूँगा यह 21 भरेगा यह 15 भरेगा यह दोनों मिलके 36 भर देंगे एक मिनट में ज्यान दो यह 21 भरेगा यह 15 भरेगा दोनों ने मिलके कितना भर दिया 36 दोनों ने 36 भर दिया इसको चला दिया इसने 35 खाली कर दिया तो टंकी में तो एक लिटर भरा गया तो एक लीटर भरा गया है टंकी में एक मिनिट में तो 105 लीटर की टंकी कितने देर में भरेगी तो आप कोगी 105 मिनिट में ठीक है 105 मिनिट औक्जन नुबर चार लिखाओ गई ठीक है ये बास समझ में आ गई तो ऐसे आपने कर देंग वुश्चन बिल्कुल इजी है ठीक है अगला question जो एक पूछा जा सकते है आप से ठीक है ये एक question important है जो पूछा जा सकते है भाई A pipe can fill a tank in 15 hours due to a leak in the bottom it is filled in 30 hours If the tank is full how much time will the leak take to empty it एक pipe किसी तंकी को 15 घंटे में बर सकता है तंकी के तलटी में एक छेद की विजए से इसे भरने में 30 घंटे लगते हैं यदि तंकी भरी हुई हो तो इसे खेद से खाली करने में कितना समय लगेगा ये leakage से खाली करने में कितना समय लगेगा अब मुझे बताओ एक pipe तंकी को 15 घंटे में भरता है ठीक है लेकिन leakage की वज़े से लगे 30 घंटे तो तुम मुझे बताओ यहां भरने वाला चल रहा है और यहां भरने वाले के साथ leakage भी चल रहा है इसलिए मैंने इसको A-B करके लिखा समझो चीज को समझना है चै लिखो चै ना लिखो कोई फरक नहीं पड़ता यह 15 यह 30 एलसें पितना हैगा 30 पंदरा दूनी 30 30 से कम 30 आप समझो जहां से समझना इसमें आप से पूछ रहा है कि तंकी पहले से भर दी हमने और इसे leakage कितनी दिर में खाली करेगी तो मुझे बताओ टंकी कितनी लिटर की खाली करवाने है 30 अब खाली करवाने इस लीकेज से, तो लीकेज कितना खाली कर सकती है एक घंटे में वो पता होना चाहिए पहले, भई इस लीकेज की efficiency से तो डिवाइड करना है, एक घंटे की efficiency से, अगर कोई लीकेज ना होती, तो टंकी में 2 लीटर पानी जाता, कोई लीकेज ना होती, तो 2 गंटे में, तो 30 लिटर की टंकी खाली करेगी, 30 घंटे में आंसर आगए option number D, ठीक है, फिर भी किसी को अगर ये बात समझ में नहीं आई हो, तो वो ऐसे भी कर सकता है, कि इन दोनों के चलने से टंकी में जा रहा है एक लिटर, जिसमें से A ने भरा था दो लिटर, तो माइनस B की वैल्ली काएगी 1, और ये उधर जाएगा तो माइनस कटो, माइनस B इकल टो माइनस 1, यानि कि B की तो एफिसेंसी है, वो 1 आ दाएगी आपके पार, ठीक है, तो आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, या फिर मैंने जैसे बोल के दिखा है, वैसे भी आप कर सकते हैं, जैसा आपको ठीक लगी, ठीक है, अब, अगला कॉस्चन, दो नल A और B, एक टंकी को पूर्टे भरने में करम से 30 और 36 मिनट लेते हैं, दोनों नलों को खोल दिया जाता है, अब नल A को कब बंद करना चाहिए कि टंकी 18 मिनट में एक दम भर जाए, 2 taps A and B would fill our tank completely in 30 and 36 मिनट रिस्पेक्टिवली, 4 taps are being opened, find when the tap A must be turned off, so that the tank must be just filled in 18 मिनट मुझे बन आओ, A 30 मिनट, B 36 मिनट, A 30, B 36, और इकद है यहां तक, सबसे पहले जोबडी बना दो, 18 मैंने कैसे लिया, अगर किसी को नहीं लेना है न तो ऐसे कर लेना, LCM ऐसे लेते हैं, आगे सिखाऊंगा, ठीक है 6 से काटा दोनों कट गए, आप कुछ नहीं कट रहा तो 6, 35 ठीक है 18, ठीक है 30 से भाग लगाओ 6 पर 35 से भाग लगाओ 5 पर, यह LCM वाला फंडा किसी को नहीं समझ में आता, तो बाद में सिखाई जाएंगी यह बाते हैं, ठीक है, अब उसने यह बोला, कि दोनों नल को एक साथ चला दिया, यानि कि A को भी चला दिया, B को भी चला दिया, A को कब बंद कर दे, हम ही क्या पता कब बंद कर दे, मैंने X लिख दिया, A को बंद कर दूँगा, तो B तो चली गए, A को बंद किया, तो B तो चली रहा है, कि A को कब बंद कर दूँगे, टंकी 18 मिनट में एक दम भर जाए, यानि कि 18 मिनट लगेगे यहां से यहां तक, 18 मिनट लगने हैं, ठीक है टंकी भरने में, तो कितनी देर बाद यह बंद करना है, यह मुझे निकालना है, तो तुम यहां पे कैसे करोगे question, कि B जो है वो शुरू से end तक चल रहा है, देखो B यहां भी चल रहा है, यहां भी चल नहीं 90, एक स्वस्य में से 90 माइनस कर दो 90, 90 बचगी तो यह भरनी किसने है, एने एक मिनट में भर रहा है छे, तो कितने मिनट में भर देगा, 15 मिनट में, तो इसका मतलब 15 मिनट तक तो चला था यह, 15 मिनट के बाद बंद कर दे न, answer option number 8, ठीक है, clear है, क्या पूछना चाह पूछना चाहरा था, कितने मिनट के बाद एक को बंद कर दे, कि टंकी 18 मिनट में पूरी भर जाए, तो अंसर बनेगा option number 8, ठीक है, next question, अगला motion देख लो, क्या कह रहा है, तीन नलो P, क्यों तथा R द्वारा एक टैंक 5 गंटे में बरता है, नल R क्यों से दूगनी गती से, तथा क्यों P से दूगनी गती से चलते हैं, तो अकेले नल P द्वारा टंकी बरने में कितना समय लगेगा, A tank is filled in 5 hours by 3 pipes P, Q and R, the pipe R is twice as fast as Q and Q is twice as fast as P, how much time will pipe P alone take to fill the tank, तो efficiency time at work में पढ़ाई थी, वही same efficiency है, तो यहाँ पर पहले तो P, Q, R, इन तिनों को लिख लो, ठीक है, अब उसने कहा, कि R क्यों से दुगनी गती से और क्यों P से दुगनी गती से, तो R का comparison क्यों से और क्यों का comparison P से है, तो सबसे पीछे P को लेके सलेंगे, तो क्यों P से दुगनी गती से चलता है, क्यों जोंग P से डबल चलता है, तो यह 1 भरेगा, तो यह 2 लिटर भर देगा, यह 100 भरेगा तो 200 भरेगा जैसे आपको ठीक लगे जो है क्योई P से दुगनी गती से चलता है तो यह 1 लिटर भरेगा तो यह 2 लिटर भर देगा फिर R क्योई से दुगनी गती से चलता है R क्यों से दुगनी से चलता है तो फिर ये 2 लिटर भरेगा तो ये 4 भर देगा इतनी जिर में 2 भरेगा ये 4 भर देगा ठीक है अब पूश रहा था अखेले P कितना समय लेगा तो P का टाइम निकाल ले तो तुम मुझे बताओ P क्यो आर मिलके टंकी 5 गंटे में भरते हैं तो अगर इन 3 लिटर को कठा चला देगा तो 1 लिटर ये भरेगा 2 लिटर ये भरेगा 4 लिटर ये तो 4 दो 6 और 7 लिटर ये 3 लिटर मिलके 1 गंटे में भर देगे और पांच गंटे में पूरी टंकी वरी तो 750 पेतिस ली՟र की टंकी थी पता लगा अब ये टंकी वरवाने की से पी से तो पी एक गंटे में एक लीटर भर रहा है तो फिर 35 गंटे ले ले गा ये टंकी वर दे में 35 गंटे ओक्ष्न nber 4 में लिखा हुआ है बात आई समझ में क्लियर है मैं क्या समझाने चार हम यहां पी कि इन तीनों को चलाएंगे तो ये एक गंटे में एक भरेगा ये दो भरेगा ये चार बरेगा और तीनों हख़े वरेंगे चार- दौछ?",शार एक साथißt लीटर एक गंटे में और पांस लीटर तकी बर गढ़ी 35 लो तो 35 लीटर ऐ जिसे पी से करवाना है पी एक गंटे में एक काम कर रहे है तो 35 गंटे का समय इसको लगेगा ठीक है अगला कॉस्च्छन जो नल किसी टंकी को करम से 18 मिनट और 24 मिनट में भर सकते हैं जबकि तीसरा नल उसे खाली करता है खाली करता है कितनी देर में करता है इसका कोई जिकर नहीं है तीनो नलों को एक साथ कोलने पर टंकी 40 मिनट में भर जाती है तो बताइए तीसरा नल टंकी को कितने मिनट में खाली कर सकता है तो ध्यान रखना जो पूछा जा रहे है कि कितनी देर में टंकी खाली करेगा उससे पहले टंकी खाली करवा के देखो कैसे ध्यान से सुनना दो नल टंकी 18 और 24 मिनट में भर सकते हैं ये 18 में ये 24 में ठीक है ये भरने वाला ये भी भरने वाला और तीसरा है खाली करने वाला तो इससे खाली करवा के देखते हैं कितनी देर में कर देगा ठीक है और 3 के चलने बें , 40 मिनट में भर गे 40 मिनट में तीनों के चलने से भर गी ज्यान दो यह भरने वाले थे और यह खाली करने वाला था। इसलिए मैंने 2 लेकिंड से पहले LCM, 40, 18, 24 और 40 का LCM, कैसे, 2 से 2, 9 में, 18, 2 से 12 पे, 2 से 20 पे, जब तक 2 value पटे, आपने काटते रहने, ठीक हैं, फिर 3 से मैंने काटा, 3, 9, 3, 4, 12, 20, फिर 4 से 2, 9 value पट रही है, जो नहीं काटे, तो 5, 15, 16, 16, 2 में, 360, 360, 360 हेल से हिम बनेगा, ठीक है भई, 18 से काटो, 20 पे कटेगा, 22 से काटो, 24 से कम 24, 25 पंजे 120, 40 से काटो, 9 पे कटेगा, ठीक है, अब जहां से सुनना मेरी बात, आखरी बात आगी है, यह, पॉश्चन में कह रहा है, कि 30 अलल टंकी कितनी देर में खाली करेगा, तो 3 से खाली करवानी है, कितने लिटर की टंकी है, 360, यह एक, मिनट में कितनी खाली करता है, मुझे यह तो पता लगे, यह भई, जब तक यह नहीं पता लगेगा, मैं कैसे खाली करवानी है, तो मुझे बताओ, यहां पे 3 चलने से 40 मिनेट में टंकी भरी है अगर बोलता 3 के चलने से टंकी खाली होगी तो फिर यहां minus लिखना है पहला point तो यहाद रखना है भरे तो plus का रखना है, खाली हो तो minus का लगाना है तो मुझे तो भरती हुई दिखरी है भरना तो चाहिए 35 था, लेकिन बरती वी दिखरी है 9, तो मुझे बताओ, 35 भरना चाहिए था, भरी है 9, इसका मतलब 26 कम भरा गया, 26 कम भरा गया, क्यों? क्युकि इसने खाली करा होगा, तो ये 1 मिनट में 26 खाली कर सकता है, तो 360 लिटर कितनी देर में खाली करेगा, तो इसक 180 बटे 13 मिनट इस cancer है ठीक है बात आई समझ ले तो कैसे करना है ये बात मैंने आपको समझाई इस question के अंदर ठीक है ये नहीं किसी को समझ में आता तो मैंने एक तरिक्का और बताया था तो कितना लिटर जा रहा है नो लिटर जिसमें आ ने भरा 20 दीने भरा 15 ठीक है थी ने कितना भरा मालूम नहीं तो किस्सी को अधर ले जाओ 9 इसर लियाओ तो 20 और 15 पैंतिस मायलस 9 ठीक है तो ये कितना बनगे आपका 26 तो यह आपने करना है इसमें तो इस तरीके से ध्यान रखना calculation आप ध्यान से करें तो efficiency निकाल लें उसके बाद आपको question पता लग जाएगा कैसे करना है इसे के बाद फिर अगला question पोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा भाई और language तो समझ में आ रही होगी ना क्या लेखा और कभी सोचोंगे sir English में तो है ने English में नहीं है तो क्या हुआ statement तो समझ में आई होगी ना अगला question देखो और कहीं कोई mistake हो तो फोड़ा सा cooperate कर ले ना कभी पतला लगा भरबर के comment मार जो और यहां पर यह आना चाहिए था भाई हो भी सकती है human view मैं भी कोई गलती भी हो सकती है तो कहीं गलती हो तो थोड़ा सा देख ले ना उसको तो दो नल A वै B किसी टंकी को गरम से 30 मिनट और 40 मिनट में भर सकते हैं तीसरा नल C उसी टंकी से 50 लीटर प्रती मिनट की दर से पानी बाहर निकालता है तीनो नलो को एक साथ कोलने पर टंकी एक घंटे में भर जाती है तो टंकी में कितने लीटर पानी आएगा पूछी जा रही है तंकी की तो ध्यान देना A और B तीश और 40 मिनट में भर देंगे और C पचास लीटर पानी खाली कर देगा तो 50 लीटर पानी एक मिनट में खाली करेगा पूरी तंकी कितनी देर में खाली करेगा ये नहीं बताय हुए तो आपने इससे टंकी खाली करवानी है ठीक है कैसे करेंगे ध्यान से देखो A ले रहा है 30 मिनट B कितने ले रहा है B 40 मिनट ले रहा है और 3 नों एक साथ चलेंगे तो 1 घंटे में टंकी भर जाएगी तो 1 घंटा मतलब 60 माइनस का क्यों किसी खाली कर रहा है LC में ले लो 60 कम 60 इसमें ने आएगा 60 गुनी 120 सब में आएगा 30 से काटा 4 पे 40 से काटा 3 पे 60 से काटा 2 ठीक है अब C से टंकी मैंने का खाली करवाओ टोटल टंकी है 120 लेटर की ये दोनों भरते तो 7 जाता लेकिन 3 के चलने से 2 जा रहा है तो 7 में से 2 गया तो 5 कहां गया वेस्ट हो गया किस ने किया C ने किया तो C 5 लेटर एक मिनट में खाली कर देता है तो 120 लेटर की टंकी 24 मिनट में खाली कर सकता है येनि कि पूरी भरी टंकी है 24 मिनिट में खाली कर देगा ठीक है तो पूछ रहे टंकी में कितना पानी आ सकता है तो आप मुझे बताओ C ने 24 मिनिट में तो टंकी खाली कर दीजी तो शंटा कितनी बनेगी तो ये पहले तो efficiency निए capacity टंकी की शंटा capacity तो ये ध्यान रखना पहले काम ये करना है और ये मैंने बताया ऐसे नहीं समझ में आए तो फिर start ऐसे लिखके कर ले ना a plus b plus a plus b minus c equal to 2 करके ठीक है अब मुझे बताओ C 24 मिनिट में तंकी खाली कर देगा और एक मिनिट में 50 लीटर खाली करेगा पचास लीटर एक मिनिट में खाली कर देगा और 24 मिनिट में पूरी तंकी खाली होगी तो 24 मिनिट में कितना पानी खाली किया तो 24 पंदी 120 याने की 1200 लीटर भई ये 50 लीटर एक मिनिट में खाली कर रहे है और इसने तो यह बात मेरी खाल से समझ में आई होगी तो यह हमारा टाइम एंड वर्क वाला जो टोपिक था वो भी खतम होगया तो अब सब्सक्राइब घ्राध को सब्सक्राइब आज परे कर प्रेका वाला तницу को वाला एक व को खोंके बता रख लिए इसको अंदर क्या जहें कर 2005 आएगा और 10 अच्विसें डिस्टिबूशं नाएगा ठीक है जिसमें आप लाइन ग्राफ के बारे ने पढ़ते हैं और यह आपको बता रख्थ है 10 marks में खोल गए तो मैंने इसका नाम data handling रख दिया ठीक है तो अब इसको करेंगे continue तो कैसे question होंगे यहाँ पर शुरू करेंगे हम यहाँ सबसे पहले histogram से ठीक है तो मैं थोड़ा सा arrange कर देता हूँ histogram कैसा होगा कैसा दिखेगा वो अभी आपके सामने screen पर zoom करके लगा देते हैं ठीक है ताकि आपको यह अच्छे से दिखें पता चले इसके बारे में यह जो बार आपको दिखाई दे रही है यह वाली जो बार है यह यह आपका histogram है ठीक है ऐसी shape होती है histogram की तो पता होना चाहि ठीक है ratio and proportion आना चाहिए average आना चाहिए ठीक है जिस बच्चे को यह chapter आते हैं उसके लिए इस topic के question बिलकुल easy होंगे अगर आपने इस topic नहीं भी किये हैं तो उसके लिए बिलकुल प्रेशान ना हो आगे आने वाले classes में इन topics के बारे में भी बात करेंगे ठीक है तो फिलहा mathematics test of a certain class, the total number of students is 350 तो 350 बच्चे हैं यहाँ पर, यह histogram किसी कक्षा के गणित की परिक्षा में छात्रों के अंकों को प्रद्रशित करता है, छात्रों की कुल संख्या जो है वो 350 है, तो study the graph and answer the questions that follows, इस graph का अध्यन करके आपने answers करने हैं, ठीक है, तो graph आप देखेगा यहाँ लिखा है number of students, ठीक है, यह number of students दे रखे हैं यहाँ पर, और यहाँ पर यह marks दे रखे हैं, जो 20 से 40 वाले हैं, वो 10 student है, 40 से 60 की जो range में है, वो 18 student है, 60 से 80 की range में जो है, वो 32 student है, यहाँ दीजेगा यहाँ पर यह continuous bars आपको दिखाए देगी, बार कहलो या rectangle कहलो, यह लगा 9 तक आएंगे, वो यहाँ पर include होंगे, रही बात 40 number वाले बच्चे की वो आपका next range में आएगा, जैसे कि 40 to 60 है, तो 40 वाला बच्चा यहाँ पर आएगा, तो highest जो है वो इसमें next वाले में consider होता है, ठीक है, तो इसमें कौन सो होंगे, 20 से लेके 49 जिन बच्चों के number है, 40 इस वाले में आएगा, ठीक है, clear, तो इतनी बात अगर आपको समझ में आगी, तो अब यहाँ से question पढ़ते हैं कि क्या question है, यह question मैंने उपर कर दिया, अब इसको पढ़ें, ठीक है, question में क्या लिखा हुए, What is the ratio of the total number of students, whose code 140 marks and above to the total number of students, whose code marks between 60 and 120, 140 और उससे अधिक अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की कुल संख्या का, 60 से 120 के बीच अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की कुल संख्या से क्या अंक बात होगा, ठीक है, तो मुझे बताओ, 140 और उसससे ज्यादा, तो 140 कहां होग देखो, 120 से 140, यह 140 है, यहां से स्टार्ट होगया, तो 140 और उससे जज्यादा वाले बच्चे कहां होगे, इन वाले में होगे, 140 से 150, तो इसमें 140 वाला आएगा, तो कितने बच्चे है, 55, 40 और 50, ठीक है, 55, 40 और 50, ठीक है, यह वो बच्चे है, जिनके marks 140 और उसससे तो मैंने आपको बताया था, 140 इस वाले में नहीं आता, इसको नहीं लेना, कभी आप इसको consider कर लो, ये बात मैंने पहली बता दी, 140 यहां पे आ रहे हैं, 140 और इससे ज्यादा वाले क्या हैं, 55, 40 और 15, तो टोटल students हम add कर लेंगे, ये कितने बनेगे, 55, 60, 70 और 4, 110, 110 बच्च और कहां तक 120 तक, तो ये 120 तक यहां पे होंगे, तो यहां से सुरू है 60 वाले, जो कि कितने हैं, 32, 45 और 60, यहां तक लेने हैं, ठीक है, तो 32, 45 और 60, ये ध्यान से लेना है आपने 32, 45 और 60, इनको प्लस कर दो, तो 5 और 2, 7, 6, 4, 10, 13, और इनका हमें ratio बताना था, तो answer क्या बनेगा 110-137, answer option number A में निखा हुए, ठीक है, तो ये नया topic add हुआ है, मुश्किल नहीं है, ठीक है, ये आपका 8th class में शुरू हो जाता है, ठीक है, तो question आपके सामने, दिख रहे हैं कैसे जो होंगे, ठीक है, और first time आएगा, तो मैंने questions जो है, बुलकुल थोड़े से ठीक लेकिन बस entry जहां से पढ़ने है, 60 से 120 के बीच में, तो 40 से 60, यहां तक तो नहीं होंगे, 60 यहां पर आएगा, इस वाले में, तो 32, 45 और 60, 120 तक, यहां तक के लिए देते, ठीक है, clear, तो अगला question देख लेते हैं फिर, next question, अगला जो question है, वो क्या कह रहे, देखो, पढ़ो एक बढ़ तुम, The following histogram shows the marks scored by 40 students in a test of 30 marks, a student has to score a minimum of 10 marks to pass the test, निमलिखित histogram 30 अंकों की एक परिक्षा में, 40 चात्रों द्वारा प्राप्त अंकों को दरसाता है, किसी चात्र को परिक्षा में पास होने के लिए कम से कम 10 अंक प्राप्त करने होंगे, तो यहाँ पर देखी यह लिखा है, number of students, यह number of students लिखें, और यहाँ पर नीचे के है, यह marks scored in 30 marks test, यह marks बच्चे के हैं, 2 number, 8 number, 7 number, 8 number, यह marks यहाँ लिखें हुए, ठीक है, तो अब इसके वियाख पर question होगा, तो यहाँ पर उपर कर लेते हैं, question के है, what is the percentage of students who passed the test, परिक्षा उतीर करने वाले छात्रों का परतिशत क्या होगा, तो तुम मुझे एक बाव बताओ, question में साफ साफ लिखा है कि 10 number लेने वाला बच्चा पास होगा, यह लिखा है न, कम से कम 10 अंक वाला पास होगा, तो मुझे बताओ, 0 से 5 number वाले यह हैं, 5 से 10 वाले, तो 10 कहां पर आएगा, इस pink वाले में आएगा, इसके अंदर आएगा, तो 10 से उपर, 7 बच्चे तो यह रहे, 8 यह रहे, 10 यह रहे, तो अब, टोटल बच्चे कितने थे भाई, आप देखो, उस question में साफ साफ लिखा है, कि 40 चात्रों गुआरा प्राप्त अंक, तो टोटल कितने थे, 40, तो नीचे टोटल बच्चे लिखने, तो 30 बच्चे पास है, आउट ओफ टोटल 40 और कितने परसेंट पास हुए, इंटू में आप 100 परसेंट कर देना, 0 से 0 कटी, 4 से 25 पे गटा, और 25 ती आप 40 परसेंट, तो 75 परसेंट बच्चा पास है भाई, यही वो पूशना चाह रहा था, कहां लिखाया, option number A में लिखा ह हुए, यह answer बनेगा, ठीक है, बात आई समझ में, question में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, आगले question की तरह बढ़ते है, next question, The following histogram shows the marks scored by 40 students in a test of 30 marks, a student has to score minimum of 10 marks to pass the test, same question है, लेकिन हो सकते है, इसमें कुछ अलग पूछा हो, ठीक है, वोई 30 अंकों की प्रिक्षा थी, 40 student है, पास के लिए minimum 10 अंक चाहिए, ठीक है, तो आब इसमें क्या पूशन है, question में, इसमें पूछा, कि how many students have scored less than 2 3rd of the total, marks, 2 3rd of the total marks, कुल कितने चात्रों के अंक, कितने चात्रों ने कुल अंकों के 2 pH से कम अंक पराप्त किये हैं, तो मुझे बताओ, टोटल मार्स तो 30 थे, तो इसका 2 3rd, कितना होगा भाई, 20 marks, तो कह रहा हैं कि ऐसे कितने student हैं, जिनके नंबर 20 से कम आये थे, तो मुझे से 20, ये जो student है, इसमें 90 नंबर तक वाले लेते हैं, मैंने बताया था ना, क्योंकि ये जो 20 से 25 वाले हैं, 20 इस अगले red वाले में आ दाएगा, ठीक है, तो यहां तक 20 से कम, कितने बच्चों के नंबर हैं, तो 8 और 7, 15, 15, 18, 23, 23 और 2, 25, ठीक है, कितने छात्रों के ने, खुल अंकों के 2 तियाई से कम मार्स लिए, तो 2 थर्ड आपने टोटल मार्स करने का लिए, वो 20 ते, 20 से कम वाले, कितने बच्चे यहां से लेके सारे यहां तक के, ग्लू वाले तक, 8, 7, 15, 18, 23 और को बच्च्चे से, नेक्स कॉस्चन देखते हैं, अगेला कॉस्चन क्या कह रहा है, दिया गया हिस्टोग्राम, एक एथलेटिक्स कलम के 232 चात्रों की उच्चाई और उनकी संख्या को दरसाता है, ठीक है, हिस्टोग्राम का ध्यान पूर्ग अध्यन करें और उसी बात दिया हुए परशन का उत्तर दें, अब ये कॉस्च अबरेज हाइट इन सेंटिमेटर ओफ थर्टी टू टाल स्टूडेंट ओफ दा एथलेटिक कलम, एथलेटिक कलम के 32 सबसे लंबे विद्यार्थेयों की ओसत उच्चाई, सेंटिमेटर में कितनी होगी, तो तुम मुझे बताओ, 32 सबसे लंबे, सबसे लंबे यहाँ पर कहले रखे है, फ्रिक्वेंसी, फ्रिक्वेंसी का मतलब होता है, कितने स्टूडेंट्स की हाइट इस रेंज में आ रही है, और यहाँ पर कहा है, हिस्टोग्राम स्वेंग दा हाइट चिल्डरन ओफ एथलेटिक कलम एड तो 120 से 125 से एक्टिस सेंटिमेटर तक हा इसी तरह से जो सबसे लास्ट में है, 160 से 165 और 165 से 170, थोड़ा-थोड़ा दिख रहा है मुझे, पर मेरे खाल से ठीक बोलरों इतना भी लिखा है यहाँ पर, तो मुझे बताओ, यहाँ पर लास्ट में 20 बच्चे यहाँ है और 12 यहाँ है, टोटल कितने होगे, 32 बच्चे और यह कितने है, 32 ठीक है, तो मुझे बताओ, यहाँ इसने पूछा, कि इनकी ओस्ट उच्चाई, सेंटी मिटर में कितनी है, तो इस चीज़ को मैं यहाँ पर थोड़ा सा लिख के आपको समझा देता हूं, कि आपको यहाँ पर ओस्ट निकालना है, ओस्ट कैसे निकलता है एवरेज निकलता है, सम अपोन में टोटल नमबर, सम अपोन में टोटल नमबर, ठीक है, लेकिन यहाँ पर जो डेटा दे रखा है, वो किस तरह का दे रखा है, यह 20 बच्चों की जो हाइट है, वो 160 से 165 के बीच में लिकिया, यहाँ में लिकरा हूँ, 160 से 165, इतने सेंट हाइट वाले टोटल कितने बच्चे हैं, 20 बच्चे, ठीक है भई, और 165 से 70, 165 से 170, इतनी हाइट वाले कितने बच्चे हैं, यह हैं हमारे 12 बच्चे, तो हमें यहाँ पर कह रहा है कि इनकी एवरेज हाइट निकाल दो, तो अब मुझे बताओ, 160 से 165 के बीच में 20 बच्च, भई हमने 160 से 165 के बीच का एक नंबर ले लिए, जो कि क्या है 167.5, ठीक है, यह ग्रूप्ट डाटा है, बेसिकली इसमें, ठीक है, तु जाता नहीं बता रहा, पता लगा, तुम कन्फ्यूज होगे, बस ऐसा करना गर ऐसा दे, तो इनके बीच की एक वैल्यू ल होगी आ रहा, इनके बीच की वैल्यू 162.5, ठीक है, इनके बीच में क्या होगा, 167.5, ठीक है, यह बात अगर नहीं समझ में आती है, तो यह बीच की वैल्यू आप कैसे निकाल सकते हैं, इन दोनों को प्लस करके 2 से डिवाइड कर सकते हैं, एक तरीक का यह भी हो सकते है, इस इस 162.5, ठीक है, ध्यान से, या तो इन दोनों को प्लस करके 2 से डिवाइड कर तो यह आ देगा, या आप देखो, 160 और 165 में कितना गया थे, 5 का गया थे, 5 का अधा कितना होता है, धाई, वो धाई इस वाली वैली में जोड़ दो, तो 112.5 बन गया, इसी तरह से 165 और 170 में गया थे, 5 का, तो 5 का अधा कितना होता है, तो 165 में धाई एड़ करोगे, 116.5 आदेगा, ठीक है, तो इन 20 बच्चों की जो हाइट है, 112.5 दे रखी है, तो इनका टोटल कैसे निकलेगा, 112.5 एंटू में 20, पोइंट हटा दो नीचे 10 आदेगा, इस से गटा आई, ठीक 167.5, तो इनको 12 से मल्टिप्लाई करतो, इनका टोटल आ जाएगा, बतलब क्या, यह सिंपल सी बात मैं यह कह रहा हूँ, कि मान लो, एक बच्चे पे 162.50 रुपे हैं, ठीक है, समझाने के लिए बोल रहा हूँ मैं जी, एक बच्चे पे 162.50 रुपे हैं, तो 20 बच्चों काड़नेंगे, 5 से 5 गोनी 10 पे कटा, 5 तीए 15, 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 बच्चे गा एक, 5 तीए 15, बच्चे गा 2, और 5 तीए 15 और 2 से कटा तो 3250 इनके पास है, 2010 इनके पास है, टोटल होगे 5260 रुपे, कितने बच्चों के पास 20 और 12 32, तो नीचे कहा लिखना है टोटल बच्चे, जो कि कितना है 32, अब इसको मैं काटूंगा, 4 से काटा, 48 32, 4 एकम 4, 4, 4, 4, 25, ठीक है, अब यह नहीं काट रहा तो सीध़ भाग दो, 8 एकम 8, बच्चे का कितना 51, आठ छिके 48, बच्चे का कितना 35, आठ चो के 32, 164 कुएंट कुछा रहे, 164 कुएंट कुछा रहे, एक बार option देख लेते हैं, कहीं लिखे हैं, लिखा है, 164.4, अप्रोक्स बताना था आपने, सही, जो answer है वो एक स्थान तक, तो पूरा करने क धूर्त नहीं, यही 164.4 दिख रहे हैं, तो answer option number A निकलेगा, ठीक है, तो average कैसे निकाला मैंने ध्यार देना, यहाँ पे अगर ऐसा interval, इसको बोलते हैं, class interval, वहीं 160 से 165, तो ऐसे situation में एक बीच की value आप अजून कर लेते हैं, ठीक है, और उसकी multiply से करेंगे, तो total आ देगा, similarly नीचे, ठीक है, clear, average यहाँ पे निकाल दिया हमने, next question, अब देखो, यह तो फोटो आपको दिखाई दे रहे, क्या पिछले फोटो से अलग है, बिलकुल अलग है, ध्यान तो यहाँ पे यह बार अलग-अलग है, ठीक है, पिछले वाले में सारी बार जुड़ी हुई है, यह था हिस्टोग्राम, यह ओरेंज कलर वाला, और यह जो आया है अब आपका, इसको हम बोलते हैं, बार ग्राफ, ठीक है, तो ऐसे अलग-अलग नाम लिके हुए, इनके, तो नाम में साथ के साथ बता रहा हम आपको, यह बार ग्राफ आचुका अब हमारा, निम पूर्वक अध्यन करें, और उसके बाद दिये गए प्रशन का उतर दे, ठीक है, इस चार्ट में क्या दे रखा है, यहाँ पर, यह दे रखा है, नमबर ओफ स्टूडेंट्स एन्रोल्ड इन आ समर कैम्प, यह कितने स्टूडेंट एन्रोल किये गए हैं समर कैम्प A और B, ठीक है, औरेंज वाला जो है, वो समर कैम्प A को दिखा रहा है, येलो वाला जो है, वो समर कैम्प B के बच्चों को दिखा रहा है, यह दिखा है, नमबर ओ स्टूडेंट्स एन्रोल्ड इन समर कैम्प A और B, प्रौं 2014 तो 2019, क्लियर है, अब क्वेश्चन क्या पूछ रहे question, पहले question पढ़ दो ध्यान से the number of students enrolled in camp A in 2016 and 2019 together is what percentage of the number of students enrolled in camp B in 2015 and 2017 together 2016 और 2019 में मिलाकर camp A में नामांग की छात्रों की कुल संख्या 2015 और 17 में मिलाकर camp B में नामांग की छात्रों की पुल संख्या का कितना प्रतिशत है, तो अब statement ध्यान से पढ़के आप question पे चले, 2016 और 2019 में camp A के छात्र हमने लेने तो camp A यानि की orange color वाले, orange color वाले 2016 में कितने बच्चे हैं, 140 ठीक है, 140 कितने है camp A के और 2019 में 2019 में camp A के कितने चात्र हैं, 180 ये कितने हैं, 180 तो ये आपके camp A के, फिर इनकी कुल संख्या जो है, वो 15 और 17 में मिला कर camp B camp B कौन सा है, यलो वाला, ठीक है 15 और 17, 15 में कितने हैं भाई देखो, 40, 240 15 में कितने हैं, 240 और 17 में कितने हैं, 260 ये हैं 240 और ये 260 तो इसलिए मैंने plus कर दिया, क्यों? क्योंकि वो पूछ रहा था, कि छात्रों की कुल संख्या का कितना प्रतिशत हैं ये बच्चे total और ये बच्चे कुल कितना प्रतिशत हैं, इंटू में क्या कर देंगे, 100% तो 140 और 80, कितना बन गया? 320 मिस, ठीक है? 240 और 260, ये बन गया 500 तो 320 जो है, वो 500 का कितना प्रसेंट हैं? तो 2-0 से 2-0 कड़ गी, 5 से काटेंगे, 260 पे कड़ गया, तो आंसर बनेगा 64% तो 64% बनेगा, देख लेते हैं, कहीं लिखा हुआ है? 64% option number A में लिखा हुआ है, आगे समझ में, मुस्किल नहीं है बिल्कुल भी, बशर्ते की आपको ये percentage, percentage आने चाहिए, अगला question, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, आप देखो, उपर की कहानी नहीं लिखिए, यहीं से पढ़ो, number of computers sold, ये कितने computer बेचे गए हैं, 0 से लेके ये आपके 800 तक के लिखे हुए, फिर लिखा है, sales of computers from 6 dealers, A, B, C, D, E and F, during 2015 से 16, 2015 से 16 में, A, B, C, D, E, और F, ये 6 dealer हैं, इन्होंने कितने computer sales के यहाँ लिखे हैं, ठीक है, नीले वाले 2015 के हैं, और ये जो औरेंज वाले हैं, 2016 के हैं, आप question एक बढ़ पढ़ लेते हैं, question में क्या कह रहे हैं, what is the ratio of total sale from dealers A, B and C, ठीक है, ratio बताने किसका, A, B और C की total sale का, taken together for the year 2015, ABC की 2015 में, ठीक है, to the sale from dealers D, E, F, D, E, F, plus के साथ इते हैं, D, E, और F, किसके साथ ratio बताने हैं, for the year 2016, ठीक है, तो अब आप देखो, ABC 2015 में, कितने computer sale करते हैं, तो थोड़ा सा नीचे कर दो, ताकि साही दिख जाएगा हमें, मुझे बताओ, 2015 में, 2015 नीले वाले में, A ने कितने sale किये थे, 200, P ने कितने किये थे, 460, A ने किये थे 200, P ने 460, और C ने कितने किये थे भाई, C ने, 2015 में कितने sale किये थे, 390, नीले वाले देखने, 2015 मतलब नीला कलर, अच्छा हो सकता, एक्जाम में कलर ना है, नीले ना ले, वहाँ पे gray या black इस तरह के color आएंगे ठीक है तो यहाँ पे तो यह मैंने साफ साफ दिखाएं आपको यह 390 यह होगे total A, B और C की sale 2015 की अब 2016 यानि की orange color की बार देखने है किसकी D, E, F के लिए ठीक है तो यहाँ D ने कितने वेचे 675, E ने 725 और इसने 450, 375, D के हैं, 375 और 725 और तीसरा कितना है, 450 तो भाई, entries properly पढ़नी है, जलत हो गया तो फिर आपका अंसर जो है गड़बड़ा जादेगा, 5, 5, 10, 1, 8, 2, 10 और 5, 15, 1, 7, 7, 14, 4, 18, 0 से 0 और गया, 5 से 5, 2, 10, 5, 1, 5, 5, 3, 15, 5, 35, ठीक है? तो दिख रहा है 21, 37 कहीं पर? 21, 37, option number D में दिखाई दे रहा है, option D, तो बस ध्यान से, entries ध्यान से देखनी है, ठीकत नहीं आईगी, तो ये आपका जो question था, वो बार ग्राफ का था, अब ये जो गोल गोल चक्कर आपको दिख रहा है, इसको बोलते है, पाई चार्ट, ठीक है? ये सलिवस में में सेन है सारे, सब कुछ में सेन है वहाँ प्रिया लग लग, ठीक है? तो अब देखो, और ये सब के लिए है, PRT, TGT, PGT, ठीक है? फिर्मत पूसना की बोला सरी, हमें भी करना है क्या? ताफ साफ लिख है सलिवस, डाउनलोड कर ले ना, टेलिग्राम ग्रूप में डाल रख है, वहाँ पे नीचे वाली लाइने कवर होती चल रही है, आपके सलिवस, ठीक है? monthly expenditure of a family on different heads is shown in the following pie chart, निमलिकित pie chart में एक परिवार का विभिन मदों पर होने वाला मासिक व्यादर साया गया है, ठीक है? पे 65 degree, transport पे 50 degree, saving पे 40 degree, ठीक है, clear है, और ये आपको यहाँ दे रख है, और आपको एक बात और बता दू, यह पूरा चक्कर है ना, यह चक्कर है, तो degrees में लिखा है, तो पूरा चक्कर 360 degree का, एक पूरी परिकर्मा चक्कर की कितनी होती है, 360 degree, इन सब का अगर आप total करोगे पे 75, 60, 75, 50, 40, यह total 360 degree बनेगा, ठीक है, तो अब ध्यान दो, question में क्या पूछ रहे है, यह question में पूछ रहे है, the amount spent on children education, transport and rent is what percent of the total earnings, बच्चों की सिख्षा, परिवेहन और किराये पर खर्च की गई रासी, फुल कमाई का कितने percent है, ठीक है, तो मुझे बताओ, यहाँ प पर खर्च पर 70 degree, ठीक है, अच्छा, फिर transport पर कितना खर्च हुआ, 50 degree, और किराये पर कितना खर्च हुआ, 60 degree, यह, और यह, यह सारा खर्चा हमने कर दिया, यह total कितना खर्चा था, 360 degree, यहाँ रखना, जो पूछ आप वो उपर और नीचे आएगा total, तो total मैंने बताया, अ जब भी degrees में आएगा, तो 360 degree बनेगा, और जब भी percentage में आएगा total, तो 100% बनेगा, ठीक है, दोनों तरह के question इसमें आते हैं, तो मुझे बताओ, education पे कितना है, 70, transport पे कितना है, 50, और last rent पे कितना है, 60, ठीक है, तो total कितना हो गया, 35, 11, 17, 18, 180 degree, यह total हो गया, 180 degree, तो यह हो गया है, लेकिन हमें पूछरा कितना percent बनाएगा, तो into में आप कर दें इसको 100%, ठीक है, तो 180, दूनी 360, और 2 से काटा 50, तो 50%, वैसे 180 degree को देखके पता ही लग रहा था, लेकिन कोई और आता, मानलो 120 आ जाता, या 140 आ जाता, या 1500 आ जाता, तो फिर इस तरह से आप इसको बनाएंगे, तो 50% option number D में निखा हुए, ठीक है, तो आपको तरीका मैंने समझा दिया, ये तरीका होता है, करने का question, इसी के साथ फिर अगले pie chart की तरह बढ़ते हैं, अगला pie chart, performance of 1800 students in the garden has been shown in the following pie chart, निमनी कांत, ठीक है, रजनी कांत तो नी था, ठीक है, निमनी कित तो सुना है, निमनांकित, ठीक है, ठोड़ा सा, हिंदी कहीं बार ऐसी आ जाता है, निमनांकित, pie chart में, 1800 चात्रों का grade में परदर्शन दर्शाया गया है, 1800 विद्यारती हैं, ठीक है, grade A में 30%, यहां percentage में, grade B में 27%, C में 24, यह 11 और यह 8, total करके देखना, 100 बनेगा तूरा, ठीक है, clear, तो अब question को बढ़ते हैं, total कितने हैं, 1800 चात्रों हैं यह जहां रखना, अब question क्या है, 54 लेश देन दा नम्बर ओ स्टुडेंट्स इन ग्रेड B एंड E टेकन तुगेदर, इन दो ग्रेड के मिलाकर विद्यारतियों की संख्या, B और E के मिलाकर विद्यारतियों की संख्या से चोवल कम है, ठीक है, तो मुझे बताओ पहले तो B और E के विद्यारती हैं कितने, ठीक है, B और E के विद्यारती हम देखें कि पहले, मुझे बताओ B के कितने हैं 27 और E के कितने हैं 8, 27 परसेंट ये हैं, 8 परसेंट ये हैं, तो 27 और 8 कितने होगे 35 परसेंट, इनके टोटल है 35 परसेंट, तो 35 परसेंट किसका टोटल विद्यारती होगा, तो टोटल विद्य ये बता ही समझ में, तो मुझे बताओ, P और E के टोटल विद्यार्थी आए 630, ठीक है, तो वो ये पूछ रहा है, कि किन दो ग्रेड्स के विद्यार्थी इससे चोगन कम है, तो इससे चोगन कम कितने होंगे, 54 कम, तो कितना होगे 10 में 4 के 6, 5 और 7 12 और ये 570, तो हमें 570 ब पर देख लेते हैं, first option, A option में, C और E, मुझे बताओ, C के कितने 24, और E कितने 8, तो 24 और 8 कितना होगे, 32%, ठीक है, तो आप 1800 का, अभी मैं शोटकर भी बताऊँगा, 1800 का 32% निकाल, कितना आएगा, 18 गुली, 37, 38, 34, 37, 576 आरहे तो ये answer है, option A ही आपका answer आगया, ठीक है, तो यहां तो मैंने ये calculate करके सिखाया, ताकि आप चीजों को समझे, कि पूरा कैसे calculate करना था question को, और कौन से दो grade लेने, वो option से उठाने, C और E चेक कर लो, इससे answer नहीं मिलता, मांदो इससे 226 नहीं मिलता, तो फिर आप B और D, इसससे check करते, ठीक है, इससे भी नहीं मिलता, फिर आगली option से check करते, clear, तो अब इसका जो दूसरा तरीक है, वो क्या होगा, ध्यान से सुनना, अभी तो मैंने calculate किया, अब, इसमें कितने बच्चे थे, 35%, फास्ट option answer था, उसमें था C and E, इसमें कितने percent बना था, T और E का, देखो percentage कितना बना था, 24 और 38, 32, इन दोनों का difference कितना है, 3%, ठीक है, तो क्या 1800 का 3%, मैं calculate करता हूँ, 14 आता है, बिल्कुल आता है, तो यह answer था, तो यह इसका दूसरा तरीका है, ध्यान दो, अब, यहां तो percentage calculate ही नहीं करने पड़े ना, इसकी जुरती नहीं पड़ी calculate करने की, उसने यह पुछा कि 54 कम होने से यह, तो को ना रहा है, अगर आ गया तो यह answer है, नहीं तो फिर आप option B को check करेंगे, बात clear हुई, समझ में आया, इसमें एक ही बार आपको calculate करना पड़ा, और यह mood बाननी कैसे calculate होता है, यह लिखना भी नहीं पड़ेगा, वो मैं आगी बात करूँगा, जो percentage पढ़ाँगा, ठीक है फिल्हाल के लिए question आपको समझ में आया होगा, मैंने detail भी करके दिखाई और फोड़ा सा shortcut गी बाता है आपको, अगला question आपके लिए The breakup of the total number of employees of a company working in different offices, A to E, in degrees is given in the pie chart, pie chart में किसी company के विभिन कारियलों, A से E में काम करने वाले करमचारियों की कुल संख्षा का breakup दिया गया है और total number of employees कितने, 2400, ठीक है भई, टे से E तक, आप question क्या पूछ रहे है Question में पूछ रहे है, यहाँ से, total number of employees 2400 है, ठीक है, तो in which office is the number of employees 1600, किस कारियलों की करमचारियों की संख्षा 600 है, ठीक है, अब इसको कैसे solve करेंगे, मुझे बताओ किस कारियल में 600 करमचारी है, तो मुझे बताओ, 600 जो है, वो 2400, 600, टोटल की, जो उपर है, वो, इसमें चेक करने, वो उपर लिखने है, नीचे टोटल लिखने है, टोटल 2400 है, और यह कितना degree बनाएगा, इंटू में, 360 degree, ठीक है, इस से काटा यह, 3 से काटा 4, 4 से काटा 90, तो जिसका एंगल 90 degree मिलेगा, भाई, उसी में होगे न 600, एंग 90 degree किसका दिख रहे है, ऑप्शन D का दिख रहे, तो ऑप्शन D कहां लिखा है, ऑप्शन D में ही लिखा होगा, यह यह अंसर है, देखो, यह मैंने आपको बताया था, कि अगर degree से percentage बनाना होता है, तो 100% से multiply करते हैं, और अगर मुझे degree बनाना है, तो 360 degree से multiply करते हैं, तो मुझे क्या check करना था, यहाँ पे जो pie chart है, उसमें degree के हिसाब से check करना था, तो check करना था मुझे 600 employees को, तो 624 का कितना percent है, या तो percentage बना लो, ठीक है, यह सीधा degree बनाने के लिए 360 से बना करते हो, सीधा बन जेगा 600, बटे 2400, इंटु में 360, ठीक है, clear, तो तरीक के और भी हो सकते हैं, पर मैंने जो थोड़ा सा ठीक ठाक सा था, आसान सा वो बता दी आपको, तो next question की बात कर लेते हैं, अगला question आपके सामने प्रस्टूत है, ठीक है, यह लोग, पढ़ वो पहले फिर बदल देंगे, monthly expenditure of a family on different heads is shown in the following pie chart, the family earns rupees 1,08,000 every month, निमनांकित pie chart में एक परिवार का विविल मदों पर होने वाला मासिक वय दिखाया गया है, परिवार हर महीने 1,08,000 रुपे कमाता है, तो कमाई यह है और यह खर्चा दिखा रखा है, ठीक है, तो rent पे 60 degree, education पे 70 degree, food पे 50 degree, transport पे 50, saving पे और misliness पे यह, ठीक है, तो क्या पूछना चाहरा है, कह रहा है, कि how much in rupees does the family spend on food and transport, food पे और transport पे, तो food पे 55 degree, transport पे 50 degree, तो 65 और 50, कितना बन गया, 115, 115, आप उन में कितना कर दूँ, 360 degree, ठीक है, यह आपका, फोल करूँगा, तो fraction आ जाएगा, ठीक है, लेकिन यह किसका कर दो, 1,08,000 पर, भाई, अगर मैं आप से कुछूँ, कि कितना खर्चा हुआ, तो आप कोगे 50 degree यह हुआ, पैसर degree यह हुआ, तो टोटल कितना हो गया, 115 degree, 115 degree, 360 का कितना fraction बनाते हैं, तो बटे 360 कर दिया, और जो हमारी income है, उसके साथ multiply कर दो, तो आप इसको आप काटेंगे, तो 0 से 0 कड़ गया, ठीक है, 36 से, 37 तिये 108 होके, 300 बे कड़ गया, ठीक है, 115 तिये, 00, 35, 15, 30, 34, 30, 30, 30, 30, ठीक है, कोई घबराने वाली बात ने है, असानी होते हैं ये, ठीक है, तो answer option B बनेगा, कैसे मैंने किया, वो आपको बता दिया, कि total खर्चा देख लो, जो जो हुआ है, बटे में, total angle, कितना बनेगा, पूरी परिकर्मा बताई थी 307, into my income, चलो फिर, next question कि तरह बढ़े, अगला pie chart, पहले तो पढ़ लो भई, pie chart में क्या दिये, percentage of employees in different department, total साड़े 400 employee, अलग लग department में 450 employee हैं, ठीक है, तो ये A department, ये B, ये C, ये D, E, F, ये color दे रखे हैं आप इनके, question अपढ़ लो क्या है, if 60% of the employees in department E are females, how many male employees are there in that department, ठीक है, अब आप मुझे बताओ, यहाँ पे, सबसे पहले तो मैं क्या देखूँगा, E department में total कितने बनते हैं, अब E department कुन सा है, ये sky color वाला, ठीक है, ये sky color जो आपको दिखा दे रहा है, ये E है, और E में 20% employee काम करते हैं, ठीक है, कितने employee काम करते हैं, 20%, किस का, साड़े 400 का, भई, टोटल तो साड़े 400 हैं न, टोटल तो साड़े 400 employee थे, इस साड़े 400 का 20% E में काम करते हैं, ठीक है, E में काम करते हैं, E department में काम करते हैं, तो साड़े 400 का 20% कितना होगा, 90, नहीं समाज म आता, तो 20% 20 बटे में 100, इंटू में 4500, 0 से 0 गटा, 0 से 0 गटा, 45 उनी 90, जाने कि 90 बिगरी नहीं लगा नी, 90 जो employee हैं, वो ये company में काम करते हैं, ये department में काम करते हैं, ये company में काम करते हैं, इन 90 का 60%, ये क्या है female, तो मुझे बताओ, इस 90 का 60%, परसेंट जब भी हटता है त नीचे 100 लगाते हैं, ये क्या है, female है, इसको calculate करोगे female आजाएंगे, फिर कह रहा है, how many male employees are there in the department, तो आप या तो इसको calculate करके 90 में से minus कर देना, या male calculate कैसे होगे, अगर 90 का 60% female है, तो 40% तो male रहे ना फिर, ठीक है, तो ये कितना हैगा, 36, तो मैंने ये नहीं calculate किया, क्यों इसको करूँगा, तो पहले मुझे, चोवन निकालना पड़ेगा, फिर total 90 में से चोवन में minus करूँगा, तो ये मेरे पास ये 36 के आएंगे, यहाँ पहले percentage का calculate किया, फिर minus, तो यहाँ से सीधा आगे, अरे वही 60% का मतलब, 100 में से 60 female है, तो 40% तो male हुए ना, इसका हमने सी सीधा 40% निकाल देना है, तो answer कितना बनेगा, 36, कहां लिखा है, option number D में लिखा हुए, clear, तो देखा, मैंने कहा था न, percentage, percentage आएगा, तो सारे काम हो जाएगे, ठीक है, चलो फिर, अगला question ले ले, 5 chart के मैंने कहीं question डाल दी, इसमें, ताकि तुम संग्जों चीजों को, In a school of 200 students, the following chart represent the percentage of students involved in different sports, 200 चात्रों के एक विध्यल्या में, निमले के चार्ट विबिन खेलों में सामिल चात्रों के प्रतिशत को दर्स आता है, ठीक है, 17% किरिकेट में हुए, 25% जो है, फुट्बोल में इंक्लूड हुए, 12% बैडमिंटन में, 5% कोकी में और 41% अधर गे है, question में, और total कितने है वई, 200, total 200 student है ध्यान रखना, ठीक है, what is the number of student playing cricket, cricket कितने परसेंट स्टूडेंट केलते हैं, ठीक है, तो किरिकेट, मुझे बताओ, किरिकेट वाले कितने हैं, 17%, तो total 200 का 17% नेकाल दो, 17 दूनी चोथी संसर option अपर यह आ गया, total कितने हैं, ध्यान र किरिकेट खेलते हैं, तो कह रहा है, what is the number of student playing cricket, तो किरिकेट कितने हुए, 200 का 17%, तो 17 दूनी, 36, अंसर आगे, उसकिल तो नहीं था, option यह अंसर बनेगा, चलो, अगला question, ओ, खतरनाक वाल आ गया, बाई, जबर दस फोट हुए, तेको क्या कह रहा है, the following pie chart shows the spending of a country on tourism, in various districts during a particular year, total spending of the country equal to rupees 15,62,000, निमन पाई चार्ट, एक विशेश वर्ष के दोरान विभिन जिलो में प्रेटन पर एक देश की खर्च को दरसाता है, देश का पूल खर्च 15,62,000 रुपे है, तो study the pie chart and answer the following question, ठीक, पाई चार्ट पढ़के अंसर करो, क्या बोल रहे हैं, the amount spent on district D and E, D औरी पे कितनी amount spent हुई, बताओ, D पे है 16%, E पे कितनी है, 18%, ठीक है, D और E की amount कितनी spent हुई, 16% और 18%, कितनी होगी, 34%, ठीक है, ये आप directly भी डिख सकते हैं, मैं समझा रहा हूँ, इसलिए रिख रहा हूँ, A पे 12% है, और F पे 12% है, A और F पे दोनों पे 12-12% है, A और F पे, 12%, 12%, कितने percent होगी, 24%, तुम मुझे बताओ, 34% और 24%, कौन से ज़्यादा, ये वाली, इससे ये वाली ज़्यादा है, कितनी ज़्यादा है, 10%, तो 10% निकाल दो किसका, टोटल वैल्यू का, और टोटल वैल्यू कितनी थी, 15,62, ठीक है, तो 10% निकालूँगा, 15,62, 00, 15,62, 00, option B, ठीक है, किसी को नहीं समझ में आ रहा, इसका 10%, परसेंट हटेगा, निच्चे सोल लगेगा, 2,0 से 2,0 कटोगी, ये क्या बन क्या, 15,62, 10, ये, 10, ये, ठीक है, पूरा सोल करके निकाल दिया, 10% कभी भी किसी नंबर का निकालना हो न, 10 से उठा के भाग कर दो, आज एक आपने आपी, तो इसको 10 से भाग करता है, एक जिरो करती, इसलिए मैंने बोला था, 15,62, डबल जिरो, 15,62, डबल जिरो, ओप्शन भी, ठीक है, क्लियर है, तो चलो, चलो गई, अब आगे हमारे पास, नेक्स्ट, इसमें ये लाइने दिखाई दे रही है, तो इसको लाइन ग्राप भी बोलते हैं, और इसको फ्रिक् कैसे बनता है, कैसे नहीं बनता, दिखेगा ऐसा कोश्चन में, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है, कोश्चन में कह रहा है, the given line graph shows the production in tons and the sales in tons of a company, दिया गया रेखा आलेक, किसी कमपनी का उत्पादन ton में और विक्री ton में दरसाता है, यहाँ पे लिखा है, quantity in tons, ये कितनी मात्रा है, और यहाँ पे ये रहें 15, 16, 17, 18, जहाँ पे ये red color में जो लिखा है, ये production को show कर रहा है, और ये जो square shape में black color का दिख रहा है, ये sale को show कर रहा है, ठीक है, production मतलब उत्पादन और sale का मतलब उसका विक्री, ठीक है, आब question को पढ़िए गे ध्यान से, असान ह होते हैं ये बस, question देहान से पढ़ा जो, what is the difference in tons in the production in 2015 and 2017 taken together and the sales in 2018 and 2019 taken together, एक साथ 2015 और 17 में उत्पादन और एक साथ 2018 और 19 में विक्री में अंतर, ton में कितना होगा, तो मुझे बताओ, सीधा यहाँ चलते है, 2015 और 17 में क्या देखना है, उत्पादन, यानि कि production, production कौन सी है, लाल रंग वाली, लाल रंग ना दिखे, तो यहाँ पर यह सरकल वाला दिखेगा, ठीक है, बाइचांस पेपर जो है, वो black and white आए, वहाँ पर यह जो color है, आपको black दिखेगा, या white दिखेगा, ठीक है, तो यहाँ यह circle बना हुए, तो red color यहाँ पोच जाओ, मुझे red color कितनी है, 15 में entry, 600, और 17 में कितनी है भई, देखो, 17 में कितनी है, यह वाले, और यह वाले कितनी है भई, इसके उपर लिखाओगा, 700, 600 और 7, 600 और 7, 600 और 7, 350, clear है भई, 1350 तंग, यह आगर, तो कह रहा है कि, 2015 और 17 में production, और 2018 और 19 में sale, तो 18 और 19 के sale, यह square वाली है, 18 में कितनी है, यह वाली, कितनी है, 400, 19 में कितनी है, 516, तो 400 और 516, कितनी बने की, 916, ठीक है है, 400 और 516, 916, तो कह रहा है कि, जो production थी, what is the difference, इनका difference निकालना भाई, अंतर निकालना है ना, तो अंतर निकाल तो पहले, 10 में से 6 गए 4, 4 में से 1 गया 3, 9 और 4, 13, 425 आना च में देख रहा है भाई, बस यह ना ध्यान से देखने, कभी आखे न पल्टा दे, इसलिए ध्यान से एंट्रिस देखने है, ठीक है, घडबड़ ली करने कहीं पर देखने, चलो, next question, ऐसा एक और line graph, frequency polygon, the line graph shows the production in tons and the sales in tons of a company, रेखा आलेक में एक कमपनी का उत्पादन और विक्री टन में दर्साई गई है, 2015 और 16 में company के कुल उत्पादन का, 2017 और 2019 में company के कुल विक्री से अनुपाथ कितना होगा, रेशो पूछ रहा है इसमें, ठीक है, पीछे वाला ही graph दिख रहे हैं तो, हाँ वही वाला है, sale, पस इसमें रेशो पूछ रहा है, 2015 और 16 में production, production कुन सी है, ये वाली, ये काले वाली, ये गोल से वाली, मतलब गोल नहीं, बर्फी वाली दिख रहे हैं, ये वाली, ठीक है, ये बर्फी वाली, और ये sale दिखाई दिख रहे हैं, ठीक है, इसमें color देखो, तो कैसे पता लग रहा है, यहाँ पे बर्फी और 16 में कितना है, 628, तो 600 और 628 कितना हो गया, 1228, ठीक है, 2017 और 19 में बिकरी के साथ, 2017 और 19 में, 17 और 19, 17 में कितनी बिकरी है, sale कितनी है, देखो, sale ये दिखा रहे हैं 500, और 19 में कितनी है, 516, तो कितनी बन की, 1016, तो इनका ratio बूश रहा था, वाटिता ratio production, 1516 की, और sale 1719 की, ठीक है, तो ये ratio निकालना है, तो 4 से काड़ देते हैं, 4, 3, 12, 0, 4, 28, चार गुनी 8, बचा 21, 4, 25, बचा 1, 4, 16, 307, 204, कट्रा और कुछ, पिरको तो नहीं लग रहा, 307, 204, option A में लिखा हुआ, ये लिखा हुआ, ठीक है, बस ये जो कट्रा था मैंने काड़ दिया, ठीक ह है, समझ में आए की नहीं आए, है, चलो, मुस्की लगे थे, मुस्की लगे थे, तिर आप थोड़े से सांद कर लेते हैं, चलो, जिसको मुस्की लगा, वो अब इस सेक्शन को देखे, ये आपका, एक टोपिक, अर्थमेटिक का आगया है, ठीक है, ठीक है, तोड़ा सा अर्जेस्ट करना पड़ता भाई, ताकि आपको कोश्चन ठीक ठाक दिखाई दे, तो ये एक नया सेक्शन, स्लेवर्स का हमने कम्प्लीट कर लिया है, नाव टाइम, डिस्टेंस, एन स्पीड समय दूरी तथा चाला, इस चेप्टर के अंदर एक फॉर्मूला जो आपने याद रखना है, ठीक है, वो फॉर्मूला क्यों होते हैं, डिस्टेंस एक्वल टू, इन टू में टाइम, ठीक है, यानि कि दूरी क्या होती है, वो डिपेंड करती है, चाल और समय के प्रूर्ट पर, ठीक है, कोई बंदा कितनी दूर जाएगा, वो डिपेंड करेगा, उसकी चाल क्या और वो कितने टाइम तक चल रहे, अगर किसी बंदे की स्पीड है, 20 किलो मेटर परती घंटा, ठीक है, 20 किलो मेटर परती घंटा का मतलब, वो एक घंटे, अगर इसी स्पीड से चलेगा, लेकिन अगर वो तीन घंटे चले तो, तो 20 गुना 3, 60 किलो मेटर दूर चला जाएगा, ठीक है, 20 किलो मेटर परती घंटा है, ऐसे लिखते है, यहां से दूरी होती है, चाल गुना समय, दो फार्मूले और बनेगी, स्पीड आप से पूछले तो क्या करोगे, टाइम इधर ले आओ, तो distance अपोन में time, यानि कि दूरी बटे में इसमें आपको चाल मिलेगी, इसी तरह से अगर आप से time पूछे, तो speed को इधर ले आओ, ठीक है, clear, distance अपोन में speed, तो वो क्या मिलेगा, time के लेगा, clear है, तो यह दो फार्मूले और बनेगे, लेकिन मैं इसी एक को लि The speed 3 is to 1 by 3 meter per second, when expressed in kilometer per hour becomes, गती 3 से एक बटा 3 meter per second को kilometer प्रती घंटा में बदले, तो याद रखना है, आपने क्या, कि speed को convert कैसे करते हैं, पहला point, जब भी आपकी speed kilometer प्रती घंटा में हो, और इसको convert करना पड़े meter per second में, देखो, kilometer बड़ा होता है, meter छोटा होता है, तो अगर आपने बड़े से छोटी speed बनानी है, तो छोटी speed बनानी है, तो छोटा number उपर लिखना है, तो यह याद रख लेना, 5 बटे 18 से multiply, ज्यादा detail नहीं समझा रहो, यह याद रख लो, question एक भी नहीं रुखेगा, ठीक है, यह पूरा detail से, 1 kilometer per hour जो है, वो meter per second में 5 बटे 18 बनता और kilometer बड़ा होता है, तो इसमें बड़ा number उपर लिख दो, यानि कि 18 उपर लिख दो, पांच नीशे लिख दो, यह आगया आपका answer, ठीक है, तो यह speed को convert करने का तरिक्ता है, ठीक है, distance को कैसे convert करते हैं, 5 kilometer को अगर convert करना है meter में, तो आपको पता है, 1 kilometer में 1000 meter होते हैं, तो 5 की गुणा 1000 से कर दो, तो 5000 meter, यह convert हो गया है, simple सी बात है, अगर मैं कहते हैं, 200 meter distance है, यह kilometer में कितना बनेगा, तो फिर क्या गर दोगे, 200 को divide कर दो 1000 से, यह कितना बन गया, 0.2, ठीक है, 0.2 kilometer बन गया, clear है, time सब को convert करना है आता ही है, मैंने का 2 घंटे हैं, 2 घंटे कितने minute तो आपने का 2 की गुणा 60 से कर दो, भई, 1 घंटे में 60 मिनट होते हैं, तो 2 घंटे में 120 मिनट होगे, इसमें को दिक्कत ही नहीं, मैंने का 40 मिनट हैं, कितने घंटे बनाएगे, यह कितने घंटे बनाएगे, तो इसको divide कर दो, आप 60 से, क्योंकि 1 घंटे में 60 मिनट होते है तो यह conversion आपको आना चाहिए इस chapter के अंदर तो जैसे मैं बता रहा हूँ, अगर आप वैसे याद रखेंगे तो कोई भी question अठकेगा निए बस ध्यान से सुनते रहा ना मेरी बात, यह पहली बात जो मैंने बोली किलो मेटर पर आर से, किलो मेटर पर ती घंटा से स्पीड मेटर पर सेकिंड में अगर कनवर्ट करनी है तो किलो मेटर से मेटर छोटा होता है, मेटर छोटा तो इसका होतो छोटा नमबर उपर, यानि कि 5 उपर 18 नीचे ठीक है फिर मीटर पर सेकिंड से किलो मेटर पर आर बनाने तो किलो मेटर बड़ा होता है इसलिए बड़ा नंबर उपर यानिके 18 उपर 5 नीचे पस यह बात अगर बेजे में आ गई तो अब कॉस्चन्स पे कैसे अपलाई करना हो सीखते चाहिए हमारे पास स्पीड है 3 सही 1 बटा 3 मीटर पर सेकिंड ये कितना बनेगा 3 तिया लोरे 10 बटा 3 मीटर पर सेकिंड और मुझे इसको बनाने किलो मेटर परती घंटा यह आपके speed option number D में निका हुआ है, ठीक है, असान था ना, चलो, next question, next question paper में पूछा हुआ, इस topic का, और देखना कैसे कैसे question आप से पूछे जाएंगे, यह आपके सामने अभी आते रहेंगे, पढ़ें ध्यान से और करने की कोशिस करें, एक रेल गाड़ी, 180 km प्रति घंटा की चाल से चल रही है, उसकी गर्ती, मीटर पर सेकेंड में कितनी होगी, a train is moving with a speed of 180 km per hour, its speed in मीटर पर सेकेंड, तो मुझे बताओ, 180 km प्रति घंटा की स्पीड को बदलना है, मीटर पर सेकेंड में, मीटर होता है छोटा तो 5 लगा दो उपर, 18 लगा दो नीचे, 18 है 180, 10 बज़े 50, मीटर पर सेकेंड, यह आंसर कहां, option number 1 में लिखा हुए, 50 मीटर पर सेकेंड, देखा कितने असान असान question थे, अगला question, एक स्कूटर 54 km प्रति घंटा की चाल से 1 मिनिट में कितनी दूरी तै कर लेगा, how much distance covered by a scooter in 1 minute at the speed of 54 km per hour, तो यहाँ पे एक बात ध्यान रखनी है सभी बच्चों ने, क्या, व distance हो km में, तो ध्यान रखना है, time लेना है आपने घंटे में, और speed आपने लेनी है km प्रति घंटे में, ठीक है, इसी के साथ, अगर distance हो km में, तो time समय लेना है आपने second में, और speed लेनी है m2 per second में, अगर आप इस unit का ध्यान रखते हैं question में, तो आपके question गलत नहीं होंगे, इस question में क्या पूछा, उसने पूछा कि कितनी दूरी तै कर लेगा, याद रखना इस बात को जो पूछ रहा है, उसका formula लगा, तो कितनी दूरी तै कर लेगा, तो दूरी क्या होती है, चाल गुना में समय, यानि कि distance equal to speed into my time, तो उसने कहा कि 54 km प्रति घंटा की speed से, तो speed कि नहीं है, 54, ठीक है, अब ये km पर आर में है, लेकिन मुझसे दूरी किसे पूछना चाह रहा है, में, तो या धिया ध्यान रखना, अगर दूरी में में पूछना चाह रहा है, तो speed भी कैसे होनी चाहिए, मेटर पर second में होनी चाहिए, ये चीज़ तो समझा रहा था मैं, त लेकिन एक मिनट को हमें किसमें रखना है, second में, क्योंकि अंसर मांग रहा है, मेटर में, तो फिर टाइम किसमें रखो, second में, तो मुझे बताओ, एक मिनट में कितने second, 7 second, इतना तो पता है न सबको, 1 मिनट में 60 second, तो 18 से कटा 3 पे, तो 5 तीए 15, छिके 90, और 10 ये, तो 900 मे अगला कोश्च्चन, फोड़ा सा अट्जेस्ट कर देते हैं एक बार, चालो, पढ़ो भाई, A car is traveling at the rate of 10 meter per second, how much time will take to cover a distance of 81 km, 10 meter प्रती second की गती से चल रही एक कार, 81 km की दूरी तै करने में कितना time लेगी, कितना time लेगी, कितना समय लेगी, तो समय क्या होता है, तूरी बटे में चाल, time equal to distance of only speed, हिंद इंगलिस दोनों बता दिया मैंने, कभी पोलो की सर्दिया मारता समझ में नहीं है, तो मुझे बताओ, कितना time लेगी और time पूछा है, घंटे में और मिनट में, तो घंटे में अंसार आ रहा है time का, तो अब इस घंटे के हिसाब से आपने सारी units रखनी है, दूरी कितनी, 81 km, 81 km, दूरी km में, बिल्कुल ठीक है भाई, स्पीड कितनी, नीचे स्पीड कितनी, 10 m per second, 10 m per second, पर स्पीड किस भी लेनी है, किलो मेटर पर आ रहा है, तो मीटर से किलो मेटर, किलो मेटर बढ़ा तो 18 उपर, 18 बटे 5, 5 से काट दो, 2 पे कटा, ठीक है, 9 दूरी, 18, 9 नीच, 80, एक इतना आ गया, 9 बटे में 4, 9 by 4 को जब कनवर्ट कर, इतने क्या आ गया, घंटे आ गया, यह बात भी जहां रखना, 9 by 4 क्या आ गया, घंटे में आ गया, टाइम, ठीक है, इसको जब सोल करूंगा, तो कितना बनेगा, 4 दूरी 8, 2 से 1 बटा 4, 2 से 1 कार से काटा 15 पे, यह कितना बन गया, 2 घंटे 15 मिनट, एक चोथाई घंटा जो होता है, वो 15 मिनट के बरावर होता है, तो आंसर बनेगा, ओप्शन नमबर सी, 2 घंटे 15 मिनट, एक है, क्लियर, अगला ओप्श्चन, बाइक, ग्रोश्चन, पुल को एक पुल को एक सो आट किलोमेटर प्रती घंटा की रवतार से पार करती है, पुल की लंबाई याद करें, यदि मोटर साइकल पुल को पार करने में 9 मिनट का समय लेती है, तो आब यहाँ पे देखो, पुल की लंबाई आप से पूचना चाहcame, लंबाई का मतलब क्या होता है, दूरी, दूरी क्यो होता है, चाल बुंगन अमेसाब, ठीक है, डिस्टेंस इंकौल तो स्पीड इन्टो मेंट है, ये फार्मूला याद कर लो, बस, दूरी की से पूच रहे है, किलो मेटर में, त तो speed km पर आ, time घंटे में, ठीक है, आप मुझे बताओ, जो speed है, 108 km प्रती घंटा है, यह ठीक है, समय कितना है, 9 minute, समय कितना है, 9 minute, लेकि मुझे समय मिनट में नहीं चाहिए, किसमें चाहिए, घंटे में, तो divide कर दो किस से, 60, ठीक है, बात आई समझ में, तो 6 से काटा, 10 पे काटा, 6 से काटा, 6 कम 6, 6, 8, 48, ठीक है भाई, तो 18, 90, 162 बटे 10 करूँगा, तो 16.2, इतने किलोमेटर गी क्या आगे, दूरी आगे, ठीक है, तो 16.2, option number D में लिखा हुआ है, 16.2 क्लियर है, इसको मैंने फर्दर नहीं काटा, काटोगे तो फिर 5 से डिवाइड लगाना पड़ेगा, 10 से सीधा point लग जाता है, इसलिए मैंने इसको काटा लिए, चलो, अगला question भाई, अगला question देख लेते हैं, पड़ो, एक कार 690 किलोमेटर की दूरी को 30 घंटे में तैय करती है, तो उसके उसक्चाल क्या होगी, अ कार कवर्स, अ डिस्टेंस ओफ 690 किलोमेटर से इन 30 आर्स, वट विल बी दा एवरेस स्पीड होग दा कार, यहां पर जो एवरेस स्पीड है भाई, पहले इसके बारे में सुन्दो, एवरेस स्पीड, किसके बरावर होगी है, टोटल डिस्टेंस, अपोन में टोटल किसके बरावर होगी, कुल दूरी बटे में कुन समय, ठीक है भाई, क्लियर, तो कार ने 690, अ कार कवर्स अ डिस्टेंस ओफ 690 किलोमेटर से इन 30 आर्स, वट बीड कूश रहा है, तो कुल दूरी कितनी होगी, 690, और कितने समय में टेह कर ली, 30 घंटे में, तो कार दो, 30 किलोमेटर पर आर्स पीड आगी, ठीक है, तो 23 किलोमेटर पर आर्स अप्शन नम्बर 3, तो देखो बिलकुल असान सा कॉस्चन पूछा था भाई है तो, आगला कॉस्चन, प्रेड जैस्ट, चलो, पढ़ लो पहले, फिर पता देते हैं कि क्या कॉस्चन है, दिख रहा है न सही, अब दिख रहा होगा, चलो, अब परसंग वेंट फ्रों A to B and at an average speed of x km per hour and return from B to A at an average speed of y km per hour, what was his average speed during the total journey, एक विक्ति स्थान A से B तक एक निश्चित गती x km परतिगंटा से जाता है, तथा y km परतिगंटा से वापिस रोटता है, तो खुल यातरा में उसकी ओसद गती बताईएगा, तो याद रखना यहाँ पे एक सीधा-सीधा फार्मूला पूछा गया है, कि जब भी कोई निश्चित गूरी दो अलग-अलग चालों से तैकी जाए, यानि कि अगर मैं बोल दूँ, कि ये है कोई distance d km, एक बंदा गया x km परतिगंटा की स्पीड से, और फिर वो वापिस आ गया किस से, y km परतिगंटा की स्पीड से, गया था x से वापिस आया y से, तो distance तो सेम रहेगा ना, d km गया, d km वापिस आया, तो दूरी अगर सेम है, तो इस situation में जो average speed होती है, ये formula याद रखना, this is 2xy upon में x plus y, ठीक है, पिछले वाले में मैंने average speed का एक journal formula बताया था, खुल दूरी बटे में खुल समय, ठीक है, जो मैं भी आपको आगे लगा के भी दिखा हुआ, लेकिन आप इस formula से भी answer लिकाल सकते हैं, गया था एक अलग चाल से, आया दूसरी चाल से, तो average speed 2xy upon x plus y से दिखाते हैं, तो ऐसा लिखा option number b में, तो सीधा-सीधा आपसे formula पूछा हुआ था, ठीक है, तो याद रखना है इसको, इसी के साथ जो अगला question है, वो, ये आपको ये question clear करवा देगा, एक वेक्ती मैसूर से बैंगलोर का 40 की स्पीड से गया, और 60 की स्पीड से वापिस आया, तो उसकी ओसर गती, तो आप देखो, बैंगलोर से मैसूर, और मैसूर से बैंगलोर, distance तो सेम भी रहा न, ठीक है, तो आप इससे answer कर सकते है, 2 into में, 40 into में 60, upon में 40 plus 60, which is 100, 0 से 0 गड़ गया, 0 से 0 गड़ गया, तो 6 के 24 दूनी 48, तो 48 किलोमेटर पर आर, इसकी average स्पीड आगी, option A में लिखा हुआ है, ठीक है, तो आप गलती से ये मत कर देना, 40 से गया, 60 से है, और divide by 2, ये average निकलेगी, ना कि average स्पीड निकलेगी, तो ऐसा अगर आप करते हैं, तो ये गलत होगा, इससे तो अंसर 50 आजाएगा, option में लिखा हुआ है, ठीक है, तो ऐसी गलती ना करें, जब सेम डिस्टेंस को दो अलग अलग स्पीड से टेह किया जाता है, तो average स्पीड आती है, इससे ये फार्मूला मैंने अभी अभी बताया था, इसके अलावा जो जर्नल फार्मूला थ इसके लिए आप इसको ऐसे लिखेंगे, जाने की स्पीड कितनी थी, 40, आने की स्पीड कितनी थी, 60, तो दूरी हमें नहीं मालूम, तो दूरी हम लेंगे इन दोनों का एलसियम, जो कि मैंने अभी पीछे टाइमेंट वर्क में पढ़ाया था, ठीक है, तो 60 और 40 कैलसिम कैस आएगा 60 ही कम 60, इसकी पहाड़े में नहीं आता, 60 दुनी 120, दोनों के पहाड़े में आता है, तो 120 किलोमेटर हमने मालळी दूरी, 120 किलोमेटर दूरी 40 की स्पीड से तया करेंगे तो कितने कि घंटे लगेंगें, 3 घंटे, बह 2 तो दूरी हमने निकाल लिए, टाम भी निक राव यहां से हम से फूसरा था एबरेशर क्या होगी मैंने बोला था टोटल डिस्टेंस टोटल से और टोटल टाइम, 3 घंटे जाने के 2 घंटे आने के तो टोटल टाइम कितना होगा, 5 घंटे, तो 5 ती डिवाइड लगा तो 24 पे गटेगा और 24 दो नहीं कितना होता है, 48, 48 अंसर आ रहे हैं, तो ध्यान रखना, ये वाला तरिक्का तभी आप अपलाई कर सकते हैं, जोपरी वाल मैंने आपको सिखाई, इसी के साथ फिर अगला कॉस्चन आप से जो पूछा था एक्जाम में, देखो पड़के, 80 किलोमेटर यात्रा में एक रेल गाड़ी, पर्थम 60 किलोमेटर, 40 किलोमेटर प्रति घंटा की चाल से, तथा से शुदूरी 20 किलोमेटर प्रति घंटा की गती से चलती है, तो संपूर यात्रा की ओसर चाल क्या होगे? In a journey of 80 किलोमेटर, a train covers the first 60 किलोमेटर at 40 किलोमेटर पर आर, and remaining distance at 20 किलोमेटर पर आर, the average speed for the whole journey is, तो अब इस question को कैसे करना है, ध्यान दीजिगा, यहाँ पे जो distance है वो सेम नहीं है, क्यों पहली बार तो 60 किलोमेटर कवर किया, और अगली बार 20 किलोमेटर कवर किया, तो दो 9 बार सेम तो distance नहीं हो, एक बार 60 है, एक बार 20 है, ठीक है, तो यहाँ पे हम journal formula apply करेंगी, जो कि मैंने आपको बताया था, कि average speed होती है, total distance, तो total distance कितने है, 80 किलोमेटर, इध्यान दो, 60 एक बार कवर किया, बाकी बच्चा हुआ 20 दूसरी बार कवर किया, तो total distance तो 80 किलोमे किलोमेटर चली 40 की speed से, ठीक है, और बच्ची हुई 20 चली, और 40 किलोमेटर परती घंटा, और सेज़ दूरी 20 किलोमेटर परती घंटा गी, सेज़ दूरी 20 की speed से, अब भाई सेज़ दूरी 20 की speed से तैकी और बच्ची हुई 20 है, ठीक है, वो मैंने थोड़ा सा ज्यान नहीं दिया देखो पहले 60 km कवर किया 80 में से 60 कवर किया तो बाकी बचा हुआ 20 ठीक है वो भी 20 ही आएगा यहाँ पे तो आप मेरे पास टाइम नहीं है टाइम मुझे लेके आना पड़ेगा टाइम क्यों होता है डिस्टेंस अपॉर्ण में स्पीड यानि कि समय होता है दूरी बटे में चार यहां से मैं बनाऊंगा तो आप कैसे बनेगे समय कैसे साठ किलो मीटर जो है 40 की स्पीड से तो दूरी कितनी होगी 60 स्पीड कितनी है 40 तो 60 बटे 40 करूंगा तो मेरे पास टाइम आजएगा तीक है तो यहां कितनी लगेंगी वह 20 किलोमेटर 20 की स्पीड से तो एग घंटा लगेगा, यहां 20 तीया 60, 20 दूनी 40, तीन बटे 2 यानि की डेड़ घंटा लगेगा, तो 80 किलोमेटर डेड़ घंटा यहां एग घंटा यहां, कितने होगे धाई घंटे, अब यह मत बुलना, यह कैसे करती है, किसी को नहीं समझ है, तो 3 बटे 2 प्लस एक करेंगे, तो 2 एकम 2 प्लस 3, 5 बनेगा, और 5 बटे 2, तो 5 बटे 2, तो आप ऐसे लिखें, या 5 बटे 2 लिखें, दोनों बात बराबर है, यह को दिक्कत नहीं है, यह दो कैलकुलेशन में कहां चला जाएगा, उपर, 5 से काटा, 16 पे, 16 दोनी 32, एर यह तरीक्का है आपका, टाइम किस तरह से निकाल लेना, और अगर डारेक्ट टाइंग देओ, तो फिर सीधा टाइम भी लिख देना, इतने घंटे इतने घंटे प्लस करतें, ठीक है, तो फिर इसकी जुदत नहीं है, अगला कोश्चन, चलो भाई, पढ़ो, अगला कोश्चन, आपका, अगला कोश्चन, अगला कोश्चन, ज़ए, पानिपत पहुच गई, और दूसरी रेल, सुबै श्यूजे, पानिपत से चल कर शुबै नोगले, दिन्ली पहुच गई, तो दोनो रेल, एक वुसरे को किस ताइम पहुच गई, पर पार करेगी ठीक है तो पहली बात इस question में लगेगा relative speed यानि कि सापेक्स चाल का concept और क्या होती है सापेक्स चाल बिल्कुल असान सी बात है ठीक है जब दो object एक दूसरे की तरफ आएंगे तो इनकी speed प्लस हो जाएगी ठीक है मालों कि इसकी speed है 50 इसकी speed 40 तो जब यह एक दूसरे की तरफ आएंगे तो इनकी speed 90 हो जाएगी ठीक है अब अगर यह same direction में जाएगी इसकी speed है 40 इसकी speed है 50 ठीक है तो same direction में speed क्या होगी यह 50 वा लगवर्टे कर देगा न 40 वाले को तो 50-40 यानि की 10 की याद रखना यह जो concept मैं बताया कि same direction में रिलेटिव स्पीड माइनस होती है और अपोजिट डिरेक्शन में रिलेटिव स्पीड प्लस होती है ठीक है अब यहां पे question में क्या दिया है जो पहली रेल चली थी सुबह 6 बजे और यह पहुंच गी आठ बजे तो इसको कितने घंटे लगे दो घंटे तो हमारे पास सिर्फ यह टाइम है कि किसको कितने घंटे लगे हमें ना तो स्पीड पता नहीं हमें डिस्टेंस पता यह कुछ भी हमें नहीं पता तो उसे हम यहां पर बनाएंगे कैसे बनाएंगे यहां रखना speed और time का inverse relation होता है चाल और समय का उल्टा relation होता है मतलब क्या speed जितनी ज़्यादा होगी कहीं जाने में time उतना कम लगेगा और speed जितनी slow होगी कहीं जाने में time उतना ज़्यादा लगेगा तो एक चीजमें कम बोलता हूँ दूसरी चीज ज़्यादा बोलता हूँ, इसी को आप inverse relation बोलते हैं, एक होता है direct relation, direct relation का मतलब क्या, भूख जितनी ज़्यादा, खाना भी उतना ज़्यादा, भूख भी ज़्यादा थी तो खाना भी ज़्यादा खाया, है ना, यह है आपका direct relation, यह है inverse relation, तो यहां से मैं अब इसका यूज चलो नहीं करता, एक सिंपल से समझा लेता हूँ, ये दो घंटे ये तीन घंटे, इन दोनों का एलसम डेलो वो डिस्टेंस आ देगा, ठीक है, क्लियर है, ये आगे बताऊंगा इसको, फिलहाल याद रखना इसको, अगर बता भी दिया तो कहीं न कहीं काम थे किलोमेटर दो घंटे में टै किया, तो छे को दो से भाग कर दो, ये आगे स्पीड, ठीक है, छे को तीन से भाग कर दो, ये आगे स्पीड, तो मैं जो अभी बता रहा है, कि ये दो घंटे लग रहे है, ये तीन घंटे लग रहे है, ये टाइम है, तो स्पीड कैसे बने यह तो अच्छी बात है ऐसे नहीं करना हो तो ऐसे एल सिम लेके डिवाइड करके 6 को 2 से डिवाइड करके बना ले ना इसको 3 से डिवाइड करके बना ले ठीक है तो अब question में क्या कह रहा था दोनों एक दूसरे को किस समय पार करेंगी आपसे पूछना चाहरा है समय समय क्यों होगा दूरी बटे में चाल ताइम होगा डिस्टेंस अपॉन में स्पीड मुझे बताओ यह दोनों 6 बजे चली है अच्छे एक बात उठ्धान रखना रिलेटिव स्पीड तभी अपलाई होगी जब टाइम सेम होगा ठीक है सेम टाइम पर कैसे यह भी 6 बजे चली यह भी 6 बजे चली कि 2-6 बजे यह गूसरे की तरफ चल रही है ऐसे किसी को बólुआ किर्दा बारा मिनिट बाद किती एग मुझे बताव ज्वजे एक दूसरे पर अरो थी और एक घंटे बारा मिनिट बाद एक दूसरे को मिली, तो घड़ी में कितना बज़र होगा, साथ बज़ की बारा आए है, तो साथ बारा एम का समय होगा घड़ी में जब वो एक दूसरे से मिलेंगी, आंसर ओक्षण नमबर डी में लिखा होगा, आ गया, वो दिक्कत मेरे ख्याल से नहीं होनी थी, ठीकर तो ये करना था आपने, अगला कोश्चन, अगला कोश्चन इसी का पेपर में पूछा हुआ था, इसी कंसेट पे एक कोश्चन पूछा था पेपर में, और देख लो क्या कोश्चन था, बढ़ो और करने की कोशिस करो, देखो कर पाओगे, एक व्यक्ति पी स्थान से क्यो स्थान के लिए 5 एम पर रवाना होता है, और 9 एम पर कौश्चता है, दूसरा व्यक्ति उसी रास्टे पर क्यो से पी के लिए 6 एम पर रवाना होता है, और 10 एम पर कौश्चता है, वे एक दूसरे पर डैस पर मिलेंगे, एक दूसरे से डैस पर मिलेंगे यानि कि किस टाइम पर मिलेंगे, a person leaves a place P for place Q at 5 am and reaches place at 9 am, another person leaves Q for P on the same track at 6 am and reaches P at 10 am, they will meet each other at dash, ठीक है, मुझे बता यह 5 बजे चला, 9 बजे पहुँच गया, कितने घंटे लगे इसको, 4 घंटे, ठीक है, दूसरा चला था, कितने बजे, 3 बजे चला था, और 10 बजे पहुच गया, कितने घंटे लगे, 4 घंटे, इसको भी 4 लगे, इसको भी 4 लगे, ठीक है, अब सबसे पहले तो डिस्टेंस बना लो, 4 और 4 का एल सिम क्या हो गया, 4, 4 किलो मेटर बनगे आपका डिस्टेंस, 4 को 4 से भाग लगाओ, 1 किलो मेटर प्रति घंटा ये बनगी स्पीड, 4 को 4 से भाग लगाओ, 1 किलो मेटर प्रति घंटा लगी, स्पीड, ठीक है, क्लियर, देखो, पहले वाले को भी 4 घंटे लगे हैं, और दूसरे वाले को भी 4 घंटे लगे हैं, ठीक है, कितनी बाद समझ प्या करने हैं imaginwijать चले ते पांच बजे चले त 채 V gin तो एक घंटे तक जैसे यह वो एक दूसरे की तरफ चलते हैं ऐसे तो यह चला हrintी यह चल आफ सक तो पांच बजे यह चल रहे ला ज्यान दों इसकी स्पीड कितनी है एक किलोमेटर प्रती घंटा तो एक घंटे में तो यह एक किलोमेटर कवर कर लेगा ना ठीक है यह कौन कर लेगा यह पहले वाला तो जैसी यह एक किलोमेटर कवर कर लेगा करना कितना कवर था चार तो चार में से एक कवर हो गया तो बचा कितना कवर क ठीक है ध्यान रखना relative speed का concept अब लगेगा, कितने बज़े 6 बज़े लगेगा, अब 3 बच चुके हैं, इसने 1 km कवर कर लिया, बच गया कितना 3 km, और जैसी बज़े 6, यह दोनों चल रहे हैं एक दुसरे की तरफ, तो कितनी speed से चलेंगे, इसकी speed भी एक है, इसकी speed भी एक है, तो speed कितनी होगी, 2 होगी, ठीक है, तो कितना time लगेगा, तो time होगा, दूरी बटे में चाल, एक इसकी इसकी दो किलो मेंटा प्रती घंटा कहिस कितना होगा देट घंटा देट घंटा तो स्मझते हो नए तो देट घंटा के बाद वह एक दूसरे से मिलेंगे अगर यह पूस्त त beim और तोम मुझे बता कितने बजन में गुसरे की तरफ आ रहे थे, छे बजे, पांच से नहीं करना, पांच बजे तो यह अकिला चल रहा था, इतर से, छे बजते ही, दोनों ऐसे चल रहे हैं दुसरे की तरफ, और छे बजे के डेड़ घंटे बाद मिले, तो साड़े साथ बज़रे होंगे गड़ी, कितने बज़र होंगे, साड़े साथ, वो answer option number 4, यहाँ पर क्या लगता, यह लगता, related speed, जब time same होगा, तब ही लगानी है, यह question पूछा हुआ था exam में, कैसे किया, वो मैंने आपको समझाया, ठीक है, अगला question देखते हैं फिर इसके बाद, और इस topic के अंदर trick इतनी ज़्यादा है, मतलब हो, मौज और यह trick हो की, इतनी tricks हैं इसके अंदर, ठीक है, तो जिस question पर मैं trick बताऊँ ना, तो वो याद कर ले ना, question असान हो देंगे आपके, एक विद्यार्थी अपने घर से school तक 3 किलोमेटर प्रति घंटा की गती से जाता है, और 2 किलोमेटर प्रति घंटा की गती से वापिस आता है, यदि उसे ऐसा करने में कुल पांच घंटे का समय लगता है, तो घर से उसके school के बीच की दूरी क्या होगी, ठीक है, अब इसको कैसे करने, जहां से सुमना, घर से school गया, school से घर आया, आप से वो distance पूछ रहा है, ठीक है, तो आपने क्या करना है, जाने की speed, आने की speed, जाने की speed किती नी थी, तील, आने की speed किती नी थी, दो, दोनो speed का product करना है, बटे में दोनो speed को add करना है, इंटू में total time, जो कि कितना है, पांच घंटे, बस खतम होगा, दोनो speed का product 6, बटे में दोनों का total 5, इंटू में total time 5, आंसर कितना आगे, 6 kg, लिटेल संदाऊंगा देटेल यही ट्रिक पैदा गरेगा ठीक है तो याद रखना एक स्पीड से कोई बंदा जा रहे है उसकी दूसरी स्पीड से वापिस आ रहे है और टोटल टाइम कितना लग रहे है यह दे रहे है और आप से डिस्टेंस पुछे तो दोनों का प्रोड़ याद रहेगी बात याद रहेगी तो फिर अगला वॉप्शन देखो क्या है ठीक है अब यह जो ट्रिक में ने बताई इसी ट्रिक को इस्तिमाल करेंगे इस अगली टाइप के अंदर थोड़ा सा चेंज करके इस्तिमाल कर दिये 20 किलोमेटर प्रती घंटा की गती से चलने पर एक छात्र अपने विद्याले 11 मिनट देरी से पहुंचता है और 30 किलोमेटर प्रती घंटा की गती से चलने पर 9 मिनट पहले पहुंच जाता है तो सही समय और दूरी यानि कि दो त्रहेगी कोशन यहां से पूश सकता है एक तो डिस्टेंस पूश सकता है और एक यहां पहुंच सकता है अब वाई गुए तो स्कूल इप टूरी टूरी तो स्कूल इपने पर आप एक तो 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 थोड़ा सा ना सब्जाने की कोशिश करता हूं कि यह सिटुएशन है क्या कि वह 20 की स्पीड से जब जाता है तो वह 11 मिनट लेट हो जाता है 11 मिनट क्या हो गया लेट हो गया और जब वह 30 की स्पीड से जाता है और 30 स्पीड से जाता है तो फिर वह 9 मिनट जल्दी पहुंच जाता है तो यहां पर आपसे अगर distance पूछ रहा है तो आपने करना क्या है मैं थोड़ा सा इधर करके लिखता हूँ यहां से distance आपने क्या लिखना है दोनों speeds का product अभी अभी मैंने समझाया था अभी समझाया था मैंने यह जो पिसली ट्रिक बताई थी दोनों speed का product पटे में दोनों speed का अंतर डिफ्रेंस लेना है तोभी बोलो 20-30 तो माइनस के 10 आगे नहीं positive difference ले यह step अलग है वहाँ पर क्या किया था प्लस किया था इंटु में time इंटु में क्या एगा time अब time कैसे लेना ध्यान अगर यहां देरी हुई यहां वो जल्दी पहुंच गया तो इन दोनों को प्लस करके लेना यही आपका time होगा क्या रहा हो कितना 20 यहां भी लिखने 20 लेकिन ध्याटकना मैंने बूला था मिनट में घंटे में होना था तो इसको डिवाइड कर देंगे साथ से ठीक है तो आंसर क्या बनेगा 20-30 पटे में 30 में से 20 गए 10 और इंटु में 20 तिया 6 यानि कि एक बटा तीर जिरो से 0 कड़ ग क्या यहां रखनी है क्या यह टाइम की बात कर रहा हूं टाइम यानि कि समय यह आपने कैसे लेना है अगर कोश्चन में देरी और जल्दी हो तो आपने टाइम को प्लस करके लेना है अगर कोश्चन में दोनों बार देरी हो देरी देरी तो भी आपने टाइम को माइनस करके लेना है और अगर दोनों बार जल्दी पहुंच जाए तो इस situation में भी आपने माइनस करके लेना है तो ये तीन बाते आप याद रखें time के regarding मैंने बताई क्या एक फिर से बताएता हूँ अगर इस speed से वो देर से पहुंच रहा है और इस speed से जल्दी पहुंच रहा है तो ऐसी situation में जब ये अपोजिट आएंगे तो ये time को आपने प्लस करके लेना है 11 और 20 मिनट और अगर दोनों बार लेट होता है बोलता कि 20 की speed से 11 मिनट लेट हुआ और मानलो 30 की speed से वो 5 मिनट लेट हुआ ह इधर भी लेट हुआ और speed बढ़ाई तो पांच मिनट लेट हुआ तो उस situation में time को minus करके लेना है याने कि 11 माइनस नो फिर दो यहां पे लेना है ठीक है यह बास समझ में आगी यहां से distance में बस याद रखना दोनों speed का product बटे में दोनों का difference into में time घंटे में पहला अंसर आ चुका है दूसरा अंसर आपको मैं समझा देता हूं दूसरा अंसर भी by trick समझा देता हूं फिर वो कैसे बनी उसको भी लिखके दिखा दूँगा ठीक है आपने क्या करना है पीस गुना में 11 कितना बनेगा 220 पता हूंगा यह कैसे बनी time के लिए 30 गुना 9 30 गुना में 9 कि कितना बन गया 270 ठीक है अब यहां से इन के साथ मैंने बोला था कि अगर यह अपोजीट है तो प्लस करने तो प्लस कर दो 490 इनका हमेशा डिफेरेंस आएगा इनका डिफेरेंस कितने है 10 वह 20 और 30 का डिफेरेंस माइनस में नहीं गए 10 तो time कितना लगेगा इस 490 को डिवा 49 अब हो सकता है आपको यह वास समझ में नहीं आई हो लेकिन मैं थोड़ा सा फिर इसके लिए ज़्यादा डिटे लिखके बता देता हूँ ताकि आपको यह रटना ना पड़े यह वाले ट्रिक तो याद होगी होगी यह कब लगानी जब भी देरी और जल्दी देरी देरी इस तरह की questions आते हैं यह type पहचान करनी तो यह trick आपने apply करनी है अच्छा आप मैं जो बता रहा था उसके बारें बात कर लेते हैं मैं बता रहा था कि यह हुआ कैसे ठीक है मान लो original time उसके school कहुंचने का हो कितना है let this is 10 minute हमें नहीं पता कितने minute लगते हमने मान लिए उसको 40 minute लगते हैं ठीक है तो आपको पता है distance होता है speed into my time distance होता है speed into my time दूरी क्या होती है चाल बुना में समय ठीक है तो उसने बोला कि अगर वो 20 की speed से जाता है तो वो 11 minute late पहुंचता है ठीक है तो speed हमने रख दी time हमने रख दिया इसको calculate करूँगा तो हमें distance मिल जाएगा लेकिन T की value जब तक नहीं पता distance मिलेगा ही ठीक है चलो second situation पे चलते है जब वो 30 की speed से जाता है तो 9 minute पहले पहुंच जाता है तो 30 की speed से time से 9 minute पहले तो जो भी time ता उससे 9 minute पहले इसको भी solve करेंगे तो क्या मिलेगा distance मिलेगा और ध्यान रखना जो distance यहां से मिलेगा वही यहां से मिलेगा distance तो same ही है तो इसका मतलब इन दोनों को equal रखके equate कर दे कि दूसरे method बता रहा है ठीक है अब जब solve करेंगे तो देखो 20 into t 20 हाला कि यह कट रहे है इधर से मैंने काटे नहीं ताकि मैं ट्रिक्स समझा दो कि यह जो मैं कर रहा था क्या कर रहा था 20 into t 20 into 11 220 देखो वह था ना 20 into 11 यह लिखा हुए 30 into t कितना 30 t और 30 minus 9 270 देखो यहां भी 270 आया है आप देखो यह 20 इधर जाएगा तो 30 t में से minus होके कितना आएगा 10 t 20 इधर जाके minus होगा तो मैंने क जाता है यह minus करना हमीशा ठीक है फिर यह 270 इधर आएगा तो यह 220 प्लस में 270 यह इधर आके plus हो गया यह देखो यह प्लस होगा था यह कितना बन गया 220 और 270 कितना 490 तो t की value कि आएगी इस दर से इसको काड़ दी तो यह कितना आया 49 49 आ गया देखो यह यह आया न तो चीज यह यही से डिटेल यह है इसी से यह आई थी अब जैसी टाइम 49 मिनट पता लगए यहाँ पर रखते न डिस्टेंस के आएगा स्पीड इंटू में टाइम तो 49 इंटू में 11 टोटल बन गए आपके 60 मिनट और 60 मिनट के घंटे बनाने डिवाइड बाई साट करेंगे तो यह घंटा बनेगा तो 20 तो है वो डिस्टेंस आ गया क्लियर है बस यह करता था आपने मेरे ख्याल से यह समझ में आया हुगा ठीक है मैंने दो मैथड बताये हैं कोसिस की है समझाने की फिर भी कहीं दिक्कत आती है तो भाई या तो दुबारा देख लेना नहीं तो एक कोश्चन और एक्जाम में पूछा था इसी से जाता है यहां पर इस कोश्चन में टाइम ठीक ठाग दिया है जितना लगना चाहिए उतने पहुंच गया यह दिवयर तीस की स्पीड से चले तो अठारा मिनट पहले पहुंच जाता है तो घर से विदाले की दूरी कितनी हो रभी मुविंग विद कॉंस्टेंट स्पीड इस देखो डिस्टेंट के लिए ट्रिक बताई किया दोनों स्पीड का प्रोड़क्ट पहली कितनी है 20 की दूसरी कितनी है 30 की बटे में दोनों का डिफरेंस कितना आएगा 10 30 में से 20 गई कितना आएगा 10 इंटु में लिखना है टाइम आप तुम को गए सर्दिया देरी और एक भर तो ओनटाईम पहुंचा एक बर 18 मिनट पहले मौँच गया तो ओनटाइम और 18 का डिस्टेंस कितना है 18 तो ये आपने लिखने ठीक है तो 18 मिनिट है तो गंटे बना तो 6 से डिवाइल करके इस से कटा ये इस से कटा ये 3 से कटा ये 3 तो 3 तिया 9 दूमी 18 18 किलोमेटर ये आगया आपका डिस्टेंस ठीक है तो 18 किलोमेटर option 1 में लिखा हुए फिर भी किसी को समझ में नहीं आया हो कोई बात नहीं आप एक काम करना मैंने एक तरिका और बताया था आप उससे भी करके देख सकते हैं देखना कैसे होगा पहली बार 20 की स्पीड से और फिर 30 की स्पीड से क्या हुआ 18 मिनिट पहले पहुच गया यहां से कैलकुलेट करके देखना टाइम आएगा तर टाइम को यहां रख देना आपका इस्टेंस आदेगा ठीक है कर लोगे न यह इधर दाएगा तो 10 ती इकल तो 540 और टाइम आगया 14 मिनट टाइम आगया 54 मिनट तो 20 इन्टू 24 मिनट यह डिस्टेंस आगया स्पीड इन्टू में टाइम यह इसको साठ करने 20 से 3 पिगटा 3 से 18 पिगटा तो मुझे बताओ यह solution और यह solution कौन सा बढ़िया रहेगा यह जधा बढ़िया रहेगा इससे fast आजगा answer इससे fast आजगा answer तो यह करना है आपके तो ऐसे करना देखना कैसे फटआ फटआ फटट answer आपके मिलेगा ठीक है clear है भई तो एक्जाम में पूछा हुआ था, यह मैंने आपको समझाया है एक दो मैथेड बता दिये, कोई सा तो याद रहे गई ठीक है ना, चलो फिर नेक्ट कोश्चन के दरब बड़े आगला कोश्चन, उरसे खतरनाग बड़ा सा कोश्चन आया है हाँ जी, A and B travel the same distance at speed of 9 km per hour and 10 km per hour respectively, if A takes 36 minutes more than B the distance traveled by H is, A तथा B एक निश्ची दूरी को करम से 9 km प्रती घंटा तथा 10 km प्रती घंटा की गतियों से तै करते हैं A, B से दूरी तै करने में 36 minutes ज्यादा समय लेता है बताईए वह निश्ची दूरी कितनी है, distance आप से पूछना चारा है ठीक है, तो ध्यान से सुनना, अब मेरी बात जो मैं बताना चारा हूँ यहाँ भी मुझे बताईए, A और B, एक A है और एक B है इनकी जो speed है, उसका ratio कितना है? ध्यान दो इसकी speed है 9 km पर ती घंटा, इसकी speed है 10 km पर ती घंटा तो speed का ratio बना 9-10 का, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है इसकी speed 9 है, इसकी speed 10 है तो यह speed है, तो मैंने आपको पीछे एक बात समझाई थी इनके time का ratio क्या बनेगा? तो मैंने कहा थे, इसको पलटके लिख देना पताया था ने, इसको इधर, इसको इधर तो speed अगर मेरे पास है, तो speed का time से उल्टा relation होता है तो जो बात पीछे बताई थी, वो यहां पर काम आ रही है तो मुझे बताओ, इसमें अगर देखें तो A ने लिए 10 मिनट, B ने लिए 9 मिनट कौन जादा time ले रहा है? A, कितना जादा time ले रहा है? 1 मिनट इसके इसाब से, यह 10 मिनट, 9 मिनट तो 1 मिनट ही जादा ले रहा है लेकिन question में कह रहा है कि A, B से 36 मिनट जादा ले रहा है A, B से 36 मिनट, तो यह एक जोगो 36 के बराबर है एक 36 के बराबर है, तो एक 36 के बराबर है तो यह 10 किस के बराबर हुआ? 360 मिनट के बराबर हुआ, यह 36 गुना नो खर दोगे, इधर का time आदेगा एक अगर 36 के बराबर तो 10 किसके बराबर हो और 360 मिनट के बराबर हो ठीक है इसका मतलब 360 मिनट का समय लगता है किसको A को और B को कितना लगता है 36 गुना 9 B का समय आदेगा लेकिन हमें समय थोड़ी बताना है हमें तो बताना है कि वह दूरी कितनी है तो दूरी क्या होगी चाल भुना में समय इसकी स्पीड कितनी है 9 की इसका टाइम कितना है 360 मिनट लेकिन डिस्टेंस किसे पूसर है किलोमेटर में तो किलोमेटर में डिस्टेंस पूसर है तो टाइ से दिवाइड करना है मिनट के घंटे बनके इस से गटा आईए छे से गटा छेटे नोची के चोवन किलोमेटर डिस्टेंस आ गया 54 दिख रहा है option number B में दिख रहा है आगया समझ में तो ऐसे करना था आप इधर से time निकाल लो एक 36 के बराबर तो 9 गुना 36 कर लेना ये time आजएगा तो 10 गुना वो time आप लेंगे तो आपका डिस्टेंस सेम यह आए ठीक है clear तो यह आपने जहां रखना है एक point जो मैंने बताया किसी के साथ एक point और जहां रखना है वो point क्या है कि अगर यहां पे a b के साथ एक बंदा और होता सी और इनकी स्पीड का रेशयो उता तीन चार पांच तीन चार छे लिंग दिया मैंने तीन चार छे इनकी स्पीड का रेशयो है तो इनके time का रेशयो क्या होगा तो आप 6-4-3 बत कर देना गलत हो जाएगा ठीक है और 3 का LCM कितना बनेगा 12 छे कम 6 इसमें आता है इसमें नहीं आता छे दुनी 12 सब में आता है तो 3 से काटा 4 पे 4 से 3 पे और 6 से 2 पे तो ध्यान रखेंगे यह कि अगर बंदे 3 हो जाए speed दे रखे हो तो time का ratio ऐसे LCM लेके निकालना पड़ेगा ठीक है चलो फिर अगला question देख लेते है A runs twice as fast as B and B runs thrice as fast as C The distance covered by C in 72 minutes will be covered by A in कि रहे A B की तुलना में दुगना और B C की अप एक्षा 3 पुना गती से भाग सकता है एक निश्चिक दूरी को तै करने में यदि C को 72 मिनट लगे तो A को कितना time लगेगा ठीक है देख लो भई अब यहां पर बंदे कोन कोन है A B C बंदे है A B और C तो मैंने आपको बताया था A का comparison B से हो रहा है और B का comparison C से हो रहा है तो सबसे last वाले से चलो P C के अप्षा 3 पुना गती से भाग सकता है इतनी देर में इतनी देर में 6 भाग देगा यह क्या इनकी स्पीड आगी ठीक है तो टाइम की बात करते है ताइम अभी मैंने सिखाया आपको तीन मंदों का टाइम निकलेगा इनका L से 3 से 1 पे काटा 3 से 2 पे काटा 1 से 6 पे काटा यह आगए टाइम का रेश्यो मेरे पास है ठीक है अब यहाँ पर कह रहा है कि C को 72 मिनट लगे इसके इसाफ से बताओ C का टाइम कितना इसके इसके इसाफ से C का टाइम 6 तो 6 दिखावो 72 के बराबर है तो 6 से 72 कैसे बनेगा ठीक है बात आई समझ में तो 6 72 के बराबर है तो एक किस के बराबर 72 बटे 6 यानि की 12 के बराबर यह नहीं पता लगे ना इसको इस से भाग कर दिया अगरो डिवाइड कर दिया अगरो यह पता लग दिया ठीक है चलो अगला कोश्चन इस टोपिक के अंदर आपसे ट्रेन के कोश्चन ज्यादा तर पूछे गए हैं तो ट्रेन वाले कोश्चन को आपने कैसे ध्यान रखना है वो मैं एक छोटा सा एक्जामपल दे देता हूँ यह दो तिन बाते याद रखना एक बार के लिए इसको थोड़ा सा इसके स्पीड साथ है इसकी स्पीड साथ माइनस चालेश बीस हो जाईगे यह relative speed थी सापिक्स चालती लेकिन train के question मैंने बताया कि सबसे ज़्यादा पूछे गए इस topic में से तो train के question में 3-4 point आप याद रखना क्या कि कितना distance cover करती है एक train अलग-अलग situation में इसमें से पहली situation क्या कि अगर एक train किसी आदमी को cross करती है मान लो यह है train यह है आदमी इसको cross करती है तो कितना distance cover करेगी तो तुम देखो यह train आ रही है और इसने अब इस आदमी को cross करना शुरू कर दिया और यह cross कर रही है कर रही है और इसने इसको cross कर लिया यहने कि इस आदमी को cross करने में train ने किसको cross किया तो उस situation में rail अपने आप की लंबाई को क्रोस करती है तो दूरी कह लेनी है rail की लंबाई यह पहली situation है याद रखने है दूसरी situation दूसरी situation क्या कहती है कि अगर rail किसी station को क्रोस कर रही है यह मान दो station है और इसको कोई rail क्रोस कर रही है अभी station को cross कर रही है लेकिन cross हुआ नहीं और ये इसको cross करके निकल गई तो इसने क्या cross किया तिरसे एक बार देखिएगा ये train आ रही है और इसने cross करना शुरू कर दिया और ये cross कर रही है कर रही है कर रही है और ये कर गई तो इसने इसको भी cross किया और खुद को भी cross किया तो कुल दूरी क्या होई दोनों की length यानि कि station की भी length और train की भी length तो कुल दूरी आपने इस situation में ये दोनों की total length ले दिये याद रहेगी बात ठीक है तो ध्याँ टकना rail ति रहे जया किसी station को पार करे जैकि सी bridge को पार करे यजया किसी tunnel को पार करे ठीक है टीक हैmbol में कैसे होगा देखो ये रही ह clear ओर ये total channel के अंदर चल के अंदर और ये ग्रूंद से बाहर निकल रही है ठीक है तो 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 एसे questions में कुल दूरी क्या होई दोनों की belum ठीक है तो कुल कितने दूरी पार करेंगी तो ध्यान से देखेगा एक रेल ये है एक रेल ये है ये ऐसे आ रहे है ध्यान दो अब ये पार करना शुरू कर गई एक दूसरे को और ये पार कर रही है कर रही है और ये पार करके डिकल गई तो कुल दूरी क्या होई जहां दो इस ब्लैक वाली ने रेड वाली को भी पार किया और अपनी लंबाई को भी पार किया तो कुल दूरी फिर से क्या लेनी है आपने दोनों की लेंट तो जब दो रेल आमने सामने से आए speed की बात नहीं कर रहा हूं distance की बात कर रहा हूं दूरी की बात कर रहा हूं तो फुल दूरी क्या होगी दोनों trains की length और यही situation अगर ऐसे बन जाए मान दो यह slow वाली trainer यह fast वाल इसको overtake कर रही है तो कितना distance overtake होगा देखो ध्यान से यह अब overtake करने शुरू कर दी और इसने इसको overtake कर दिया तो इसकी भी length और खुद की भी length तो फुल दूरी के लेने फिर से दोनों भी plus करके यहां रखना दूरी की बात हो रही है speed तो relative लगेगी speed दोनों की minus ही होगी लेकिन distance कितना cover होता है यह मैं आपको practically दिखा रहा हूं कि black marker ने जब red marker को cross किया तो खुद को भी cross किया और इसको भी cross किया ठीक है तो यह 3-4 बाते जो मैंने बताई है इनको अगर आप याद रखते हैं तो ट्रेन का question एक भी नहीं रुखेगा यदि वह है एक गुफा को एक minute में पार कर लेती है तो गुफा की लंबाई कितनी होगी a train 700 meter long is running at the speed of 72 km per hour if it crosses a tunnel in one minute then the length of the tunnel is tunnel की length यानि की लंबाई आप से पूश रहे तो लंबाई लंबाई का मतलब क्या होता है दूरी जो आप से पूश रहा है उसका formula चिपकादी अगरो बस दूरी होता है चाल गुना में समय डिस्टेंस इकॉल to speed into my time ठीक है जो पूशा मैंने लिख दिया अब मुझे बताओ 700 meter की लंबी rail है और यह किसको पार कर रही है बुफा को बुफा को पार कर रही है तो मुझे बताओ दूरी कहलू 700 प्लस tunnel क्यों भाई बात समझ मैं 700 rail की लंबाई यह tunnel की लंबाई यह होगी कुल दूरी को ठीक है अब tunnel की speed कितनी है 72 km प्रती घंटा यह 72 है लेकिन मैंने कहा मीटर पर सेकंड मी लेने तो बहतर से मीटर 5 बटे 18 से multiply करके बनेगा और कितनी देर में पार करी एक मिनट में एक मिनट मिनट के second बनाने तो 60 से multiply कर दो एक घंटे में 60 मिनट और एक मिनट में 60 सेकंड ठीक है तो अब इसको solve कर दो तो अठारा चोके बात तर पांच चोके 20 छी के 120 और एक जिरो यह बारा सो बराबर है साथ सो पलस में टरनल और यहां से टरनल कितनी आगई अंसर ही आगए क्या यह साथ सो धर जाके माइनस कर देगा तो 500 मेटर की टरनल आगई यह कोशना चाहरा था 500 मेटर ओप्शन अंबर तीन में दिखाऊ गए जो मैंने point बताए न याद रखना एक भी जो मुझे फार्मूला चिपका दो बस काम खतम 120 मेटर लंबे ट्रेल की गती 50 किलो मेटर प्रति घंटा है इस ट्रेल को 300 मेटर लंबे प्लेटफॉर्म से गुजरने में कितना समय लगेगा तो मुझे बताओ कितना समय लगेगा इस से डिवाइड कर दो डिवाइड कर दो तो मुझे बताओ कितना समय लगेगा मुझे नहीं पता जब रेल किसको पार कर रही है प्लेटफॉर्म को तो 120 मेटर की ट्रेल है 600 मेटर का प्लेटफॉर्म है कुल दूरी क्या हो गई 120 प्लस में 600 है टाइम की से बताना है सेकंड में तो इसका मतलब इसको मुझे मेटर में ही रखना पड़ेगा time अगर सेकंड में है तो इसको मेटर में ही रखना है और speed कितनी है 50 किलो मेटर प्रतिगंता तो इसको आपने नीचे लिख देना है, लेकिन स्पीड कैसी लेने है, मीटर पर सेकिंड में, तो किलो मेटर से मीटर बनाना है, तो मेटर छोटा तो 5 पटे 18, बस कर दो सो, 120 और 600, 720, पटे में 50, गुणा में 5 और ये भाई सब कैलकुलेशन में ऊपर चले जाएंगे, ठीक है, इ 139, पटे में 5 पंजे 25, ठीक है, तो अब इसको हम भाग देगे, 25 पंजे, 125, बचे का कितना, 46, 25 से नहीं जाएगा, तो आने 25 से एक पे जाएगा, जाएगा क्यों निक, 46, 25 से एक हम 25, तो 51 कुछ अंसर आएगा, देखते हैं, कहीं लिखा है, 51 कुएंट, option 2 में लिखा पस आगे सोल करने की जुरतनी यही छोड़ देना, ठीक है, clear, तो 1296 को 25 से डिवाइड किया, तो 51 कुछा रहे है, आप डिवाइड करके देख सकते है, option 2 मेंने अंसर बता दिया है, 51.84, ठीक है, तो यह करना था इस question के अंदर, असानी था, कोई मुस्किल नहीं था question, अगल 240 मेटर लंबी रेल गाड़ी की 46 किलो मेटर प्रतिगंटा है, इसे 260 मेटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करने में कितना समय लगेगा, a train 140 मेटर लोंग is running at 60 किलो मेटर परा, how much time will it take to pass प्लेटफॉर्म to 60 मेटर लोंग, ठीक है, तो 140 मेटर लंबी रेल को 260 मेटर का तो तुम मुझे बताओ, जूरी के अलू, 140 और स्टेशन कितना है, 260 का, पटे में, स्पीड कितनी है, 60 की, time किसे पूसरा है, second में, तो स्पीड किसमी होनी चीए, meter per second में, ठीक है, 140 और 260 कितना होगे, 400, into 60, into 5 और ये भाई साब उपर, इस से कटा ये, 6 से कटा ये, 3 पे, 5 से कटा, 8 पे, 8 तिया, 24, 24, second, answer option number 2, calculation ही आगे, चलने का तरीका पताओना चीए, बस, आगे तो को दिक्कत ही नहीं है, देखो, कितने सारे train के question पूछे रहे, कितने सारे हैं, तो, अब नहीं होना चीए एक गलत है, तो, रेल गाड़िया, 132 मेटर, एवं 108 मेटर लंबी, एक दूसरे के विरुद दिशा में आ रहे हैं, विरुद का मतलब ऐसे अपोजिट आ रहे हैं, जिन में से एक की चाल 32 किलो मेटर परती घंटा, और दूसरी की चाल है, 40 किलो मेटर परती घंटा, तो, कितने समयमे में एक दूसरे को पार कर जाएंगे, तो, ट्रेंस, 132 मेटर, एंड, 108 मेटर लोंग और रनिंग इन अपोजिट डारेक्शन, आप अपोजिट का मतलब यह मैं समझ लेना, ऐसे रनिंग करेंगे तो, पूरी प्रित्वी का चक्कर काट के मिलेंगे एक दूसरे को, ठीक है, तो, अपोजिट का मतलब, कुन सा था, अभी मैं क्या बता रहा था, अपोजिट मतलब यह, ठीक है, यह मैं सोचना, ठीक है, अपोजिट मीन्स, ऐसे एक जूसरे की तरह पारेगे, तो, टू ट्रेंस, 132 मेटर, एंड, 108 मेटर लोंग और रनिंग इन अपोजिट डारेक्शन, व समय दूरी बटे में चाल, तो, जब दो रेल ऐसे आ रहे हैं, दूसरे की तरफ मैंने क्या बताया था, फुल डिस्टेंस क्या लेना है, दोनों की लंबाई, 132 प्लस, 108, ठीक है, अब बटे में लेनी है, स्पीड, अब डिस्टेंस तो मैंने ले दिया, दोनों की लंबाई, और स्पीड क्या होगी, रिलेटिव, तो एकार ये 32 से, एकार ये 40 से, तो स्पीड क्या होगी, दोनों की प्लस, लेकिन ये मेटर में है, ये किलोमेटर प्रती घंटा में है, तो हमें टाइम बताने है, सेकिंड में, तो इसको मुझे चेंज करना पड़ेगा, तो चेंज कर बारा सेकंड लगेंगे बारा सेकंड ऑप्शन तीन में सजा रहा है क्लियर यह आपका अंसर था इसी के साथ अगला जो कॉश्चन आ गया वह आपका आगया किसका बोट एंड स्टीम का नाव एवम धारा का तो आपको बता दूं आपके स्लेवस में जो टोपिक मेंशन करक्था वो लिखा हुआ है साफ साफ टाइम एंड डिस्टेंस समय तथा दूरी यह मेंशन किया है फिर यह वाला चैप्टर तुम गोगए यह काई के लिए करवारे अर यहां पर देखो एक व्यक्ति धारा की विप्रिद दिशा में 13 किलोमेटर और धारा की दिशा में 28 किलोमेटर चलते हुए हर बार 5 गंटे का समय ले रहे तो दूरी भी दे रहे समय भी दे रहे तो यह उसी का पार्ट है तो यह मत सोचना के वो नहीं लिखा हुआ तो उसका ग्व्यक्षन नहीं आ सकता है तो आप इस क्वेशन को थोड़ी देर के लिए आठा दिये क्यों कि मैं यहां से थोड़ा सा ऐ秒 को संगाना चाफ़ा है कि ये फारूला तो सेमौ ही कि ऊधाय है इसके नहीं हो इसुए कि जा चैंज कहा है यहां पे स्टेट्मेंट दी नहीं संजब आती बच्चे के और तब तक statement समझ भी नहीं आईगी तब तक answer भी नहीं होगा ठीक है तो statement कैसे समझ नहीं है उसके लिए मैं कुछ एक बाते बताता हूं फटा-फट से सुन देना यहां पर जैसा कि चैप्टर का नाव है boat and steam नाव एवन धारा तो एक होगी नाव ऐसी नाव ठीक है और नाव की दो speed लेनी है आपने ठीक है नाव की दो speed लेनी है वो क्या लेनी है एक्स किलोमेटर पर तिकलता ठीक है और यह नाव चलेगी कहाँ पानी में चलेगी पानी में और पानी की speed आपने question में क्या लेनी है वाई किलोमेटर पर आद ठीक है पानी की speed आपने क्य तो आपको question में दिया जाएगा नाव की चाल या नाविक की चाल या तैराक की चाल या नाव की चाल शांत चल्बे इन सभी का मतलब जो है वो x की value बता रहे है ठीक है जैसे मैं बोलगू एक नाव की चाल 10 km प्रतिघंटा है तो आपने क्या लिख देना है बिड़ते ही x equal to 10 km प्रतिघंटा जैसे नाव की चाल का जिकरा जिक speed of boat आपने लिख देना ही फिरो बोल सकता है speed of boats में एक नाव की चाल 10 km प्रतिघंटा है यानि क्यों x की वेड़ते है एक तैराक की चाल अब तैराक चलेगा थोड़ी वो तो तैरेगा तो तैराक की speed क्या है वो भी x की value ही है तो यह आपने सारी लेन है और एक ये line बोलता ह खास कर एक नाव की चाल शांत गल में speed of boat in still water यानि कि पानी रुका वो उसके पर boat चल रही है तो वो भी तो boat की speed है हुआ वो भी क्या लेनी है आपने 10 के बराबर यानि की x की value लेनी है फिर बोलेगा धारा की चाल या पानी की चाल तो वो आपने कितनी लेनी है y कहेगा धा भाव की चाल दो किलोमेटर पर तीगड़ा आपने लिखना y उकल टू किलोमेटर पर आगा इतनी समझ में बात इतनी समझ में आगी तो खास बात ये है वो नाव की चाल धारा की दिशा में अब ये बात मैं क्या कह रहा हूं जिसको इंग्लिश हम बोलेगा upstream downstream धारा की अगर नाव और पानी दोनों सेम डारेक्शन में जा रहे हैं मान लो नदी बह रही है और तेराक उसमें पूद गया तो पानी के बहाव के साथ अगर वो तैर रहा है तो फटा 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 तैर पर दसला जाएगा जबकि opposite उसको slow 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 आगे बढ़ेगा है ना clear ह तो वही बात मैं यहां कहा रहा हूँ कि अगर इन दोनों की speed सेम है तो speed दोनों की प्लस हो जाएगी और अगर इन दोनों की speed opposite है यहां पे लिख लिख लिए ना speed of board in downstream now की चाल धारा की दिशामे ठीक है पानी की direction में speed x plus y अब now की चाल धारा की विपरित दिशामे जिसको ब अब इसको एक बात और बता दूं इसको ना सुधिंदी में बड़ा खतरनाक लिखा जाते है इसको ऐसे लिखा होगा अनूपरवाः और upstream का मतलब होता है उधर्व परवाः ठीक है अनूपरवाः यानि की बहाओ की सेम डारेक्शन उधर्व का मतलब होता है उल्टा यान की बहाओ की upstream direction ठीक है तो ये बाते कुंसी पहली दूसरी ये तीसरी और ये चोखी ये चार बाते अगर आपको याद है समझ में आ गई है तो फिर आप देखना कुश्चन कितने असान आपको लगेंगे कुश्चन जो हमने हटा दिया था वो आपके सामने एक व्यक्ति धारा के विप्रित दिशा में 13 किलोमेटर और धारा की दिशा में 28 किलोमेटर नाव चलाते हुए हर बार 5 गंटे का समय लेता है पाने की गती क्या होगी तो मुझे बताओ वो 13 किलोमेटर चला गया कहां धारा के विप्रित दिशा में और कितने घंटे लगे 5 गंटे तो मुझे बताओ यहां पर मैं मेरे पास दूरी भी है और मेरे पास समय भी है तो मैं क्या लिकूंब चला गया होगी दूरी बटे में समय स्पीड क्या होगी इस टेंस अपोन में टाइम जब वो धारा के विप्रित दिशा में जाएगा यानि कि वो ऐसे जा रहा और पानी ऐसे आ रहे है तो यह स्पीड क्या होगी x-y, speed कैसी होगी x-y, धारा की दिशा में दूरी, विप्रिद दिशा में दूरी कितनी है, 13 km, यह लिखा है न, धारा के विप्रिद 13 km, और टाइम कितना लगा उसको 5 गंटे, तो इसकी speed क्या आएगी, इस 13 को 5 से भाग करूँगा, तो 5 दूनी 10, 0.3, 2.6, 5 दूनी 10, 35 सी के 30, फिर उसने कहा धारा की दिशा में, तो speed क्या होगी x-y, धारा की दिशा में speed क्या होगी x-y, और 28 km वो धारा की दिशा में cover कर रहा है, तो distance होगया 28 टाइम लग रहा है 5 गंटे, यह कितना होगा 5 पंजे, 25 सी के 30, 5.6, clear है, यहाँ पर 2 equation आ गई है, आप से पुसरे पाने की करती क्या होगी, तो एक equation प्लस की है, एक माइनस की है, जब भी math में कहीं भी ऐसी 2 equation दिखेंगे, या तो ऐसे करके sol कर लेना, तो यह x-y, 2.6, दो नों को प्लस कर गूंगा, यह कट गया, तो 2x पराबर है, 4, 6, 12, 5, 2, 7, 8, x की value कितनी आगी, 4.1, x की value इसमें क्या याद रखना है, या तो ऐसे equation solve कर लेना, क्या मेरी बात याद रख लेना, कि एक equation प्लस की, एक equation माइनस की बिना coefficient की, coefficient का मतलब यहाँ पर ऐसा न लिखा होना चीए, 3x, 2x, ऐसा न लिखा होना चीए, तो x की value हमेशा कैसे मिलेगी, इन दो नों को प्लस कर देना, और 2 से divine कर देना, detail में यही होता है, ठीक है, तो 6 और 6, 12, 5, 2, 7 और 1, 8, बटे में 2, 4 point ऐगा, y की value जब भी पूछे, दो लों को minus कर देना, और बटे में 2 कर देना, 5.6 में से 2 गए, तो 3 आया, और 3 को 2 से बाग परूँगा, तो date आगा, 1.5 लिख सकते हो, या date लिख सकते हो, तो answer में date लिखा हो है, तो answer option number A बनेगा, ठीक है, बात आई समझ में, किसी के ये बात समझ में नहीं आई हो, तो और भी खतरना आप हो सकता है, लेकिन उसके लिए एक चेतावनी, चेतावनी क्या कि ये सारे type याद रखनी पड़ेगी, तब ही आप कर सकते हो, नहीं तो फि सेम लग रहा हो, ध्यानकना हर बार time सेम लगेगा, तभी आप strict का इस्तिमाल कर सकते हैं, नहीं तो ये काम नहीं करेगी, ठीक है, now की speed पूछले, तो कैसे करना है, दोनों speed को आपने distance को प्लस करना है, 28 प्लस में 13, ठीक है, पहली बार distance कितना था 13, दुसरी बार कितना था 28 इस दोनों को प्लस करना है, और दो गुना करना है आपने time का, दो गुना करना है अपने time का, कितना बनेगा, 41 बटे में 10, which is 4.1, देखो पैना answer आगे, 5 की बात करेगा, तो दोनों को माइनस कर देना, और बटे में 2 गुना time, वह 5 गंटे, एक साइड के 5 गंटे, दूसरी स जब दोनों बार time same होगा, ठीक है, दोनों बार का time same होगा, तभी आप इस trick को apply कर सकते हैं, नहीं तो, जो मैंने पहले नंबर पर बताया है, वो करना है, ठीक है, अब एक खास चीज मैं आपको सिखाऊँगा, question देख ले, एक बार क्या है, एक नाओ किसी निश्ची दूरी को धारा की दिशा में तील घंटे में, जबकि वापसे साढ़े चार घंटे में तैय करती है, यदि धारा की चाल तीन किलोमेटर प्रती घंटा हो, तो शांत जल में नाओ की चाल गयात करे, अगर ऐसे question आ जाएगा, आपको बता दू, पहली बात तो यह important है, ऐसे ही पूछे जाते है, तो इस टाइप को करने के लिए आपने क्या इस्तिमाल करना है, अगर मैं वो तरिक का इस्तिमाल करूँ जो मैं आप तो बताता हूँ, कि क्या पूछ रहे है, चाल पूछ रहे है, चाल पूछ रहे है, तो चाल का फारूला लगा दो, चाल क्या होता है दूरी बटे में समय, चाल होता है दूरी बटे में समय, यानिके speed equal to distance appointment time, ठीक है, तो पहली situation में क्या कर रहे है, किसी निश्चित दूरी को धारा की दिशा में 3 गंटे में तेह कर धारा की दिशा में, तो speed क्या ले लूँ, x plus y, तूरी क्या है, मुझे नहीं पता, और कितने घंटे लग रहे है, 3 गंटे, तो तुम मुझे बताओ, यहां से x, y और d, यह 3 variable है, इसमें से धारा की चाल, यानिकी y की value आपको दे रखी है, इसको 3 रख दूँगा, तो x और d आपको नहीं पता, answer नहीं आएगा, वहीं दो-दो variable नहीं पता, तो फिर answer कैसे आएगा, हाँ, जैसी मैं x और y बता दूँगा, तो आप d calculate कर सकते हैं, अगर यह दोनों value बता दूँगा, तब तो answer आ जाएगा, तो यहां पे इससे answer नहीं मिला, तो ऐसी situation में आप इसको compare क हिंटे में उतनी दूरी टै करने हैं, तो वापसी में speed क्या सी हो जाएगी, x-y, उतनी की दूरी कितने में टै कि साड़े 4 हिंटे में, तो यहां से compare इससे कह राता है constant value से, constant value क्या, जो चेर्ग ना हो situations के अंदर, इस पहले situation में भी जो distance था, वही distance दूसरी situation में भी, तो distance ज value निकालेंगे, तो speed यहने की x-y in two में time, यह distance दोनों same आएंगे, तो left hand side बरावर तो right hand side को equal रखके ही आप equate करेंगे answer के लिए, जिसे आप इतना ना करके सीधा कैसे करेंगे, मैं थोड़ा सा बता देता हूँ, क्या, कि यहां पे distance जो है, वो constant है, constant का मतलब जिसका, जिसक दूरी तै की, धारा की दिशा में तीन घंटे में, जबकि वापसी साढ़े चार घंटे में, तो दूरी तो same थी ना, जो जाने के time थी, वही आने के time भी थी, distance सेम है, distance का formula होता है, speed into my time, तो आप इसको दो बार लिख दे, एक बार one one करके, एक बार two two करके, ठीक है, यही की दिशा में, speed होती है, x plus y time होगे तीन घंट, और वापसी में, साढ़े चार घंटे में, तो speed के हो देगी, speed भी, x minus y, और time होगे साढ़े चार घंटे, clear है, और साढ़े चार घंटे को आप क्या लिख सकते हो, साढ़े चार घंटे को 45 बटे 10, यानि कि 9 बटे 2 भी लिख स 5 निमे 45 बटे 10, ठीक है, 3 से इधर काट दिया, 3 पे कटा, ये 2 क्रोस में multiply होजएगा, तो 2 x 2 x plus 2 x 3 6, 3 इसके साथ multiply होगा, 3 x minus में 9, ये 2 x इधर जाएगा, तो x, ये 9 इधर आएगा, तो plus 15 आगा, x की value 15 आगा, ये ही पूछना चाहरा था, तो ध्यान रखना, ऐसे question ज्या जैसे कि इस question में, इस question को भी देखो ध्यान से, ध्यान से देखना है, पढ़ना है, और फिर करने की कोशिश करनी है, देखो क्या चीज constant है, जो change नाव, एक नाव, निश्चित दूरी को, साब साब बोलें, निश्चित दूरी, यानि कि distance constant है, निश्चित दूरी को अनु प जबती कितनी होगी, अब बोट कवर्स असर्टेन डिस्टेंस डाउं स्ट्रीम इन हाफ आर, वाइल इट कवर्स, वाइल इट कमस बैक इन, वन इस तो वाइट 2 आर, इस पीड ओफ देखो देखो दी 5 किलोमेटर पर आर, वाट इस दस्पीड ऑफ बोट इन सील वोटर, फि जानी की डारेक्शन में आई तो स्पीड क्या होगी, एक्स प्लस वाइ, टायम कितना लगा, आदा गटा, लगा न, आदा गटा, और वापसी में स्पीड कैसी हो जाएगी, एक्स माइनस वाइ, टायम कितना लगा, टायम कितना लगा, टायम कितना लगा, टायम कितना लगा तो पूछ रहा है, x की value क्या होगी, तो इसको solve करेंगे, तो x plus 5, 3 की multiply करेंगे, तो 3x minus 15, यह x इधर आएगा, तो minus हो जाएगा, यह 15 हिधर आएगा, तो add हो जाएगा, और 2 से काटोंगा 10 पे, तो x की value कितने आगी, 10, x की value 10 आगी, answer option number 1, clear है, बास समझ में, तो यह करना था आपको इस question में, ठीक है, तो यह याद रखे, इस तरह से question आपके पूछे जाएंगे, फिलहाल इस class में हम यहीं तक करेंगे, ठीक है, तो चीजों को अच्छे से देखना है, समझना है, तो चीज जैसे बताईए, वैसे अगर आप apply करते है तो इन classes से आपको काफ़ी benefit मिलेगा exam में,